राइट, एग्ज़ैक्टली और ना मेरा जो काम है ना वो बहुत ही एक्स्ट्रोवर्ट है, सबसे बात करना अच्छा एक अभी शूट था अ, तो मॉडल को कंफर्टेबल करना था, तो मैं जोक मार रही हूँ, ये कर रही हूँ, ठीक है? आप बोलोगे कि यू नो अभी आप पहली बार आए हो, आपको वो करना है।
मैं तो मॉडल कंफर्टेबल करने की लाइन मारता हूँ उसको सीधे।
क्या?
लाइन लाइन मारता हूँ ना।
अच्छा, अच्छा वैसे। <laughs> अच्छा, मुझे लगा लाइन आपकी कुछ 1-2 टैगलाइन है वो मैंने इसलिए क्या?
You didn't get the joke. क्या होता है, क्यों होता है, कोई पाता है, कोई खोता है। नमस्कार, मेरा नाम है सुशील सिंह और आप देखना शुरू कर चुके हैं ECHOLES. आज हमारे साथ हैं आदरणीय सोनी शर्मा जी। वैसे दुनिया इनको एक ही नाम से जानती है, वो है सोनी पीआर। तो ये ये पर्सनल रिलेशनशिप कितने लोग, बहुत कम लोगों को पता होगा क्या है ये। प्लीज़ गूगल कर लो यार, पूरी इंडस्ट्री है।
काफ़ी लोगों को लगता है कि मैं कनाडा का मेरे पास कुछ है पीआर, तो ये भी फिर हाँ, हाँ।
अच्छा अच्छा, वो परमानेंट रेजिडेंट वाला। हाँ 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 हाँ। Soni ji, please introduce yourself, let the world know who you are.
So ये बहुत ही कम हो रहा है, ये मतलब फर्स्ट टाइम हो रहा है मेरे साथ कि पीछे काम करने वाले लोग आगे आ रहे हैं और अपने बारे में बता रहे हैं कि आप अपने बारे में बताओ।
Behind the camera वाले।
हाँ, बट यूजुअली हम क्या करते हैं, जिनके लिए हम काम करते हैं हम उनको इंट्रोड्यूस करते हैं।
हाँ।
मेरे मेरे बारे में सिर्फ मेरी ईमेल आईडी, मेरा नंबर, मेरा डीपी भी नहीं होता है क्योंकि जो प्रोफेशनल नंबर है उस पर मेरा डीपी ही नहीं है।
अच्छा, इंटेंशनली या अनइंटेंशनली?
इंटेंशनली।
अच्छा जी, क्यों?
हाँ, कि अ, काफ़ी बार होता है कि यू नो आप किसी मेल जर्नलिस्ट से बात कर रहे हो या किसी मेल इन्फ्लुएंसर से कर रहे हो, तो यू नो दे कमेंट कि अच्छा ये क्या है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
एक ला before Covid, just Covid start होने वाला था, लॉकडाउन से 4 दिन पहले एक मेकअप आर्टिस्ट थी, उसके साथ मैंने अ, मॉडल मैंने मॉडल शूट किया था, तो उसने यू नो सिर्फ head shot and close up shot लिया था, तो मैंने अच्छी पिक्चर्स थी, गलती से बहुत अच्छी वो मेकअप वेकअप करके आई, तो मैंने ना वो डाला पिक्चर्स वगैरह, तो काफ़ी अरे आपकी शादी हो गई, अरे आपने बताया नहीं ये वो, मैंने कहा गलती हो गई। फिर मैंने रिमूव किया और मैंने शायद से 2 साल हो गए उस नंबर से मैंने अपना डीपी चेंज ही नहीं किया है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
मैं सिर्फ काम की और मेरे अब तो मतलब इतना हो गया कि हाय हेलो नहीं, हाँ बोलो क्या हुआ, क्या चाहिए, मेजरमेंट भेजो। तो Soni you know I want stuff for this actor और दैट इन्फ्लुएंसर, ठीक है, प्रोफाइल भेज दो, मेजरमेंट भेज दो, मैं चेक कर ले। अब कॉल पे बोलते hi I am you know calling from this team और that team, I need this. मैं बोलती हूँ this is my WhatsApp number, send me her profile, your artist profile, I will check with my brand and I will get back to you.
No nonsense वाली बात हो गई है कि भैया बकवास मत करो।
हाँ, नहीं सच में ऐसा होता है।
हाँ हाँ, ये वही मैं कह रहा हूँ, नो नॉनसेंस, बहुत बिजी हूँ, और भी काम है।
हाँ, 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 मतलब हाँ, एकदम कि कट टू कट, ठीक है मैं देख लूँगी बाकी।
हाँ हाँ, और भी काम है। हाँ
फिर काफ़ी बार तो ये होता है कि मेरी मर्ज़ी चलती है कि नहीं ये तो ब्रांड पैसे मुझे ब्रांड इतना दे रहा है, ये एक्टर दूंगी तो अगले महीने के पैसे कैसे निकालूंगी मैं, तो मुझे देना पड़ता है काम।
हाँ हाँ। नहीं, before we get into what you exactly doing, let's talk about your childhood.
hmm.
मैं बिलो एवरेज स्टूडेंट रही हूँ शुरू से।
अच्छा। हम्म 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 हम्म
हाँ, पढ़ाई में भी ऐसे ही किया। मेरे भाई मेरे 11th में 35% मार्क्स आए थे।
अमेजिंग यार, वाओ।
तो मुझे कहते हैं कि
मेरे ट्वेल्थ में 45% mark, 44.94% and I am proud of it.
मेरे पापा ऐसे मेरे पापा हमेशा ही ऐसे कि ऐसे ही जाना है, पता है ये औलाद मेरी है ही नहीं अच्छी, ये वो ऐसे।
अरे यार ऐसा थोड़ा होता।
तो नहीं ये पढ़ने में है ही नहीं और मेरी गली में सारे ही पढ़ रहे हैं, ये है, वो है, ऐसे है, वैसे है और मैं दूर ट्यूशन लगवाया है।
हाँ हाँ।
द्वारका रहती उत्तम नगर ट्यूशन लगवाया। रोड क्रॉस करना नहीं आता था मेरे को क्योंकि द्वारका मोड़ से बहुत ही लंबी रोड क्रॉस है।
अच्छा अच्छा।
मैंने 1 साल 10th में मैंने ट्यूशन लगवाया था, तो मैं किसी भी अंकल को या भैया को या दीदी को बोलती थी, आंटी आप रोड क्रॉस कर रहे हो, आप मुझे भी करवा दोगे?
अरे बाप रे।
तो मैंने 1 साल लिटरली ऐसा किया है। उसके बाद फिर धीरे-धीरे कॉन्फिडेंस नहीं, नहीं, खुद कर लूँगी, खुद आ जाऊँगी।
अरे बाप रे।
फिर धीरे-धीरे करके अच्छा अभी भी मैं ऐसी कोई लंबी-चौड़ी रोड आती है ना और ये सब मेरे जो नोन में है ना हाँ, वो सब सोनी हाथ पकड़ ले, तुझे तो अभी भी नहीं आता होगा ना?
हाँ हाँ, वो फियर है। हाँ हाँ।
मैं कहा अब आ जाता है मुझे, अब मुझे मत बना, अब मैं इंसान से लेकर खाना सब बना लेती हूँ 2 मिनट में।
हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ। <laughs> तो बचपन में जैसे बहुत सारे फियर्स होते हैं, बहुत लोगों को स्टेज फियर।
हुँ। अच्छा आपको कभी लगे कि आउट ऑफ द बीट जा रहा है, कुछ जा रहा है, तो मुझे कट करके बोलना फिर मैं इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन देने लग जाऊँगी।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। नहीं नहीं, इट्स ओके।
ठीक है?
हम सी ये तो कॉन्वर्सेशन क्या कहते हैं, कौन सा वर्ड है बे? Candid conversation.
अच्छा कैंडिड, ठीक है, ठीक है।
We are both you know like जो लड़कियां नहीं, you know that shit right, candid pictures जो नहीं होते, जबरदस्ती कैंडिड बनते हैं, हम कैंडिड कर रहे हैं इस टाइम, जो मर्जी वो बोलो, शो तुम्हारा है।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, ठीक है, ठीक है, ओके। ठीक है, ठीक है।
बचपन में फियर आया कैसे रोड क्रॉस करने का? What was that incident which made you think oh my god I am scared of this?
मैं ना टीवी बहुत देखती हूँ, तो मुझे ना सब पता है कि अच्छा ये एक्टर है, इसकी एक्स वाइफ कौन थी, उससे पहले किसको डेट करता है।
अच्छा।
तो टीवी तो मैं टीवी में देखती हूँ, अच्छा ये एक्सीडेंट हो जाता है, ऐसे हो जाता है। तो मैंने कहा मेरे को भी अभी भी मैं अपने भाई के साथ जाती हूँ बाइक पे, तो अगर साइड में ट्रक चल रही है, मैं बोलती तू पीछे हो जा, उसको आगे जाने दे, ठीक है, मैं हम पीछे आराम से 2 मिनट लेट पहुँचेंगे ऐसा।
ओ हो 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 हो। हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ।
तो मुझे तब से यू नो डर, तो मेरे लिए ट्यूशन जाना यू नो 4 स्टेशन दूर 15-20 मिनट का वो ऑटो करके लेके जाना, अब तो मेट्रो है। और स्टूडेंट में मेरे को ये था, मुझे हमेशा से ही था कि मुझे ना ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करवाने हैं घर वालों के, बट लकीली और सैडली जो भी है, मैंने पूरी ज़िंदगी पढ़ाई जो सिर्फ प्राइवेट स्कूल में ही करी है, प्राइवेट कॉलेज में करी है। और जब मैंने यू नो ग्रेजुएशन स्टार्ट किया बीजेएम से, तो किसी को पता ही नहीं था कि ये होता क्या है। मुझको था कि अच्छा टीवी में जाना है, ये रिपोर्टिंग करनी है, ये करनी है, आरजे बनना है, ये वो। तो मेरा मेन फोकस सिर्फ रेडियो का था कि यू नो मुझे आरजे बनना है, ये करना है, प्रोड्यूसर बनना है, प्रैंक कॉल करने हैं।
You could have been a good RJ यार, you could have been a good RJ.
मैंने वैसे किया है 2-3 अ, रेडियो स्टेशन में काम किया है और एक अ, प्राइवेट अ, रेडियो स्टेशन था अ, कस्तूरबा मार्ग, आप जानते होंगे लोग कि वहाँ पे एक ऑफिस है, न्यूज़पेपर का ही अ, उनका रेडियो स्टेशन है।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। Would you like to name that?
तो नहीं, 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 नहीं।
आरजे बहुत ही गंदा था वहाँ का।
<laughs> Okay, okay.
20 घंटे मैं वहाँ रहती थी, घर पे सिर्फ़ 4 घंटे मैं सोने आती थी, ऐसा।
अरे बाप रे!
तो सुबह
But that made you learn a lot, right?
हाँ, और मैं मुझे और ना मुझे मतलब ये था कि ना ठीक है यार, मुझे इतना पता है एट द एंड अभी भी या पहले भी कि ना मैं अभी जितना अपने आप को घस रही हूँ ना, तो भाई वो करो आगे जाकर इसका कुछ ना कुछ तो निकलेगा ही।
That you can't deny that. हाँ, हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
ठीक है, तो hmm.
But can I say something about you? I was talking to uh, Sarita, the director of Debaco, and uh, I said that I'm so proud of this girl.
hmm.
Uh, we were talking about you.
hmm. Hmm, hmm.
I said, I was like, you know, she's always doing something or the other. She's always occupied.
hmm, hmm.
She's always pushing hard, always making sure that.
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
तो प्राइवेट स्कूल में कितने पैसे फूके आपने? कॉलेज में सॉरी एमबीए किया क्या किया?
कॉलेज में फर्स्ट ईयर हाँ, फर्स्ट ईयर का अ, फ़ीस थी आई गेस 75,000 और मेरी गली में जो अ, 70 थाउ थाउज़ेंड ना मेरी गली में और मेरे घर वालों के लिए बहुत बड़ा वो था, क्योंकि मेरी गली में ना जो लड़कियाँ थी या तो वो 12th कर लिया उन्होंने, उनका सपना ही है कि 12th कर लिया और शादी करके रोटी पकानी है एंड आई वाज़ लाइक मैं रोटी भी पका सकती हूँ एंड मैं बाहर का भी काम कर सकती हूँ, ऐसा।
शादी हो जाएगी।
तो वो मुझे कुकिंग का भी बहुत क्रेज़ है, तो मुझे अगर लोगों को प्यार करना है ना तो मैं उसको ना मे बी गिफ्ट वगैरह ना दूँ और बर्थडे विश ना करूँ क्योंकि मैं अपना बर्थडे खुद भूल जाती हूँ और मैं सबको बोलती हूँ मुझे बर्थडे विश मत करना, कोई स्टोरी भी डालते तो भी मैं रीपोस्ट वगैरह नहीं करती। मैं सामने वाले को भी नहीं करती कि भाई जब मैं तूने नहीं किया तो मेरा भी मत उम्मीद रख कि भाई मैं करने वाली हूँ। मतलब मेरा यू नो किसी को प्यार जताने का तरीका ये है कि मैं उसको ना फ़ीड करूँ, खाना खिलाऊँ, बना के अपने ही हाथ से, तुम बोलो क्या बनाना है।
बड़ा मजा आता है ना, जैसे जैसे आपने जिन लोग आपके क्लोज हैं आप उनको रेस्टोरेंट में ले जाते हो, उनको कुछ खिलाते हो, तो जो उनके एक्सप्रेशन और वो नहीं देख रहे होते, आप देख रहे होते हो क्योंकि आपने खिला रहे हो, तो बड़ा मजा आता है ना, तो चलो एटलीस्ट they are happy.
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। तो अभी मतलब मेरा ये है कि ना मेरी जो पूरी लाइफ़ है, जो मेरा काम है, बहुत ही एक्स्ट्रोवर्ट है। और कभी-कभी आईफ़ोन में क्या होता है फ़ोन में कि ना अ, ब अगले दिन का जो कॉल है वो दिखता नहीं है और चला जाता है ऑटोमैटिकली डिलीट।
हम्म हम्म हम्म।
और कभी-कभी मेरी लाइफ़ में ऐसा था कि 10 बजे से मैं नॉन स्टॉप कॉल पे हूँ, 1 बजे मैं चेक कर रही हूँ तो 10 बजे की जो कॉल है वो दिख ही नहीं रही है मुझे, किस नंबर से क्या गया है। तो मुझे कभी-कभी ना ख़त्म हो जाती है, वो चीज़ होता है, ठीक है?
अच्छा, वो सब की सब खत्म हो जाती हैं। अरे बाप रे भाई साहब।
तो
But that means you are getting paid less for the kind of hard work you are pushing in.
मुझे तो देखो लगता है कि अच्छा ठीक है, मुझे ना ऐसे ज़्यादा नहीं म मतलब मुझे बचपन से है कि भाई मैं बिलो एवरेज स्टूडेंट रही हूँ, अभी मैं जो भी कर रही हूँ लाइक मैं कॉलेज में जब हमारा यू नो वीडियो एडिटिंग या कुछ डिबेट वगैरह का कॉम्पिटिशन होता था, तो मैं हमेशा मैं मैं फ्लोर मैनेजर ही बनूँगी यार, ये तारें ठीक करना, माइक वगैरह ये सेट करना, ब यू नो टेबल वगैरह डेकोरेट करना, ये सारी चीज़ें मैं करती थी। मैं कहा इसमें खुश हूँ मैं। मुझे रे रेडियो का क्रेज़ था अ, कॉलेज टाइम से एंड स्कू एंड मैंने स्कूल से ही रेडियो वगैरह सुनती थी कि मैं इवन मैं घर पर हूँ, रात को भी ना मैं टीवी ना देख के रूम में बैठ के सब टीवी देख रहे हैं, सब ड्रामा देख रहे कर रहे हैं, मैं ना कान में अ, हेडफ़ोन्स लगा के मैं रेडियो सुन रही हूँ।
अच्छा, क्या बात है। हाँ हाँ।
तो मुझे सब पता था कि अच्छा इस चैनल पे सुबह इतने बजे का इतना शो आता है, ये आता है, वो आता है, ऐसा-ऐसा।
हम्म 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 हम्म।
फिर धीरे-धीरे अ, मैंने रेडियो में काम किया, इंटर्नशिप मिली मुझे। फिर ना मैंने वहाँ पे एक नोएडा में आज तक का अ, रेडियो चैनल है।
अच्छा।
हाँ, तो उनका भी 2 बार रीनेम हुआ है उनका अ, चैनल।
अच्छा, अच्छा।
तो मैंने वहाँ पर बहुत सारे ऐसे प्रैंक कॉल्स दिए। मेरे कुछ फ्रेंड्स वगैरह थे रेडियो में, तो दे वर लाइक कि सोनी तेरे को हम लेंगे, तो मैं कहा क्या बात करनी है?
हम्म, हम्म।
कुछ नहीं हम तेरे को ऑन द स्पॉट ही बोलेंगे। तो एक बार आई गेस वर्ल्ड कप था, तो उन्होंने ना विराट कोहली के बारे में कुछ पूछा था, तो आरजे था, मॉर्निंग शो था, तो वो लाइव जा रहा था कॉल, रिकॉर्डेड नहीं था।
हम्म, हम्म।
तो उन्होंने बोला कि यू नो वर्ल्ड कप में सबको बैन कर दिया है कि आप अपनी वाइफ को लेकर नहीं आ सकते, रिलेटिव को लेकर नहीं आ सकते, फ्रेंड्स को।
हाँ, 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 हाँ।
तो आपको क्या लगता है कि अगर अ, यू नो ब वो क्रिकेट टीम अगर अलाउ करे तो आपको क्या लगता है कि यू नो किसको आना चाहिए? तो मैंने बोला माँ को आना चाहिए बिकॉज़ यू नो मैं शुरू से ही फ़िल्म और मैं बचपन से ही आई गेस मैं इस फील्ड में हूँ पीआर की, वो इसलिए भी हूँ, रीज़न इज़ कि मैं स्कूल टाइम से लाइक बचपन से मुझे बड़ा क्रेज़ था टीवी का, अच्छा ये चल रहा है, अच्छा इसने ये मेकअप किया है, इसने ये कपड़े पहने हैं, ये गाना है, वो गाना है, ओह!
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
क्या लिरिक्स है, इसका यू नो क्या डायरेक्टर है, कौन प्रोड्यूसर है, ये सब पता। अब नॉर्मली एक्टर्स मतलब जो नॉर्मल लोग होते हैं वो मूवी देखेंगे, अच्छा ठीक है ये स्टोरी है, ये मूवी है, गाना हुआ ख़त्म। बट मैं थिएटर जाती हूँ तो मैं एंड तक देखती हूँ यू नो कि क्या क्रेडिट है, क्या नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
तो मुझे उससे पता लगता है क्योंकि मूवीज़ का यूजुअली क्या होता है कि 2 महीने 2 साल पहले या 3 साल पहले शूट हो रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
आपको नहीं पता कि कौन इसका स्टाइलिस्ट है। यूजुअली एक्टर्स का नॉर्मली आप इंस्टाग्राम खोलोगे तो आपको डे टू डे पता लगता रहेगा कि यू नो इस एक्टर को ये स्टाइलिस्ट है, वो स्टाइलिस्ट है। बट मूवी का नहीं पता होता, मूवी बहुत ही ज़्यादा कम लोगों को पता होती है।
हम्म, हम्म, हम्म।
इवन अगर इफ़ वी आर सोर्सिंग तो हमें भी हाँ, हाँ, कोई नहीं वो करता।
हम्म, हम्म। इवन आई डोंट केयर कि किसका क्रेडिट है। हाँ, हाँ।
जो हम लोग हैं या जो काम करते हैं, जो बैकग्राउंड है, हम लोग को पता होता है, ओह!
हम्म, हम्म।
अच्छा इस पर्टिकुलर अ, मूवी का यू नो जो कॉस्ट्यूम डायरेक्टर है, जो डिज़ाइनर है, जो स्टाइलिस्ट है, वो ये है। तो आई वाज़ लाइक अच्छा ठीक है, फिर इनसे रीच आउट करते हैं, ये करते हैं, ऐसा-ऐसा करके। तो या ये सारी चीज़ होती है।
पर फ़िल्में इतनी देखी, इतने लोगों को, हीरो हीरोइन को देखा, और फिर अचानक से जब उनके बारे में सच्चाई जानी तो तुम्हें ऐसा ड...
अच्छा एक और फैक्ट मैंने मैंने किसी को नहीं देखा।
हाँ प्लीज, हाँ। अच्छा, नहीं, नहीं, ऐसे नहीं, फिल्मों में देखा, right?
हुँ।
You saw them in the movies.
हाँ, हाँ, हाँ। हुँ, हुँ, हुँ।
Now they, uh, when they come on the, uh, talking to the interviews and all that jazz, ऐसे महान बनते हैं कि यू नो मैं तो बहुत ही महान हूँ, या मैं बहुत ही महान हूँ, मुझे भिंडी पसंद है, मुझे अंडे पसंद है and all that nonsense.
hmm, hmm. हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। Yes.
But when you get close to them, it's like celebrities जो है, स्पेशली जो बॉलीवुड या हॉलीवुड के लोग, इनसे इनको, हाँ कोई भी, इनसे थोड़ी डिस्टेंस मेंटेन रखो तो आप खुश रहोगे।
hmm, hmm. हुँ, हुँ, हुँ। इवन टीवी एक्टर्स और इन्फ्लुएंसर्स। हुँ। हाँ।
इनकी सच्चाई ज्यादा घिन आती है आपको।
हाँ, येस, राइट, राइट।
हम्म,
मैंने जब ये काम स्टार्ट किया था कि यू नो ये होता कैसे है, आई गेस थर्ड एजेंसी थी मेरी नोएडा बेस्ड, जहाँ पर मैंने सेलिब्रिटी सोर्सिंग एंड मुझे पता ही नहीं था यार कि इनको मैसेज भी क्या ही मैं करूँ।
हम्म,
अच्छा इसका ये मैसेज आया तो मुझे पता ही नहीं कि यार इसका मतलब क्या है।
हम्म,
कभी-कभी एक्टर्स ना इतना शॉर्ट मैसेज करेंगे ना आपको समझ ही नहीं है नेगेटिव में बोला है, पॉजिटिव में बोला है, क्या है।
हम्म,
एक डिज़ाइनर था डिफेंस कॉलोनी का, तो मेरे को सुनने में आया कि अच्छा मेरे को उस वो जॉब भी कैसे मिली क्योंकि मैं लास्ट एजेंसी में जहाँ काम कर रही थी तो मैं वहाँ ना मैं अकेली लड़की है ना 50-60 ब्लॉगर्स आ रखे हैं, मैं उनको मैनेज कर रही हूँ और मैं सबको ना मतलब मैं वहाँ पर मैं सबको एक-एक चीज़ रिपीट नहीं करती थी। मैंने सबको इक-, इकट्ठा किया, बीच में खड़ी हुई, मैंने कहा मैं एक बार बोलूँगी, ध्यान से सब सुनना जो बोल रही हूँ, उसके बाद वही काम करना है आपने, घर जाके सबको मैं स्टोरी वगैरह देनी है, सबको अपने आप स्क्रीनशॉट भेज दे वाला कि अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है ये करते हैं। तो वहाँ पर एक दूसरी एजेंसी थी, उसी की कॉम्पिटिटर एजेंसी थी, उन्होंने मेरा वहाँ पे काम देखा एंड uh, मैंने फिर uh, उन्होंने मुझे on the spot job offer करी एंड मुझे स्विच भी करना था।
ट्रेटर, धोखेबाज है ये महिला। सॉरी।
<laughs> तो फिर मैं इंटरव्यू देने गई तो मेरे को बहुत दूर मेरे घर से, मतलब अ, मैं 2 मूवीज़ डाउनलोड करके जाती थी, एक मूवी 2.5 घंटे की यहाँ देखी और 2.5 घंटे की वहाँ, और पूरा मतलब मैं सिर्फ घर सोने जाती थी।
हम्म, हम्म। अरे बाप रे! हाँ, हाँ, हाँ।
अब आप बोलो कपड़े चेंज करके बस मैं दोबारा घर जाके का-, ऑफिस आ रही हूँ।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मुझे पता ही नहीं था कि सोर्सिंग क्या होती है। अच्छा पहले तो मैं सिर्फ मीडिया करती थी, इन्फ्लुएंसर कोलैबोरेशन करती थी, क्या होता है सेलिब्रिटी सोर्सिंग, ये कपड़े लेते हैं, पैसे लेते हैं, कपड़े वापस नहीं करते, क्या है ये। तो मुझे ब्रांड मिला, मेंस वेयर ब्रांड, और मुझे पता ही नहीं था।
<laughs>
अच्छा मुझे लुक बुक का भी नॉलेज नहीं था, मेरे पास 100 पिक्चर्स थी, तो एक स्टाइलिस्ट को मैंने बोला कि यू नो मेरे पास ये ब्रांड है, इंस्टाग्राम भेजा, तो ये मतलब कि ठीक है फ़ोटोज़ भेज दो।
अच्छा। हम्म। हम्म।
मैंने 100 की 100 फ़ोटोज़ भेज दी, तो कह रहे सोनी फ़ोटोज़ नहीं भेजनी होती, लुक बुक बना के भेजो। तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, ये नॉलेज मुझे वहाँ से मिली। मुझे पता ही नहीं क्या होता। और मुझे ना सबने डराया कि ना ये जो डिज़ाइनर है ना, एक लड़की थी तो उससे पहले वो यहाँ की ना हाईएस्ट अर्नर थी यहाँ पर, तो वो जो लड़की है वो इसलिए छोड़ गई है क्योंकि वो डिज़ाइनर ही नहीं हो रहा था उससे, इतना वो ट्राई करती थी, एक्टर्स नहीं हो रहे, मीडिया नहीं हो रही।
हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
आई वाज लाइक अच्छा ठीक है देखते हैं करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। But you one of those people जब डराओगे तो और डिटरमिन हो जाओगे।
हाँ, मैं कहा अच्छा ठीक है ना, अब देखते हैं ना क्या होगा।
हाँ, हाँ।
अब ये थोड़ी कि ये लास्ट एजेंसी है, काम ही नहीं कर पाऊंगी मैं, कुछ ट्राई करूँगी, हाथ पैर मारूंगी तो कुछ ना कुछ तो आएगा ही, चाहे नेगेटिव या पॉजिटिव कुछ तो आएगा।
हाँ, हाँ, हाँ। हम्म, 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 हम्म।
मैंने किया, मुझे फर्स्ट एक्टर, अ, मुझे मिला सिंगर, सॉरी शंकर महादेवन, कलर्स के लिए, ठीक है।
हम्म, हम्म। अरे बाप रे, क्या बात है। हाँ, हाँ।
मैंने कपड़े भेजे और ना मुझे अच्छा मैसेज पे क्या होता है, मैं ना I guess 700 plus stylist को जानती हूँ, मुझे ना वो सब जानते हैं, ठीक है, बाय नेम और बाय फेस, क्योंकि मैं पहले डीपी लगाती थी, अब नहीं लगाती हूँ, ठीक है।
हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म।
तो वो मुझे बाय नेम और बाय फेस कि अच्छा, या ब्रांड के उससे कि यू नो ये ब्रांड हैंडल करती है, वो ब्रांड हैंडल करती है, बट हम कभी नहीं मिले। एंड कितने सारे स्टाइलिस्ट हैं, मैंने उनसे कभी कॉल पे बात ही नहीं करी है, सिर्फ टेक्स्ट पे या अब तो वॉइस नोट भेज देती हूँ मैं।
अच्छा। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
पहले मैं वॉइस नोट में भी मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ, या क्या मैं वॉइस नोट भेजूँ, मैं टेक्स्ट कर देती हूँ, तब मैं वॉइस नोट या वो भेज देती हूँ।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो मेरे पास आया, मैं कहा यार ये कोई फेक तो नहीं है, मैं पहला, मेरे को शंकर महादेवन कैसे मिल गया, मतलब कोई ऐसे सोचती थी 100 के वाला मिल जाए, कोई मिल जाए, मैं खुश, मतलब मैं कहूँगी मैंने तो जीवन का वो कर लिया।
<laughs> हाँ, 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 हाँ।
तो मैंने शंकर महादेवन मिला, तो मैंने फटाफट मैं बॉस, बॉस के ऑफिस में गई, मैंने कहा यू नो ये क्वेरी मिली है मुझे। बोला हाँ हाँ कर कर ये तो क-, और ना कलर्स का कोई सिंगिंग रियलिटी शो था, उसमें I guess Mrunal Thakur and Diljit Dosanjh भी जज थे।
हुँ, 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 हुँ। अच्छा।
हाँ, तो उसमें शंकर महादेवन जो है वो तो उन्होंने बोला एंड रियलिटी शो से क्या होता है, 1 डेढ़ हफ्ते पहले शूट होता है, उसके बाद टेलीकास्ट होता है टीवी पे।
हुँ।
तो उन्होंने सेलेक्ट किया, ग्रीन कलर का एक कुर्ता पजामा था पूरा, मैंने डिज़ाइनर को भेजा, डिज़ाइनर खुश कि अरे ये क्या आप नई टीम लेकर आए हो, मतलब क्या है शंकर महादेवन। तो वो हुआ फिर ना डिज़ाइनर अच्छा मुझे ना ये भी नहीं पता था कि अच्छा साइज़ भी मैटर करता है, मतलब ही इज़ वेरी लार्ज और वो तो साइज़ इवन अभी भी होता है कि कोई मेरा गाउन है या कोई कपड़े हैं जो मेरा स्मॉल साइज़ में, एक्टर इज़ लार्ज और मीडियम।
आप लोगों को तो पूरी मेज़रमेंट चाहिए ना ऊपर से इवन यहाँ-यहाँ तक की मेज़रमेंट चाहिए।
पूरा, हाँ। एवरी एवरीथिंग मतलब आपका you know एंकल कितना है, लेंथ कितना है, एवरीथिंग।
हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, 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 हाँ।
आपको चूड़ीदार बाजू चाहिए तो वो कितना रहेगा, एवरीथिंग, एवरीथिंग।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
तो फिर अ, मैंने डिज़ाइनर को बोला कि आउटफिट सेलेक्ट हो गया but we have only 1 week कि आपको ये बनाना है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो बोला ठीक है मैं बना दूँगा। वो भी जोश में कि अरे रियलिटी शो में पहली बार कर रहे हैं ये वो। तो मैंने उनको वो उन्होंने कस्टमाइज़ किया और एक हफ्ते में और मैं रोज़ सुबह मेरा काम की ऑफिस में बैठी हूँ मैं, पहले डिज़ाइनर कॉल करती थी, अच्छा अब क्या अपडेट है, कितना बना, क्या हुआ ये।
हाँ, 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 हाँ।
उसके बाद फिर मैंने उनको आउटफिट को डिलीवर हुआ।
हाँ, हाँ।
ट्रायल्स होते हैं हर you know कोई भी इवेंट है या कुछ भी है एक्टर का, उससे पहले ट्रायल्स होते हैं you know पूरा कि ये आउटफिट कैसा लग रहा है। एंड इन रियलिटी शो क्या होता है कि आप कैमरे पे चेक करते हो कि कैमरे पे वो कैसा लग रहा है, बिकॉज कभी कभार होता है कि इवेंट में अच्छा लगेगा कैमरे के मतलब फ्लैश के सामने अगर आप कैंडिड फोटो या नॉर्मल स्टिल इमेज ले रहे हो, बट टीवी पे कैसा आएगा वो भी मैटर करता है। और कुछ कुछ ऐसे कलर्स होते हैं जो आप टीवी पे अवॉइड करते हो पहनना कि यार ये अच्छा ही नहीं लगेगा, या अलग ही लगेगा।
अच्छा।
तो मुझे भी नहीं पता था उस ड्रेस जो उसका अ, कुर्ता था उस आउटफिट में अ, पतली पतली लाइन थी।
अच्छा।
तो उन्होंने स्टाइलिस्ट ने मुझे बोला कि सोनी ये यूज़ ही नहीं होगा। मैंने कहा ये तो स्टार्ट होने से पहले ही ख़त्म हो गया।
अरे बाप रे!
उन्होंने बोला कि ये यूज़ ही नहीं होगा, रीज़न इज़ कि उसमें लाइन है, वो कैमरे पे जर्क होगा, वो हिलेगा।
हाँ, हाँ। हुँ, हुँ।
मैंने कहा अबे यार हाँ ये तो होता है, कपिल शर्मा के शो में देखा है मैंने कभी कभी वो पहन के आता है तो वो होता है।
हाँ, हाँ। And this is which year is this?
I guess 2016 और 15।
16 अच्छा, हाँ, हाँ।
हाँ हाँ। सो मैंने देखा और फ- फिर मैंने कहा, मैं बॉस के पास गई, मैंने कहा अब ऐसा हो गया, अब क्या करूँ ये वो। तो बोला कि ना कुछ भी कर, उसको बोल तेरी लास्ट डे है जॉब की, तेरी तेरी यही नौकरी है ये वो ऐसा करके। फिर मैंने मैंने कहा ये सब तो खैर नहीं बोलूँगी मैं, जेन्युइनली जो मुझे लगता है मैं। फिर मैंने उसको बोला, you know Shivani नाम था उनका, स्टाइलिस्ट।
डिज़ाइनर, स्टाइलिश हाँ।
तो मैंने कहा शिवानी ये ना मेरा फर्स्ट सोर्सिंग है यार, आपको पता है, और ना मुझे उस टाइम ना अट्ठारह हज़ार रुपये मेरी सैलरी थी, तो मैं उस टाइम ना हाईएस्ट अर्नर थी उस पूरी एजेंसी में, कोई दस ले रहा है, कोई आठ ले रहा है, कोई बारह, कोई पंद्रह। तो मैंने कहा यार ये मेरी ना फर्स्ट वो है और ना मुझे ना ये नौकरी ना जो मिली है ना ये खुद से मिली है, मतलब मेरे टैलेंट पे, आप कर दोगे तो ये वो हो जाएगा यार, बहुत ही बैड इंप्रेशन है, डिज़ाइनर का इतना टाइम भी गया है, पैसे भी गए हैं, ब- बड़ा साइज है तो बड़ा कपड़ा चाहिए, बड़ा यू सब चाहिए।
<laughs>
तो फिर उसने बोला ठीक है मैं ट्राई करती हूँ। उसने कुछ नहीं बताया मेरे को, मैं चार दिन सस्पेंस में रही। उसने बोला विल सी विल सी।
हाँ।
सैटरडे को दोपहर को मेरी छुट्टी थी, उसने बोला कि ना आज आपका शूट हो रहा है, आज आपके वो कपड़े मैं तो मतलब मेरे हाथ पैर ठंडे कि अरे ये हो रहा है, मैं पूरे हफ्ते टेंशन में रही हूँ।
हम्म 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 हम्म
यूज़ हो रहा है। मैंने फटाफट से बॉस को कॉल किया, डिज़ाइनर को भी कॉल किया बिना देखे कि टाइम क्या हो रहा है ये वो।
हम्म।
मैंने कॉल किया, मैंने बोला यूज़ हो रहा है, सब खुश किया अरे अरे चलो ठीक है ठीक है देखते।
हाँ हाँ।
वरना वो लोग ना थोड़ा मतलब डाउन थे कि पता नहीं यूज़ होगा कि एक हफ्ते तो बुरी खबर थी कि यूज़ नहीं होगा।
हम्म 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 हम्म।
फिर उन्होंने पहना और सबसे बड़ी चीज़ क्या हुई कि उस अ, उस जो एपिसोड रिलीज़ अ, मतलब जहाँ पे शूट हुआ था उस एपिसोड में टाइग-, टाइगर ज़िंदा है कि मूवी प्रमोशन के लिए सलमान खान एंड कैटरीना कैफ आए थे।
अच्छा। अच्छा।
तो शंकर महादेवन की जो फ़ोटो थी उसमें उसने चार फ़ोटोज़ डाली थी और चारों में सलमान खान के साथ फ़ोटोज़ थी उसकी।
हाँ हाँ। <laughs> अच्छा।
डिज़ाइनर भी खुश कि you know अरे हाँ हाँ वो।
<laughs> So you got lucky that way. हाँ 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 हाँ।
बट उस टाइम भी ना मेरा कॉन्फिडेंस बहुत ही होता है कि मैं क्या मैसेज करूँ, क्या अब मैं अच्छा सामने वाला गलत भी है तो मैं उसको क्या पूछूँ, क्या बोलूँ, बुरा ना मान जाए, ब्लॉक ना कर दे, कहीं मेरे चैट का स्क्रीनशॉट स्टोरी पे ना डाल दे कि you know ये क्या इसको बात करना ही नहीं आता, क्या है नहीं है। तो अच्छा मैं और जो मेरे साथ वाले थे यार इसका फर्स्ट वो you know इतना अच्छा गया, ये ऐसा कैसे अ, वो और ना मुझे हाँ हाँ ऑफ कोर्स वो मेरे साथ लंच नहीं करते थे।
हम्म अच्छा गया हाँ हाँ। जेलस भी होंगे कुछ लोग।
मैं जब अच्छा खाना लेकर आती थी लाइक पास्ता, फ्राइड राइस और पूड़ी सब्जी, वो मेरे साथ तब लंच करते थे। तो मैंने धीरे धीरे ना वो ऑब्जर्व करना स्टार्ट किया कि अच्छा ऐसा हो रहा है। तो मैं भी ऐसे
जैसे बचपन में नहीं होते भाई बहन की जो उनको टेस्टी लगता है वो जूठा खा लेते हैं पर अदरवाइज़ मैं तुम्हारा तेरा जूठा नहीं खाना।
हाँ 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 मैं हाँ मेरे को तेरा झूठा नहीं खाना वो चीज़। तो मैं भी चंट फिर मैं मैं मैंने देखा तो मैंने कहा नहीं नहीं, और मेरे और ना मेरे को अभी भी है कि ना मुझे आजू बाजू कुछ नहीं देखना, क्लाइंट का ये डिमांड है, मुझे ये एनी हाउ पूरा करना है, ठीक है। तो उसके ब- मतलब वो जैसे भी हो करके, तो मुझे था कि कोई बात नहीं, जल रहे हैं मुझसे, अ, ठीक है, अब बढ़ता इंसान तो जलते ही है।
बट एक बात मुझे जो आपकी इतनी बातचीत से और इसके ऑफ द रिकॉर्ड भी आपसे बहुत बातचीत हुई है, जो मुझे लगता है वो ये है कि because you scored less in your classes, so you were always you are you always had that reality check कि अपन नहीं इतने टैलेंटेड।
हम्म हम्म। hmm. हाँ। हाँ हाँ एग्जैक्टली।
तो वो रियलिटी चेक ने बार बार पुश किया कि नहीं मेरे अंदर इतना टैलेंट नहीं तो मुझे पुश करना ही पड़ेगा।
हाँ हाँ तो उ- उस एजेंसी में एक लड़की थी जो मेरी ही क्लास फेलो थी, from my college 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 and मैं बहुत पढ़ाकू थी।
हम्म। साथ में फेल हुई थी। अच्छा।
उसको मेरा में मेरे अंदर कोई टैलेंट ही नहीं है, ठीक है। तो ये खाना वाना बनाना तो कोई करता ही नहीं है, ये कौन।
Who says तुम्हारे अंदर टैलेंट नहीं है? सीरियसली।
हाँ, मतलब ये मुझे ऐसा लगता है कि यार मुझे ये मुझे गाना नहीं आता, मुझे लिखना नहीं आता, क्योंकि ना अच्छा कॉलेज में हमें ये भी था कि ना अगर आपको जर्नलिज्म में करियर बनाना है तो आपको कंटेंट राइटिंग आनी चाहिए।
ओह कम ऑन।
मैंने कहा ये तो मतलब मैं समझा सकती हूँ आपको, अगर आप कंटेंट राइटर हो मैं आपको पूरा समझा दूंगी कि आपको क्या लिखना है, बट मैं ना एक पैराग्राफ से ज़्यादा नहीं लिख पाऊंगी अ, वो चीज़।
हाँ हाँ हाँ।
तो मुझे था कि मुझे शुरू से था कि यार मैं लिख ही नहीं पाऊंगी, मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं है, ग्रामर नहीं पता, इज़ लगना है, आर लगना है, विच लगना है, देम लगना है, क्या लगना है, विद लगना है।
वो चीज़ें। तो वो लड़की वहाँ पर मुझे 2 महीने बाद पता लगा कि वो वहाँ पर इंटर्न है और मैं वहाँ पर परमानेंट एम्प्लॉयी हूँ।
अच्छा।
वो इंटेलिजेंट लड़की।
हाँ, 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 हाँ।
और मैं ना उसके और मैं ना उसका वेट करती थी लिटरली यू नो यार मुझे बता दे इस एक्टर ने ना मेरे को ये मैसेज किया है, इसका क्या रिवर्ट करूँ। वो मुझे ना 15-15 मिनट वेट करवाती थी और मैं ऐसे बैठी और मुझे ना बहुत ही हाँ, मैंने ग्रेजुएशन करी है, मैंने मास्टर्स की है, मैंने पीजी करी है।
But you are you are still a graduate right? हाँ। अच्छा, I am an undergrad.
अच्छा, और मैंने ये सब चीज़ें अ, जॉब करते-करते करी है।
<laughs> I know, I know.
तो ये, तो मैं सिर्फ़ छुट्टी एग्ज़ाम के लिए और अ, चक्कर ये था कि ना अ, अच्छा बी ये इसका भी एक बहुत ही अच्छी स्टोरी है कि बीजेएमसी जब मैंने करी, मैंने आपको पहले ही बताया कि पता ही नहीं था घर में कि ये बीजेएमसी होता क्या है गली में।
Very, very interesting. Hmm, hmm. What is full form BJMC?
Bachelor journalism of mass communication.
Mass communication, okay.
So मैंने ये किया, मेरी गली में जो लड़कियाँ थी वो डीयू से पढ़ती जिनकी फ़ीस आई गेस साल की 1500 या 1800 या 2000 होती है।
Hmm, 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 hmm.
तो मैंने कहा कि नहीं, नहीं मुझे ये करना है। पापा वाज़ लाइक कि नहीं अ, लड़कियों के लिए अच्छी जॉब सिर्फ बैंक की होती है और टीचर की होती है।
Hmm, hmm, hmm.
तो नर्स हाँ।
और एक और नर्स, नर्स, बैंक, टीचर और ह्यूमन रिसोर्स।
हाँ।
हाँ, ह्यूमन रिसोर्स।
हाँ, तो मतलब मेरे पापा को इतना नहीं पता था, पापा को था कि अ, सिर्फ़ जॉब जो है लड़कियों के लिए वो सिर्फ़ टीचर या फिर बैंक की होती है।
हम्म।
तो मैंने कहा पापा मैं तो वैसे ही कच्ची हूँ, मेरा बैलेंस शीट ही नहीं इक्वल आया कभी 11th-12th में, मैं क्या वो करूँगी, पता चले मेरी न्यूज़ सुन रहे हो आप टीवी पे कि इसने पैसे में 50,000 दे रहे थे, इसने इतना दे दिया, मेरे पे आ गया नाम, अच्छा लगेगा आपको?
<laughs>
और फिर मेरा गुस्सा भी तेज़ है कि मतलब मुझे बहुत इरिटेशन होती है कि कोई चीज़ सही है और आप आँख बंद करके भी बोल रहे हो कि नहीं ये चीज़ तो एकदम सही है, मतलब गलत है कोई चीज़, आप बोल रहे हो कि ये सही है, तो मैं वो चीज़ डाइजेस्ट अभी भी नहीं कर पाती हूँ।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
तो मुझे था बच्चे अगर मेरी बात नहीं मानेंगे ना, मैं उनको थप्पड़-वप्पड़ मार दूँगी, तो फिर से मेरी न्यूज़ आएगी कि एक ज़ालिम टीचर ने बच्चों को इतना मारा।
<laughs> बट एक चीज देख रही हो, एक चीज you observing one thing, everywhere you think कि न्यूज जरूर आएगी मेरी।
हुँ। हाँ, हाँ, हाँ।
<laughs> See, see there is one thing which is common, अगर मैं थप्पड़ ही मारूँगी ना ब्रो तो मेरी न्यूज आएगी, अगर मैं पचास हजार रुपए एक्स्ट्रा दूँगी ना तो मेरी न्यूज आएगी पापा।
हाँ, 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 हाँ। अच्छा ये मैंने भी नोटिस नहीं किया था। हाँ, हाँ। न्यूज़ आएगी, हाँ, हाँ। तो मैं मतलब वो थी हाँ, टीवी की ऐसा होगा, वैसा होगा।
<laughs> You want to be on TV. <laughs>
तो ये चीज़ तो फिर पापा ने बोला कि मैंने कहा मुझे बीजेएमसी करनी है ऐसा-ऐसा। ये ना मुझे कॉलेज में आई गेस अ, कुछ काउंसलर कोई एजेंसी आई थी तो उन्होंने बताया कि नो क्या-क्या कोर्सेज़ होते हैं। तो मुझे भी उसी वक़्त पता लगा था, तब से ही था कि मुझे ये करना है। और बचपन में कहते हैं कि अच्छा तू क्या बन रहा है? एयर होस्टेस, ठीक है मैं भी वही बनूँगा। अच्छा तू क्या बन इंजीनियर, अ, ठीक है, ठीक है मेरा दोस्त ये बन रहा है तो मैं भी यही बनूँगा।
So cute.
हाँ, तो मेरा भी यही था कि मेरे फ्रेंड्स ये करेंगे तो मैं भी ये करूँगा, मेरा बेस्ट फ्रेंड ये कर रहा है तो मैं भी ये करूँगा।
हाँ, हाँ, हाँ।
फिर मैंने पापा के साथ गई, मैंने एडमिशन फॉर्म फिल किया, पापा ने बोला अब इसके बाद टीचर कब निकलेगा? मैंने कहा पापा 2 हफ्ते बाद, ठीक है मैं तब भी आऊँगा। नहीं पापा तब नहीं आए थे, बीजेएमसी में गए थे, तो मैंने फॉर्म वॉर्म सब फिल किया और मैंने बोला ठीक है अब इसका भी देती हूँ, अब जिसमें अच्छे मार्क्स आएंगे मैं उस कोर्स में एडमिशन लूँगी। पापा ने कहा ठीक है। तो पापा ने मुझे फिर 1700 रुपये दिए अ, टीचिंग के लिए कि अब तू इसका भी फॉर्म भर ले।
हम्म, हम्म।
वो मैंने सबमिट नहीं करवाया, वो मैंने खर्च कर लिए। ठीक है, मैंने कहा हाँ हाँ हो गया, क्या हुआ पे, पेपर पोस्टपोन हो गया, अभी होगा ये वो। तो मैं ना जस्ट वेट करी थी मेरे बीजेएमसी रिजल्ट का।
तो वो आया और ना मैं मतलब मैं ऐसी हूँ, मैं ना रात में जगने वाली इंसान हूँ कि मैं पूरी रात मैं जग सकती हूँ और फिर दिन में सो जाऊँगी। एग्ज़ाम में भी मेरे घर पे ना ये होता था कि ना मैं अलग रूम में पढ़ रही हूँ और मैं 12 बजे से अपनी पढ़ाई स्टार्ट करती थी, रात को 12 बजे से 3 बजे तक, फिर साढ़े 3 बजे सो गई, फिर 6 बजे, 7 बजे या 8 बजे उठी और फिर एग्ज़ाम देने जा रही हूँ। और पूरा दिन मैं कुछ नहीं करती थी, छुट्टी है, आज पूरा दिन मेरा एग्ज़ाम है कल या 2 दिन बाद एग्ज़ाम है, मैं पूरा दिन सिर्फ टीवी देख रही हूँ, खा रही हूँ, पी रही हूँ, सो रही हूँ। मैं रात के 12 बजे का वेट कर रही हूँ कि 12 बजेंगे तो उसके बाद मैं पढ़ाई स्टार्ट करूँगी। तो मुझे घर पे भी उस पर भी डांट पड़ती थी कि क्या है ये, क्या है? तो ये ये एक साल एक सेमेस्टर तक चला। फिर जब मेरे मार्क्स अच्छे आए तो पापा ने कहा ठीक है, अब इसको रात को ही पढ़ के अच्छे मार्क्स आ रहे हैं तो इसको रात को ही पढ़ने दो।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो फिर पापा भी कभी कभी बीच बीच में उठ के आते थे कि अ, कुछ चाहिए खाना पीना, मैं तेरे लिए चिप्स ले आता हूँ, मैं तेरे लिए ये ले आता हूँ, तू रात को पढ़ती है, ये पी लियो, वो ये पी लियो, कोल्ड ड्रिंक पी लियो, जूस पी लियो।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, ठीक। और मैं रात को ना एकदम पूरा पैक, ये 11 बज गए, मेरे घर वाले सब जाने वाले हैं सोने अलग रूम में, मैं अलग रूम में, मैं किचन में जाऊँगी, चाय बनाऊँगी, चिप्स या बिस्किट वगैरह लूँगी, पढ़ते पढ़ते खाऊँगी और वो करूँगी।
हुँ। <laughs> हुँ, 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 हुँ।
तो ये चीज़ें हुई। अब मैं ना कभी कभार जैसे कॉलेज जाती थी तो कभी कभार अंकल आंटी दिख जाते थे रिश्तेदार, तो क्या कर रहे हो? आई वाज लाइक मैं बड़े चौड़ में, मुझे पता है वीजेएमसी टीवी रेडियो न्यूज़पेपर, ठीक है।
हाँ, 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 हाँ।
तो मैं ऐसे कि हाँ मैं बीजेएमसी कर रही हूँ, ये क्या होता है? तो आप पढ़ाई नहीं कर रहे हो, आप कोर्स कर रहे हो कोई 6 महीने का।
हाँ, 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 हाँ।
तो पहले मैं ना फिर उनको ना एफर्ट डालती थी कि नहीं अंकल ये होता है, नहीं आंटी ये होता है। उसके ना 1-2 साल बीत गया तो वो जो बोलते थे ना मैं उनकी हाँ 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 यही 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 कर रही हूँ अंकल, मैं यही, हाँ यही, नहीं नहीं मैं मैं ग्रेजुएशन नहीं कर रही, 6 महीने कोर्स है, 3 महीने हो गए हैं।
वैसे आप कुछ भी कर लो, कितना भी अचीव कर लो, बट ये अंकल आंटी कभी सेटिस्फाई नहीं होते जो ये वाले होते हैं, कभी नहीं होते ये सेटिस्फाई।
हम्म। हाँ, अभी अभी नहीं हो रहे हैं, मतलब नहीं, कभी नहीं होते।
जैसे मेरे गाँव में एक एक बंदा है, उसका उसका तकिया कलाम है, हर बात में बोलता है, ऐसे बात करेगा, कहता क्या कर रहे हो तुम, कहता, ऐसे एग्जैक्टली ऐसी बात।
हम्म। हाँ, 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 हाँ।
मैंने बोला बीएससी कर रहा हूँ। फिर बोलेगा अच्छा चौदह छप्पन बावन बीस ऐसा जोड़ो आए पच्चीस। अब ऐसे स्टूपिड सवालों का कोई जवाब नहीं होता,
ये ये मेरे साथ भी हुआ है। मैं जब बोलती थी हाँ।
ठीक है। तो मैंने said no I don't know, is like यही ग्रेजुएशन कर रहे हो।
<laughs> हाँ, ये ये मेरे साथ भी हुआ है। जब मैं बोलती थी, जब मैं रेडियो में काम कर, ठीक है, आरजे की तरह बोल के दिखा एक बार, तो मैंने कहा अरे अभी कैसे बोल, एक तो बोल तो पाई नहीं तो क्या आरजे बनेगी तू, क्या वो करेगी, कुछ नहीं करेगी तू, ठीक है, तो नॉर्मल कोई जॉब ढूंढ ले, ये कर ले, वो कर ले।
हाँ, हाँ, हाँ।
बट फिर जब मेरे अच्छे मार्क्स आए, एक दो बार मेरी टीचर्स ने पापा को कॉल करके बोला कि आपकी बेटी अच्छा पढ़ रही है, क्योंकि मैंने सेकेंड ईयर से ही फ्रीलांसिंग में, रेडियो वगैरह में काम, इंटर्नशिप वगैरह स्टार्ट कर दी। तो मैं कॉलेज नहीं आती थी, मैं जॉब पे जाती थी, काम करती थी। और मुझे ना शुरू से ही था कि मुझे ना इंडिपेंडेंट बनना है, ठीक है। और मतलब मैं ऐसी हूँ कि भाई मैं मैं अकेली कमा लूँगी और ना 20 लोग हैं, मैं उन सबको खिला लूँगी, किसी को ये नहीं बोलूँगी कि तुम मेरे टुकड़ों पे पल रहे हो, ये वो, मैं ऐसा कुछ नहीं, मुझे मैं मुझे बड़ा क्रेज़ है कि You know मैं खुद कमाऊँ और सारी चीज़ें करूँ और सबकी फिर आपको क्या चाहिए, इनको क्या चाहिए, अच्छा घर में टीवी ख़राब है, एसी ख़राब है, पंखा चाहिए, माइक्रोवेव चाहिए, गाड़ी लेनी है, ये लेनी है, तो मैं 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 हेल्पफुल कि मुझे करना है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो ये चीज़ हुई। अ, अच्छा एक हमारी कॉन्वर्सेशन और रह गई खाने वाली कि अ, मेरे जो ऑफिस के कलीग थे वो मुझे भाव नहीं देते थे, ठीक है, और वो सब अपना अपना कर रहे हैं, ये वो मैं अच्छा खाना ला रही तो उसके ना मैं भी चंट बन गई।
हाँ, हाँ, कंटिन्यू। हाँ, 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 हाँ।
मैंने कहा अब तो मैं भी नहीं दूंगी इनको खाना। मैं अपना ना साइड में ऐसे करके अपना खाती थी।
हाँ।
तो कह रहे क्या, मैं कहा क्या लाई है सोनी, मैं कहा छोले पूड़ी, हमें भी दे दे।
<laughs>
मैं कहा झूठी हो गई ना। <laughs> ऐसे। और फिर मैं फ्राइड राइस लेकर आती थी तो मैं फ्राइड राइस ना टिफिन में यहाँ रख के खाती थी और जानबूझ के कहती थी।
हम लोग क्या करते थे जब when I was in graduation जो मैंने की नहीं, तो क्या होता था कि इलाहाबाद में ना ऐसे ही चलता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो आप चाय पी रहे हो, आपने अभी भी चाय बनाई है, तो कोई भाई दो दियो जरा ग्लास दी, ऐसे मांगने वाले बहुत आते हैं।
हाँ। हाँ, हाँ।
तो हम लोग क्या करते कोई जैसे देखा सामने सर, उसके सामने हम चाय में थूक देते थे, उसके बाद कोई नहीं मांगता था।
हाँ। मैं भी मैं भी मैंने भी ऐसे किया। और फिर ना ये तो बड़ी अ, मतलब मैं घर में भी इस चीज़ में फेमस हूँ।
हाँ, हाँ।
मैं क्या करती हूँ, ये मग पड़ा है, इसमें हॉट कॉफ़ी है, तो मैंने पी लिया, मुझे नहीं अच्छा लग रहा, तो मेरा छोटा भाई है, मैं उसको फ्रिज में रख देती थी।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तेरे लिए कहाँ था तू पूरा दिन, मैं यहाँ था, तेरे लिए कोल्ड कॉफ़ी बनाई थी, ले ये पी इसे। <laughs> तो एक बार मैंने क्या किया, मेरे भाई का बर्थडे था तो मैं केक लेकर आई थी ऑफिस में कि सबको खिलाऊंगी, मेरे जो कलीग है, मैं अच्छे मन से लेकर आई थी कि उनको मैं खिलाऊंगी।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ।
फ्राइडे को ऑफिस था, हम भूल गए खाना, वो अ, मीठा खाना, अपना केक खाना भूल गए।
हाँ, हाँ।
तो फ्रिज बंद रहा सैटरडे और संडे। मंडे को मेरे को याद आया, संडे को याद आया कि अरे वो पता नहीं कैसा हो गया होगा। फिर वो फ्रिज था तो फ्रिज में ना वो वैसा का वैसा ही था केक।
अच्छा।
तो मैंने बोला you know तू जा फ्रिज देख कर आ उसमें क्या है। तो उन्होंने ना ऊपर चॉकलेट चखी और मैंने ना नीचे का केक चखा, तो वो खट्टा हो गया था।
हाँ, हाँ।
तो मैंने कहा कैसा लग रहा है, बोला ठीक है ये तो। मैंने कहा ठीक है यार। तो ऑफिस में हमारे माइक्रोवेव था, मैंने कहा इसको गर्म करके चोको लावा बना तो मैंने उनको बहुत ज्यादा गर्म कर लिया। तो उन्होंने गर्म किया, तो तू क्यों नहीं खा रही? यार मैं तो दो दिन से खा ही रही थी ना, तुम लोग।
अच्छा खाया लोगों ने? ओ भाई! कौन-सा ऑफिस था पता कर लेना तुमने किसको चॉकलेट खिलाया इसने?
तो मैंने कहा कि अच्छा ठीक है ऐसा। तो अच्छा फिर आफ्टर शंकर महादेवन, अब पीआर का क्या होता है ना, आपकी लाइफ ना कभी भी सॉर्ट नहीं होती है कि अच्छा इतना काम हो गया अभी, अब होता है कि नेक्स्ट मंथ की आज तेईस तारीख है, चौबीस तारीख है, नेक्स्ट मंथ क्या करना है, क्या प्लान आउट करना है, न- मतलब नेक्स्ट मंथ दोबारा जीरो से स्टार्ट करना है, फिर से coverage, collaboration with actors, influencers और other artist.
हुँ, हुँ। There is no there is no off day right in your job? ऐसा नहीं कि छुट्टी वाला टाइप छुट्टी ही है हमेशा और रोज काम है।
हाँ, मतलब हाँ, ऐसा ही है, ऐसा ही है, ठीक है कि कभी-कभी मंडे को मुझे ऐसा लगता है कि संडे है और संडे को लगता है कि you know
हाँ, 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 हाँ। हाँ, हाँ।
हाँ, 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 हाँ।
ट्यूसडे या मंडे ही है, मुझे काम हो रहा है।
लगातार मतलब एक ऐसी ये इंडस्ट्री ही ऐसी है जिसमें आपने डिसाइड किया जाने का, वो इंडस्ट्री ही ऐसी है और यही रीज़न है जो ये एक-एक चीज़ का ध्यान रखते हो ना कि ये लाइन आ गई है, ये करके ऐसी दिखेगी।
हाँ, ऐसी है। हाँ। हाँ, हाँ।
इसी वजह से शायद जब एक्टर्स पहली बार इंडस्ट्री में आते हैं तो बिकॉज़ यू नो इस इतना ज़्यादा केयरफुल पता है कहाँ रहते हैं?
हुँ। हुँ, हुँ।
जब रॉकेट लॉन्च होता है।
हाँ, हाँ। एक-एक चीज़ होती है।
Because they have to be careful about इसीलिए एक्टर्स जब आता है उसको बोलते हैं ये लॉन्च हो रहा है।
हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, आपको पता है जो आउटफिट है अगर उस पे काफ़ी बार हुआ है कि मैंने गंदे कपड़े भी पहनाए हैं और रिपीट कपड़े भी पहनाए हैं। और मैंने बहुत ही इंस्टेंट सी स्टोरी बनाकर, प्रूफ़ फेक दिखाकर मैंने बोला कि अरे ये वो रिपीट कपड़ा नहीं है, ये कुछ और है।
ओ हो हो हो!
और गंदे कपड़े को मैंने कहा अब आपको आर्टिस्ट है, आपको धो के पहना दो उसको <laughs> पैसे बच जाएँगे। तो बेचारी रात को धो के मुझे वीडियो कॉल पे भेज रही है कि सोनी फटा नहीं है। मैंने कहा ठीक है। <laughs> यूज़ करवा दो।
ये ये अगर तुम बोलोगे तो हम काट देंगे हाँ इसको।
हाँ, हो सकता है। अ, वैसे आजकल तो मतलब ये होता ही है उम, अ, काफ़ी सारे स्टाइलिस्ट हैं, मैं उनको खुद ही बोल ये रिपीट है।
हुँ।
नहीं, नहीं ठीक है दे दो हमारे आर्टिस्ट को चलेगा। तो कुछ-कुछ ऐसे भी स्टाइलिस्ट होते हैं, बट कुछ-कुछ होते हैं जो पहले ही बोल देते हैं।
हाँ, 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 हाँ। Who who is the biggest uh, actor or politician or anybody you worked with so far according to you कि मेरे लिए बिगेस्ट था ये?
अच्छा।
जहाँ पे तो आपकी बातचीत भी हुई, यू नो रेगुलर कॉन्टैक्ट हुआ।
अच्छा एक्टर से मेरी कभी बातचीत नहीं हुई।
अच्छा, मेल मेल एक्टर से।
एक्टर से मेरी कभी मेल एक्टर अ, एक्टर से मेरी मैं एक अ, एक काफ़ी बड़ा ब्रांड है, उसके लिए मैं पहले काम करती थी।
अच्छा।
मुझे और ना वो अब इतना बड़ा ब्रांड हो चुका है, उसका फेस कार्तिक आर्यन एंड रश्मिका मंदाना है उसके, तो उस ब्रांड को पहले कोई जानता ही नहीं था।
अच्छा, अच्छा। हुँ, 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 हुँ।
तो मैं उसको उनको बोलती थी अरे ये अ, वो इंस्टाग्राम पे थे बट ज़्यादा लोगों को पता नहीं था। तो जब मैं गिफ्टिंग करती थी तो बड़ी प्रॉब्लम होती थी मुझे। बट फिर मैंने उनका 6-8 महीना काम किया और ऐसा एक भी एक्टर नहीं था जिन्होंने उनका गिफ्ट नहीं लिया हो या स्टोरी नहीं डाली हो करके, ऐसा।
हुँ, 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 हुँ। अच्छा, अच्छा।
अच्छा, तो मैंने एक्टर्स से कब बात करती हूँ, जब मुझे उनको कोई गिफ्ट देना होता है। क्योंकि ना मतलब मुझे ऐसे मुझे ना एक तो ट्रस्ट इश्यूज़ होते हैं, दूसरी चीज़ ये कि ना इस इंडस्ट्री में ना आप मेरे साथ बैठ के खाना खा रहे हो ना, पता नहीं मैं शायद से उठ के आप अभी आपके साथ ही खाना खाया, मैं उठ के आप ही के बारे में बेइज़्ज़ती करने लग जाऊँ।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो यहाँ पर ना किसी का वो ट्रस्ट नहीं होता है, ठीक है?
हाँ, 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 हाँ।
आपने काम जब तक नहीं है, आप मतलब वो हो, आप आपके पास अच्छे डिज़ाइनर्स है, ब्रांड है और आप जब तक काम आ रहे हैं, जब तक वो आपके साथ रहते हैं, अदरवाइज़ कभी-कभी ये होता है काम करते-करते भी झूठ बोलते हैं।
हाँ। मुझे तो मुझे तो कई बार अ, इस इंड, आपकी इंडस्ट्री को देख के मेरे मन में फीलिंग आती है कि हाइनास को देखा है आपने जो लकड़बग्घे होते हैं जो सेरेंगेटी और मसाई मारा में, वो हाइनास किसी के नहीं होते।
हाँ। हाँ। हाँ, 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 हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हुँ।
मुझे ऐसा लगता है कि हाइनास हैं सारे के सारे। None of them are lions और चीताज और even cows, all of them are hyenas, they are ready to eat each other.
हाँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। हाँ, एग्ज़ैक्टली ऐसा ही ऐसा ही होता है।
हाँ। हाँ, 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 हाँ।
ऐसा ही होता है। इवन मैंने ना एक और चीज़ जैसे हम कहते हैं ना अ, मतलब करते हैं दिल्ली वर्सेस बॉम्बे, तो मेरी एक अ, फ्रेंड है अ, वो हाँ, मैगज़ीन की एडिटर है।
अच्छा ये भी होता है, दिल्ली वर्सेस बॉम्बे। अच्छा।
तो वो एक बा तो हम लोग ना बहुत गॉसिप हमारे इंस्टाग्राम पे ना सिर्फ़ व्हाट्सएप पे हमारे बस एक्टर्स और इन सब के नंबर यू नो एक्सचेंज हो रहे हैं कि मेरे पास ये तू ले ले, तेरे पास ये मेरे को दे दे और कुछ गॉसिप है या कुछ है तो हम लोग ना इंस्टाग्राम पे तो आप हमारी चैट ओपन करोगे तो सिर्फ वॉइस नोट में या कुछ टेक्स्ट पे हम लोग ना एक दूसरे को कुछ कुछ बता रहे हैं, आज ऐसा हुआ, आज वैसा हुआ।
हम्म। What is that gossip which you started like आप आप पर्सनली बात कर रहे हो कि तुझे मुझे नहीं लग- मुझे ये लग रहा है तुझे क्या लग रहा है? और बाद में पता चला दस दिन बाद अरे बाबा यही हो गया। ऐसा हुआ है कि like you started you started talking to your friend कि यार मुझे ना इससे मेरी बात हुई ये ऐसी लग रही है मुझे और इसका ऐसा लग रहा है मुझे।
हाँ।
और अचानक से आपने दस दिन देखा अरे ये तो सच था।
मतलब देखो मुझे तो ऐसा लगता है यहाँ पे स्टाइलिस्ट, एक्टर्स जितने भी हैं
<laughs> एक कोल्ड ड्रिंक देना पंकज अब ज़रूरत है पड़ रही है मुझे।
उन सबको ना आप उन सब पे ट्रस्ट ही नहीं कर सकते। आप बस तब तक उन उनसे दोस्ती करो जब तक वो आपके साथ लॉयल है और अगर आपको लगता है कि थोड़ा झोल-झाल करते हैं तो आप उन पे यू नो थोड़ी एक्स्ट्रा निगरानी रखो। तो वो मैं कैसे रखती हूँ, क्योंकि मेरे साथ ये है कि मुझे ब्रांड ने पैसे दिए हैं, मुझे मुझे इस एजेंसी ने पैसे दिए तो मैं इनकी लॉयल हूँ, मुझे बेस्ट काम करके देना है इनके लिए।
Just one she's she'll not take हाँ कौन हम्म। हाँ हम्म हम्म।
तो मैं ये करती हूँ कि मैंने एक दूसरा अकाउंट बना रखा है एक, तो मैं ना वहाँ से सारे एक्टर्स को फॉलो करती हूँ, स्टाइलिस्ट को।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
वो बोलते हैं कि सोनी कल मेरा ट्रायल है।
Which is an unknown account nobody knows about that account.
किसी को नहीं पता, किसी को नहीं पता, प्राइवेट।
हाँ।
और मैं कभी-कभी मतलब जैसे लगता है कि कोई अगर देखने वाला देखे तो उनको लगे कि रियल भी है, तो मैंने उसे पोस्ट वगैरह भी डाली हुई है ऐसे, कुछ भी ऐसे रैंडमली हाथ की फ़ोटो डाली हुई ये करे।
<laughs> एक बात बताऊँ I'm enjoying talking to you. <laughs> Continue.
वैसे अच्छा मैं एक और कड़वा सच बताती हूँ आपको।
Go ahead, go ahead, go ahead.
मेरी मतलब मेरी ना ऐसे स्टोरी सुन के या मतलब हमारी लाइफ ऐसी है, whether it's journalist, actor, stylist, सबको ना उनकी कहानी सुन के ना सामने वाले को मज़ा ही आता है कि यार ये तो क्या बात कर रहे हो इसके साथ, अरे वाह। फिर बाद में हमें पता है कि अच्छा इस रूम से निकलने के बाद हम हमारे पास कितना पेन है। अच्छा
But the only people you trust is your client because they are trustworthy.
हाँ, मतलब देखो मुझे ऐसा लगता है कि अगर कोई मुझे पैसे दे रहा है, ठीक है, तो मुझे एक तो उनको काम बेस्ट देना है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
सेकंड चीज़ ये कि अगर मैं उनको काम, और मेरे साथ ना ये नहीं होता कि नो एक महीना काम किया, दो महीना काम किया, फिर काम नहीं हो रहा। मुझे ये कि अच्छा मेरे पास आया है ना तो वो ना सिर्फ अपने रीज़न से जाए, या तो वो मुझे अफोर्ड नहीं कर सकता आगे जाके, या उनकी डिज़ाइन में कुछ है इसलिए।
हाँ हाँ हाँ।
बट ना मेरे साथ ऐसा हुआ कि कोई भी क्लाइंट ना मेरे काम की वजह से नहीं गया कि नो आपका काम मुझे अच्छा नहीं लग रहा है इसलिए मैं जा रहा हूँ, ऐसा हुआ ही नहीं है मेरे साथ आज तक।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो
या फिर ऐसे लोग हैं जो बताते नहीं है कि यार काम अच्छा नहीं लगा बोलते नहीं नहीं मैं अफोर्ड नहीं कर पा रही हूँ।
क्या? नहीं, नहीं, जब वो कर पाते हैं तो मुझे कितनी बार हुआ, 1-2 बार डिज़ाइनर्स ने मेरे मतलब बोले कि ना सोनी अभी काम बंद कर देते हैं और हम करेंगे, तो मुझे लगा पता नहीं क्या हो गया, तो बजट नहीं है ये वो, तो मैंने कहा अब एक बार कोई चला जाता है ना तो मुझे मैं बिल्कुल उम्मीद नहीं रखती कि वो वापस आएगा, ठीक है।
<laughs> हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
बट फिर मेरे पास 4-5 ऐसे डिज़ाइनर्स हैं जो कोविड के बाद दोबारा आए कि हमें आप ही से काम करवाना है, वो करवाना है, क्योंकि ना मैं उनके लिए 24/7 अवेलेबल हूँ।
हम्म हम्म। नहीं नहीं otherwise also I agree with you because you know you are you are one person जो कैसे बताऊँ, जो ना कम से कम हमारे साथ द बिज़नेसमैन जो लोग आपको काम देते हैं, उनके साथ आप बहुत ऑनेस्ट रहते हो।
आपको हाँ, कि हाँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, मेरा मेरा यही पॉलिसी है कि मैं किसी के भी साथ काम कर रही हूँ, मैं उसके साथ ऑनेस्ट हूँ, ठीक है?
हाँ। हाँ, हाँ। हुँ, हुँ। हाँ, हाँ।
आप मतलब चाहे आपका बुरा फीडबैक आ रहा है, मैं आपको बता दूँगी ना इस रीज़न से आ रहा है, मैंने ट्राई किया, ये हुआ।
हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
इवन विद स्टाइलिस्ट, अब स्टाइलिस्ट को ना इत, अ, मतलब स्टाइलिस्ट को पता है कि ना सोनी को हुँ।
मैं एक बार दर्शकों के लिए बताइए स्टाइलिस्ट होता क्या है?
अच्छा, स्टाइलिस्ट वो होते हैं जो भी कोई इन्फ्लुएंसर है या आर्टिस्ट है, एक्टर, सिंगर, प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, कोई भी, तो जो वो कपड़े पहनते हैं, जो फॉर एग्जांपल वो किसी शादी में जा रहे हैं, अच्छा स्टाइल एक्टर ना हर इवेंट के लिए कपड़े सोर्स करते हैं, उनकी शादी, उनका बर्थडे, उनका वेकेशन, वो अपने घर से हम्म।
जो फ़ोटो खींचेगी, वो सोर्स करते हैं उसको हमेशा।
हाँ, मतलब वही हर इवेंट में, मतलब एक्टर कहीं भी जा रहा है, अ, बांद्रा से बोरीवली जा रहा है, उसको कपड़े चाहिए, ठीक है, तो हम उसको कपड़े सोर्स करेंगे, ज्वेलरी, इयररिंग।
हाँ, हाँ। हुँ, हुँ, हुँ। तो ये लोग खुद अपने कपड़े नहीं खरीदते?
इनको ना अलग-अलग कपड़े पहनने हैं, रोज़-रोज़ रिपीट नहीं करने हैं, ठीक है?
अच्छा, अच्छा।
तो इट्स बेटर कि ये लोग सोर्स ही करें।
हुँ।
इन्होंने एक बार पहना, इंस्टाग्राम पे टैग किया और रिटर्न कर दिए कपड़े।
हुँ। अच्छा।
इसमें जैसे हम जैसे जो पीआर होते हैं वो पैसे कमा लेते हैं, उनका काम होता है। फिर जो ब्रांड है उनके फेस पे अ, मतलब उनके पेज पे बड़े-बड़े फेसेस आ जाते हैं कि अच्छा इनके साथ काम किया, उसके साथ काम, और फिर अब आपको पता है डिजिटल दुनिया है सब कुछ, तो लोग इन्फ्लुएंस होते हैं।
हुँ, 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 हुँ।
इस एक्टर ने ये पहना, अच्छा इस एक्टर ने या इस इन्फ्लुएंसर ने इस मेकअप ब्रांड की बात करी है।
Do you get इन्फ्लुएंस्ड? आप इन्फ्लुएंस होते हो?
नहीं, नहीं, मैं मैं तो खुद करती हूँ ना इसके पीछे, तो मैं तो कभी इन्फ्लुएंस नहीं।
नहीं, आपको कभी नहीं हुआ कि यार ये बहुत अच्छा लग रहा है ऐसा?
नहीं, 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 मैं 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 कभी नहीं होती।
सच्चाई को पता है मुझे।
हाँ, मुझे तो पता है, मेरी एक फ्रेंड है।
मतलब वो वो बंदी हो जो जो बढ़िया रेस्टोरेंट के किचन में काम करती हो। मेरे को पता है क्या अच्छा है क्या खराब है।
हाँ, हाँ। हाँ, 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 मुझे मुझे मत बताओ, मुझे मत बताओ।
<laughs> मुझे रेस्टोरेंट वाले मतलब ये बहुत अच्छा ये टेस्टी ट्राई कर।
हाँ, हाँ।
मेरे को पता है वो कैसे बना है।
हाँ, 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 ऐसा ही ऐसा ही होता है।
<laughs>
एक बार वैसे एक रेस्टोरेंट का मैं पीआर हैंडल करती थी।
वो भी है। गो अहेड।
एक जर्नलिस्ट है, ठीक है, उसको कोई नहीं जा उसको आज तक किसी भी जर्नलिस्ट, किसी भी पीआर ने उसकी शक्ल नहीं देखी, वो दिखती कैसी है, उसका नंबर क्या है, उसकी सिर्फ ईमेल आईडी है हमारे पास।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। अच्छा।
उसको आप ईमेल करो and she is very active on her email.
हाँ, हाँ।
आप उसको आर्टिकल भेजो, पूछो कि मेरा ये ब्रांड है, मुझे ये स्टोरी, she will revert, ठीक है, मैक्स दो दिन में या कभी-कभी तो एक डेढ़ घंटे में कर देती है।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
और मैं उससे कॉल पे कैसे बात करती, मैं लैंडलाइन पे कॉल करती थी, लैंडलाइन पे बोलती थी कि ना मुझे इस जर्नलिस्ट से बात करनी है, इस डिपार्टमेंट की, फीचर डिपार्टमेंट की है, उसकी है, उसकी। तो फिर
तो किसी बड़ी एजेंसी के लिए काम करती थी वो?
हाँ, बड़ी यहाँ यहीं पे उनका ऑफिस है नोएडा में।
अच्छा, अच्छा।
तो मैं उनसे बात करती थी कि मेरा ये मेरा और ना मैं फिर वो इतना ज़्यादा वो मेरा नाम वो मेरा नाम जानती थी कि अच्छा you know सोनी है, ये है, इसके पास ये ब्रांड है, वो ब्रांड है।
हुँ, हुँ।
तो मेरी जो बॉस थी उसने बोला कि ना इसको बुलाओ, ये बड़ी पब्लिकेशन में काम करती है, इसको बुलाओ फूड रिव्यू के लिए। तो हमारा अ, मैं एक ब्रांड हैंडल करती थी, कैफ़े था सीपी में।
तो बोला कि ना फूड रिव्यू के लिए बुलाओ इन्हें। तो हमें ना पूरा उसको लिख कर दिया कि आप स्टार्टर में 2 चीज़ें ले सकते हो, मेन कोर्स में ये, डेज़र्ट में ये, आपको ड्रिंक्स लेनी है तो आपको मॉकटेल में क्या मिलेगा या कॉकटेल में क्या मिलेगा, इतना ही ले सकते हो, पैक नहीं करवा सकते, ये चीज़ें, ठीक है।
हम्म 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 हम्म।
And in return they do food review for us newspaper में या वेबसाइट पे। तो अब मेरे को था आज तो मुझे इसका नंबर मिल ही जाएगा, क्योंकि कोऑर्डिनेशन होती है, आप वेन्यू पे पहुंचोगे, वहाँ पहुंचोगे, आप कैफ़े पहुँचे हो, आपसे अ, आप मुझे बताओगे कि ना मैं यहाँ पहुँच गया हूँ या पहुँच गई हूँ, आप मुझे बताओ किससे बात करनी है, क्या करना है।
हम्म। हम्म।
ऑल्दो स्टाफ को पता है कि आने वाले हैं आज इतने टाइम पे, तो वो तो अलर्ट है।
हम्म हम्म। The the restaurant is in CP, right? हाँ, ठीक, हाँ।
हाँ, सीपी में है। तो अ, मैंने कहा आज तो मुझे नंबर मिल जाए और अब मैं ये नंबर किसी को नहीं दूंगी। और पीआर में काफ़ी बार ये भी होता है कि आपकी किसी जर्नलिस्ट से बन रही है, ये तो स्टोरी कर ही देगा मेरी, ठीक है। और कुछ-कुछ जर्नलिस्ट होते हैं जो आपको रात को 11 बजे भी एंटरटेन कर लेते हैं और मुझे पता है कि यार इस जर्नलिस्ट से ना मेरी बनती है, तो मैं कभी-कभी ना उनको ऐसे लिख देती, यार प्लीज़ मेरी स्टोरी कर दो, मेरे ना एक डिलीवरेबल पेंडिंग है, प्लीज़ कर दो स्टोरी मेरी।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
तो कर देते हैं। रात को 11 बजे आप उनको मेल करो, नेक्स्ट डे आपकी न्यूज़पेपर में स्टोरी आ रही होती है।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो मैंने कहा आज नंबर मिलेगा इनका, मैं किसी को नहीं दूंगी, सब मुझसे जलते हैं, मैं किसी को नंबर नहीं दूंगी और बोलूंगी कि मैं मेल पे ही कोऑर्डिनेट करती हूँ।
हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ।
और सच में उसने मेल पे ही कोऑर्डिनेट किया। मैंने कहा आप कैसे, मैंने ना उसको लिखा, मैंने कहा आप you know if you want to share your number you can, you know it's better for easy communication, smooth communication.
हाँ, हाँ, हाँ।
तो बोला नहीं नहीं, will you know will communicate on email only. तो मैंने कहा ये मतलब मैंने कहा ये वहाँ इवेंट पे पहुँच के, वेन्यू पे पहुँच के ये मुझे वहाँ से मेल करेगी कि मैं यहाँ पहुँच गई हूँ, ठीक है।
हाँ, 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 हाँ।
तो मैंने कहा अच्छा ठीक है। तो फिर वो मेल ही कर रही है मुझे।
अच्छा, वहाँ पहुँच के मेल किया उसने।
हाँ, मैं पहुँच गई हूँ। <laughs> मैंने कहा आपने क्या पहना है <laughs> मुझे बताओ। मैंने फिर कैफ़े में मैनेजर को कॉल किया, मैंने कहा बाहर
Thank God you're not a boy. Because asking that question to a girl is the toughest question.
है ना?
क्या पहना है भाई? So, what are you wearing?
हाँ, अच्छा काफ़ी लोगों को ना ये भी लगता है कि मैं कितने चीप क्वेश्चन पूछती हूँ कि what is your measurement. But ये बहुत ही बेसिक्स है भाई, अगर मैं ये नहीं पूछूंगी मेरे डिज़ाइनर का कोरियर का पैसा लग जाएगा और मेरे को भी है कि मैं ये एक्टर और इन्फ्लुएंसर करूँ, अगर वो मेजरमेंट अच्छी नहीं आई तो वो आउटफिट रिटर्न हो जाएगा, वो यूज़ नहीं होगा, तो मुझे वो चाहिए होता है।
ऑब्वियस सी बात है। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ। हम्म, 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 हम्म। हाँ, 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 हाँ। हाँ, हाँ।
तो मैंने फिर उनको बोला, आपने तो बोला ये पहना है ऐसा ऐसा, तो फिर मैंने मैनेजर को बोला बाहर आप प्लीज़ उनको रिसीव करने जाओ और ये चीज़ें करो। फिर मैंने कहा प्लीज़, फिर ना फिर मैंने सिर्फ मैनेजर को बताया कि आप ना ये अच्छे से उनको होस्ट करना है ऐसा ऐसा। फिर उनका ना खाना बच गया था, उन्होंने सारी चीज़ें ऑर्डर करी, ये भी स्टार्टर्स में भी सब चीज़ें, और एक दो चीज़ें एक्स्ट्रा।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
मैंने कहा बड़े जर्नलिस्ट है, एक दो चीज़ें एक्स्ट्रा मांगे तो थोड़ा ही बना कर देना।
हाँ। एजेंसी का नाम बता सकती है?
हम्म?
जर्नलिस्ट का एजेंसी का नाम बता सकती स्टेट्समैन, अच्छा, गुड एजेंसी, हाँ।
हाँ, स्टेट्समैन। हाँ, तो मैंने उनको बोला कि अगर कुछ एक्स्ट्रा माँगे, कुछ दे तो थोड़ा-थोड़ा ही देना क्योंकि अकेली आई हैं खाने के लिए, तो सब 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 थोड़ा-थोड़ा ट्राई करेंगी।
ऑब्वियसली हाँ, हाँ।
तो बोला ठीक है, फिर भी ना उनका बच गया था।
हाँ, हाँ।
तो उन्होंने ना फिर मैनेजर से कॉल करवाया मुझे कि सोनी खाना ना बच गया है, तो ये मैं पैक करवा के लेके जा सकती हूँ?
हाँ, हाँ।
तो मैंने मैंने कहा ये तो होता नहीं। मैंने कहा अच्छा हाँ, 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 खाना अच्छा लगा।
पर पर रेस्टोरेंट उनको अच्छा लगा इसका मतलब, उनको खाना पसंद है। हाँ, हाँ।
वो काफ़ी अच्छा रेस्टोरेंट था, वो बहुत लोग जाते हैं वहाँ पे।
हाँ, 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 हाँ। हुँ, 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 हुँ।
तो अ, मुझे पता था, कभी-कभी ना मुझे पता है कि इसका आंसर क्या देना है, पर मैं इंस्टेंट नहीं देती हूँ।
हुँ, हुँ।
मैं बोलती हूँ कि ठीक है मैं ब्रांड से बात करके आपको 15 मिनट में बताती हूँ।
हुँ, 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 हुँ।
मैं 15 मिनट होने का वेट करती हूँ और मेरे को पता है क्या बोलना है और मैं उसको बोलती हूँ कि यार ये हो रहा है, ऐसा नहीं कर सकते।
हाँ, हाँ, हाँ। <laughs> अच्छा, अच्छा।
तो मैंने उनको बोला सॉरी हमारे यहाँ ना पैकिंग का सिस्टम नहीं है, तो we don't have you know plastic का बैग और ये डब्बा वगैरह हमारे पास है नहीं, बॉक्स।
हुँ, हुँ। तो उसने बोला टिफ़िन लाई हूँ मैं।
नहीं, नहीं शुक्र है उसने नहीं बोला वरना मेरे पास कुछ ऑप्शन ही नहीं बचता कि मैं इसके आगे क्या झूठ बोल स
मैं टिफ़िन लेके आई हूँ, डोंट वरी। नहीं मैं रुमाल लाई हूँ।
<laughs>
रुमाल में बाँध लूँगी, डोंट वरी।
तो मैं तो बहुत ही वो और फिर ना उस उसने जो स्टोरी करी मेरी, और मेरे मे मेरे क्लाइंट ने मेरी पूरी 1 महीना तारीफ़ करी है और मुझे पता ही है ना जो हवा है ना मेरी तारीफ़ की ये 1 हफ्ते के लिए ही है।
अच्छा। अच्छा। हाँ, हाँ। नहीं, नहीं ये तो योर आप लोगों का काम मुझे ऐसा लगता है रोज़ कुआँ खोदो, रोज़ पानी पियो।
हाँ, ऐसा ही है। ऐसा ही है।
But but let me tell you something okay I have a lot of respect for people जैसे बताता हूँ people who work on oil rig जो ऑयल वाला नहीं निकालते हैं या वो लोग जो सड़क बनाते हैं ठीक है lot of respect but I also have lot of respect for your work <laughs> क्योंकि सिमिलर वर्क है ये।
हाँ। हुँ। हुँ, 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 हुँ। हाँ, हाँ, they do मतलब hmm. ये अ, ये सब आप बोल रहे हो।
<laughs> अरे मैं सच बता रहा हूँ I have lot of respect for your work because ऐसा ही काम है।
हाँ।
अरे बाप रे do you understand the stress like guy like me I am like नहीं पहनना मत पहन रख फोन अभी।
हाँ, मुझे तो रिक्वेस्ट करना है कि प्लीज़ पहन लो।
<laughs>
अच्छा आपको नहीं पहनना तो ठीक है मैं 1 हफ्ता और वेट कर लूँगी, आप अपने पास रख लो, किसी और इवेंट में पहन लेना। तो मैं स्टाइलिस्ट को बोलती प्लीज़ यार करवा दो, मेरी स्टाइलिस्ट मेरी मतलब मेरी डिज़ाइनर जो है मेरी जान खा जाएगी ये वो।
हाँ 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 हम्म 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 हम्म
और मेरे मतलब मेरे डिज़ाइनर्स ऐसे हैं कि मुझे उनको पता है कि मैं क्या काम करती हूँ या क्या देती हूँ, तो अगर उनका रिटर्न भी आता है तो वो कहते हैं कि अच्छा चलो ठीक है ये तो होता ही है।
हम्म हम्म
क्योंकि काफ़ी मैं अगर महीने में 8 एक्टर करवा रही हूँ तो मुझे 15 अपॉर्चुनिटी भेजनी है एक्टर्स की, उसमें से चीज़ें होती हैं।
that's true that's true हम्म
तो उनको पता है कि अच्छा ठीक है हो ही जाएगा।
आपको एक बात और पता है ये एक्ट्रेस जो होती है ना इतनी चेपू होती हैं the moment they realize that you have money वो ऐसे चिपकती है ना because I I went to कौन सा अवार्ड था जो हम लेने गए थे कुछ तो अवार्ड लेने गए थे ना बॉम्बे गया था हाँ I the moment they realize that you know you you have money अरे बाप रे आपको ना उनको ऐसा इग्नोर करना पड़ता है बहन हो गया।
हाँ। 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 अभी रिसेंटली आप बॉम्बे जो गए थे। हाँ, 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 हाँ। hmm. हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, मैं मैं तो पहले ना बहुत ही ऐसे अपने ला ला लैंड में रहती थी कि एक्टर्स का नंबर है, ये है हाँ, हाँ।
हाँ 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 मैं वो भी वो, वो तो तुमने रह गया अभी अभी तो बताया नहीं तुमने कि मैं इतना पसंद करती थी रियलिटी जब सामने आई तो क्या हुआ?
हाँ, अ, तो मैं जैसे ना Actors के साथ।
What was the first incident? हाँ किसी के भी साथ जो तुम्हें बहुत पसंद था और लेकिन तुम्हें लगा oh my God what's wrong with this person.
अच्छा कि बुरा? हाँ। हाँ, एक एक्टर है।
पहला पहला क्या हुआ?
हाँ, हाँ, मैं पहला ही बता रही हूँ।
हाँ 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 हाँ।
नाम नहीं बताओगी चलेगा, बता दोगी तो भी चलेगा, तुम्हारी मर्ज़ी।
अ, जत अच्छा चलो ठीक है। नहीं नेटफ्लिक्स पे ना एक वेब सीरीज़ है सैफ अली खान और नवाजुद्दीन सिद्दीकी की।
तांडव?
नहीं, नहीं।
नहीं, सेक्रेड गेम्स।
यस।
अच्छा।
तो उसमें एक बहुत ही क्रिंज कैरेक्टर वाला एक एक्टर है।
अच्छा।
बहुत पसंद है मुझे। और मतलब वो और उसके उसके डायलॉग्स ही उसमें इतने अच्छे थे।
Part two, part one?
दोनों में ही है वो।
Shit, part one और पार्ट टू में भी है।
ठीक है, और लड़का है वो अ, वो नहीं है अ, फीमेल नहीं है, मेल है।
अच्छा।
तो मुझे बहुत ही प और कभी-कभी तो मुझे लगता है यार ये एक्टर तो बहुत अच्छा है, मैं भी करूँगी मतलब मुझे you know I want to work with him करना है मुझे, ब्रांड के लिए भी अच्छा है, मेरे को भी करना है।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। तो नवाज और सैफ तो नहीं है?
हाँ, वो नहीं है।
वो नहीं है, ओके। मैं दिमाग चल रहा है अभी, हाँ।
कोई और है, ठीक है?
हाँ, मैं दिमाग चले जा रहा है अभी भी।
और अभी उसने रिसेंटली रणवीर अ, रणवीर सिंह की मूवी 83 में भी काम किया है।
ये मैंने नहीं देखी 83।
अब इससे ज़्यादा हिंट नहीं दे सकती मैं।
83 में देखियो कौन है बे?
तो मैं मतलब इतनी एक्साइटेड मैंने स्टाइलिस्ट को बोला प्लीज़ आप ये <clears throat> मेरे ब्रांड का शूज़ जो है वो ले लो।
रणवीर की मूवी 83 में देखियो कितने एक्टर्स हैं।
मैं आपको वो शूज़ गिफ्ट कर दूँगी पर प्लीज़ उसको पहनाओ क्योंकि मुझको भी करना था और ब्रांड को भी करना था, ठीक है?
हाँ। हाँ, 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 हाँ।
और पर मुझको ज़्यादा था और मेरे लिए अभी भी है कि अ, एक होता है ना कि बहुत टाइम से काम कर रहे हो तो बोर अच्छा ये रो, रोज़ की चीज़ें नहीं, मैं ना रोज़ सुबह उसी एक्साइटमेंट से उठती हूँ और रोज़ हर एक एक्टर को चाहे मैं उसको 10 बार काम किया चार मेरी वही सेम एक्साइटमेंट रहती है कि मुझे इसके साथ काम करना है।
हाँ। हम्म। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। टच वुड यार, टच वुड यार, नजर ना लगे।
हाँ, हाँ, वो चीज़ कि ये नहीं कि यार हो रहा है, बोर हो रहा है, ये वो, नहीं, नहीं, मेरी रोज़ की वही एक्साइटमेंट रहती है कि यार इसके साथ काम, अच्छा ये हो रहा है, वो हो रहा है ऐसा।
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
तो मैंने उसको शूज़ दिए और सब बात हो गई। उसने बोला हाँ मैं एक शूज़ ले लूँगी और दो शूज़ रिटर्न कर दूँगी पर मैं तीनों स्टाइलिस्ट फीमेल थी, एक्टर मेल, उसने 83 मूवी में भी काम किया है, ठीक है?
अच्छा फीमेल है वो, मेल नहीं? अच्छा, अच्छा मेल था, हाँ। हाँ ठीक है, अब तो ढूंढ लेंगे हम। हाँ।
तो अब बट ठीक है, अब मैं मेरा दूसरा अकाउंट है, मैं देख रही हूँ कि हो रहा है कि नहीं हो रहा शूट, देखूँ तो मैं देख रही हूँ अच्छा एक्टर ने डाला है, मैं स्क्रीनशॉट भी रख रही हूँ क्लाइंट को दिखाने के लिए, देखो शूट हो रहा है, हफ्ते भर में क्रेडिट मिल जाएगा, पिक्चर्स मिलेगी।
हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ। हाँ, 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 हाँ। हाँ, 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 हाँ। हाँ, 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 हाँ।
हुआ।
हाँ।
और फिर स्टाइलिस्ट ने मुझे ना एक हफ्ते तक अटका के रखा, रिवर्ट नहीं कर रही है, कुछ नहीं कर रही है।
हाँ, हाँ।
और मेरे भी ना मतलब अलग अलग फ़ोन से।
एक सेकंड, दर्शकों को बताने के लिए कि एक एक्टर है, फिर उसको जो कपड़े या शूज पहनाती है जो लेडी है वो स्टाइलिश है।
वो स्टाइलिस्ट है, जो ब्रांड कोई और है और उन दोनों के बीच में हम जैसे जो पीआर होते हैं वो मीडिएटर है।
हाँ, और ब्रांड कोई और है। हाँ, हाँ। हाँ। मीडिएटर्स हैं।
हाँ, स्टाइलिस्ट एंड ब्रांड के बीच में हम मीडिएटर हैं।
हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ।
हम हम क्या हमारा स्टाइलिस्ट और जर्नलिस्ट और इन्फ्लुएंसर के साथ रिलेशन है एंड हम लोग ब्रांड का काम करते हैं उनके साथ एंड ब्रांड का रिलेशन नहीं होता, मतलब दे डोंट नो कि, कि हम मुझे को रोज ही पता है कि
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। Brand pays you for sure but not necessarily pays them as well. हाँ, हाँ।
हाँ, हाँ, मतलब they they pay me for my work but जो वो कर रहे हैं हर एक्टर को नहीं देंगे।
For, for your work.
और फिर अगर आप उनको पे करोगे तो मे बी आप मुझको जितना पे कर रहे हो ना, वो उससे ट्रिपल आपको सिर्फ़ एक एक्टर को देना पड़े।
हाँ, हाँ। हाँ, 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 that's true, that's true.
तो हम लोग वो काम करते हैं।
हम्म, हम्म।
अ, सोर्सिंग एंड शूज़ पे शूज़ पे।
हाँ, फिर क्या हुआ? शूज़ पे आते हैं। मैं पब्लिक के लिए बता रहा था कि स्टाइलिश कौन है।
उसके बाद फिर मैं एक मैं रात को अ, मतलब 12-12 बजे फ़ोन कर रही हूँ, वेट कर रही हूँ कि मुझे बताए क्या है।
हाँ।
उसने ना 2 हफ़्ता लिया ये बोलने में कि ना वो टैग नहीं करेगा ब्रांड को।
अच्छा।
मैंने कहा अरे ये ऐसे कैसे मैं मैं चढ़ गई, ठीक है?
हाँ, हाँ।
और झूठ तो मुझे बर्दाश्त ही नहीं कि तुम पहले बोलते तो मैं अपने दिमाग को और स्पेशली मेरा छोड़ो एक्टर अ, जो मेरा ब्रांड है उसको बताती एक्टर नहीं करेगा टैग, सिर्फ पिक्चर एंड अभी भी काफ़ी सारे एक्टर्स हैं that they don't tag the brand, they post you know उस पर्टिकुलर आउटफिट या ब्रांड का कपड़ा, ज्वेलरी या शूज़ पहन के, but they don't tag their makeup artist, stylist और ब्रांड एंड ऑल।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। hmm, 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 हम्म।
सो हम्म।
पर अभी बता दो, इसके बाद मैं बताऊँगा टैग करना कितनी बड़ी बात है, उस पर बहुत इंपॉर्टेंट है।
हाँ, तो उसके बाद उसने नहीं किया।
हाँ।
मैं मैंने कहा नहीं मुझे करवा मैंने कहा मैं भी फिर लीचड़ मैं कहा जूते रिटर्न करो।
हम्म, हम्म, हम्म।
अर मुझे नहीं पता मैंने आपको एज़ अ यू नो वो दिया था कि चलो ठीक है आप कर रहे हो एंड I really want.
अच्छा, इनिशियली यू सेड कि keep the shoes, I don't care. हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ, हाँ, मैं ब्रांड को भी था कि यार अ, ब्रांड भी काफ़ी रिच ब्रांड था तो दे वर लाइक कि अ अ, एक बार एक्टर ने पहन लिया हाँ, रख लो हमें क्या ही करेंगे हम लेके उस यूज़ तो हुआ नहीं है मतलब यूज़ हो गया तो क्या ही करेंगे हम लेके।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, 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 हाँ।
तो बोला ठीक है। उस फिर मैं मतलब पीछे लग-लग के लग-लग के मतलब दिन में 3-3 बार अलग-अलग नंबर से कॉल करके मम्मी, भाई, पड़ोसी के नंबर से कॉल कर करके उसको बोल रही करना पड़ेगा, करना पड़ेगा।
हाँ, <laughs> जो उसकी स्टाइलिश थी। हाँ, हाँ।
हाँ, मैंने बहुत प्रेशर बनाया, फिर उसको लगा कि भाई और फिर मैंने उसको बोला ठीक है मेरे पास और भी ब्रांड्स हैं, आई विल मेक श्योर कि मैं ना उससे भी र सोर्स ना करूँ और मैं अपने और फ्रेंड्स को बताऊँगी पीआर फ्रेंड्स को कि आप ऐसा करते हो।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, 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 हाँ। अच्छा, धमकाने पे आ गए हम। हाँ।
हाँ, मैंने तो फिर फिर उसने टैग करवाया। फिर जब मुझे खुशी हुई ना, पर वो उतनी खुशी मेरे को बिल्कुल नहीं हुई क्योंकि मेरा इतना खून जला उसमें और जो मेरा एक वो था ना एक्टर का क्रश यार इसके क्या डायलॉग्स है उस वेब सीरीज़ में, क्या वो है और
हाँ, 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 हाँ। हाँ, अच्छा, अच्छा, मुझे ल- याद आ गया पंकज। पता है कौन? वो जो पुलिस वाला था, वो जो, जो पुलिस वाला नहीं था, जो, अ, द मुस्लिम पुलिस वाला, आई गेस।
नहीं, नहीं ऐसा भी नहीं है, वो भी नहीं है।
अच्छा, वो भी नहीं। अरे यार,
मतलब मैं मैं एक डायलॉग बोलूँगी ना शायद से आप फट से पहचान जाओगे, ऐसा है।
<laughs> कौन सा डायलॉग वो बता।
नहीं, मैं अब बाद में बताऊँगी आफ्टर दिस।
<laughs> अच्छा ठीक है, हाँ हाँ, ठीक, ठीक है।
उसके बाद फिर ये हुआ, फिर मुझे ऐसे मुझे बिल्कुल भी खुशी नहीं हुई।
हम्म। But this is see, but this is your, this is see, this is your professional pain.
हम्म।
Understand?
हाँ, ये तो रोज़ का ही है।
हाँ, ये प्रोफेशनल पेन।
हाँ।
मैं बात करूँ जहाँ आपने एक्टर को डील करा और आपको लगा अरे यार ये तो लीचड़पना नहीं हो गया, मतलब you are, you are directly in touch with the actor.
hmm, एक एक एक्टर के साथ हुआ था लास्ट दो दो ढाई साल पहले एक एक्टर है, शी इज़ टीवी एक्टर, वो अ, एक रियलिटी शो आता है बिग बॉस अ, कलर्स पे, उसमें वो उनको कपड़े चाहिए थे, ठीक है?
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा।
तो मैंने एक स्टाइलिस्ट से एक स्टाइलिस्ट ने यूज़ नहीं किया था, दूसरे को पसंद आया। मैंने कहा ठीक है मेरे पास ये बॉम्बे में ही है तो I will do we fast. तो बोला कि ठीक है इस टाइम पे कर दो वी फास्ट।
हम्म हम्म। एक बार साउंड चेक कर लो। हाँ कंटिन्यू हाँ।
मैंने वी फास्ट किया और ना दोनों एरिया बहुत पास-पास था।
What We Fast is a courier company.
Courier हाँ, मतलब जो इंस्टेंट करते हैं अ, in same city Delhi to Delhi, Delhi to NCR, Delhi NCR, Bombay to Bombay.
Okay हाँ इंस्टेंटली। हाँ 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 हाँ। hmm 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 Hmm
तो मैंने गोरेगाँव से आई गेस अ, लोखंडवाला कुछ किया था।
You have never been to Mumbai as well.
मैं मु बॉम्बे ना गई ही नहीं हूँ कभी।
<laughs> And you know गली मोहल्ला एंड एवरीथिंग.
मैं मैं इसका भी आपको बताती हूँ कि मैं कितने कॉन्फिडेंस से ना जो एड्रेस मैंने उनको बता रखा है ना, मैं उनको वही बताती हूँ और उनको लगता है कि मैं कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ।
<laughs> हाँ फिर वी फास्ट से करवाए फिर क्या हुआ?
मैंने करवाया और फिर एक्टर घर पे ही थी और अ, फिर ना मतलब उसने किया तो मैंने कहा अच्छा पेमेंट कितना हुआ मुझे बताओ?
अच्छा।
तो उन्होंने बोला 70 रुपीज़ हुआ। वेरी नॉर्मल अमाउंट हाँ, वी फास्ट का मतलब मेरे पास भी आ जाता है ऐप पे।
वी फास्ट वाला हाँ। हम्म। आई समहाउ आई रिमेंबर बहुत पहले हमारी इस पर डिस्कशन हो रखी है। बट हाँ कंटिन्यू हाँ आपने बताई है मुझे ये बात हाँ।
हाँ, अ अच्छा मेरे साथ ना याददाश्त की भी बहुत ज़्यादा वो है कि मुझे याद ही नहीं रहता बट मुझे काम याद रहता है, मुझे किसने धोखा दिया है, किसने मेरा कंटेंट नहीं यूज़ किया या किसने किया।
नहीं नहीं याददाश्त अच्छी है कंटिन्यू। हाँ।
अच्छा इसने बोला था इस ब्रांड का करेगी पर किया नहीं, इसने बोला था रात को 10 बजे अपडेट करेगी।
हर हर पैशनेट बंदे को ये ज़रूर याद रहता है कि मुझे धोखा किसने दिया।
हुँ।
पैशनेट लोगों को याद रहता है। हम्म, जैसे मैं एग्जांपल बताता हूँ, जो वॉल स्ट्रीट जर्नल है, सॉरी वॉल स्ट्रीट है, या जो बड़े लॉयर्स हैं, बड़े बिजनेसमैन हैं, पैसे की उन्हें कोई कमी नहीं है, उनको आप धोखा मत दो, क्योंकि उस पर वो फिर अरबों रुपए खर्च करते हैं सिर्फ आपके लगाने के लिए।
हाँ, हाँ, मुझे मुझे याद रहता है। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हाँ। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
उनको वो, उनको सब कुछ तो है मेरे पास, कुछ नहीं नाउ बाय धोखा दे के आपने मुझे रीजन दिया है कि मेरे पीछे पड़ जाओ।
हाँ, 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 हाँ। हाँ, पीछे बढ़ जाओ और टच वुड मेरे साथ तो ना ही कभी डिज़ाइनर ने किया है, ना ही किसी स्टाइलिस्ट ने किया है।
हाँ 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 हाँ।
मैं पीछे लगती हूँ।
सत्तर रुपए।
₹70 येस।
<laughs> सत्तर रुपए।
70 मिनट और ₹70। मैंने बोला कि भैया मैं आपको कर देती हूँ ऑनलाइन पेमेंट, तो ही वाज़ लाइक मैडम मैं तो यूज़ नहीं करता हूँ ऑनलाइन, तो मैं ना कैश ले लूँगा। मैंने कहा ठीक है आप चले जाओ, ये फ्लैट नंबर है, ये फ्लोर है, आप चले जाओ, उनको बोलना कि इसकी मैनेजर ने भेजा है, ये मैनेजर का नाम है और आप उनसे ले लो।
हम्म हम्म हम्म।
एक्टर से मैंने बात करी वी फास्ट वाले कॉल पे।
को एक्टर कहाँ पे काम किया? बिग बॉस के एक्टर हैं ये।
बिग बॉस में वो जाने वाली थी, तो उसके लिए अ, ब हमें कपड़े सोर्स करने थे किसी एक ब्रांड का।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म
तो मैंने उसको दिया और फिर ना मैंने एक्टर को बोला कि आप ना इसको इतना पे कर दो और मैं आपको अभी इंस्टेंट ऑनलाइन पे कर दूँगी, आप पहले अपना नंबर दे दो, मैं आपको ऑनलाइन पे कर देती हूँ, उसके बाद आप कैश दे देना।
हम्म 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 हम्म।
तो भड़क गई, मैं क्यों करूँ, लाते ही क्यों हो कपड़े जब ये देना नहीं है वो।
अच्छा।
मैंने कहा अरे वो पहले तो मैंने बहुत प्यार से बोला, मैंने कहा वो उनके पास है नहीं, मेरी टोन ऐसी थी, उनके पास है नहीं अ, ऑनलाइन यूज़ नहीं करते, तो आप दे दो, मैं आपको दे देती हूँ। आप क्यों करते हो ये वो। मैंने कहा आपको समझ आ रहा है आप क्या बोल रहे हो? और मैं क्या, फिर मेरी टोन तेज़ हो गई, मैंने कहा कड़क हो गई, मैंने कहा समझ आ रहा है आप क्या बोल रहे हो, आप अपनी वर्ड्स को सुन रहे हो कि क्या बोल रहे हो, ऐसे बोले ही जा रहे हो, ठीक है।
हम्म हम्म
मैंने कहा ठीक है क्या करेगी, ज़्यादा से ज़्यादा नहीं यूज़ करेगी, ठीक है, ये इतना क्या वो कर रही है।
हम्म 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 हम्म।
तो मैं और मेरी जो डिज़ाइनर है वो एक्साइटेड थी, उसने नया-नया पीआर स्टार्ट किया था कि कब पहनेगी बिग बॉस में, पहली बार बिग बॉस कर रही है। अब क्या बोलूँगी, ऐसे भी चीज़ होती है, अब उनको फैंसी वर्ल्ड चाहिए टीवी पे, बिग बॉस है, ये है, वो है। मैं मेरे को था मुझे सारा अपना जो भी खुंदस है वो अपने पास रखना, मुझे एट द एंड कुछ करना है। और मैं ना स्टाइलिस्ट को मैसेज कर रही हूँ, उसके मैनेजर को मैसेज कर रही हूँ कि भाई आपकी स्टाइलिस्ट ऐसा ऐसा कर रही है, प्लीज़ समझाओ ये क्या सत्तर रुपये के उस पर कर रही है। मैं उसको सौ रुपये दे देती हूँ, रख ले तीस रुपये, ठीक है, वो कर देती हूँ। तो फिर उसने बोला नहीं मैं तो, मेरे पास पैसा ही नहीं है, मैं दूंगी ही नहीं, मेरे पास है ही नहीं।
अरे बाप रे!
फिर मैंने वी फास्ट वाले को बोला मैडम मैं ऐसे कैसे करूँ, मेरा आना खर्च हो गया, मेरा पेट्रोल हो गया, ये वो ऐसा ऐसा।
<laughs> सत्तर रुपए के लिए अरे बाप रे!
मैंने कहा भैया आपको मिल, हाँ हाँ। फिर मैंने ना बोला, फिर दिमाग मतलब इंस्टेंट मैंने कहा कि ना आप ऐसा करो, गार्ड के पास जाओ बिल्डिंग में, उनको बोलो कि वो आपको सत्तर रुपये दे और मैं उनको ऑनलाइन पे कर दूंगी।
हम्म।
फिर मैंने फटाफट गार्ड का नंबर लिया, फ़ोन पे फ़ोन पे ही थे।
Poor people always help us.
हाँ।
Believe me. I mean my experience is always is like that.
हमेशा ऐसे। हाँ, ऐसा ही ऐसा ही होता है।
Somebody जो ज़मीन से जुड़ा है और जो आप इनकी कंपैरिजन में गरीब है, पर वो इंसानियत है उसके अंदर।
हम्म। हाँ। वो वो तो बहुत ही अमीर है दिल के, जो हमें लगता है ना कि वो गरीब हैं, पता नहीं क्या ही खाते होंगे, दिन में खाया रात का पता नहीं, पर वो इतने अमीर है ना, मतलब आप बोल जो दिन के पता नहीं कितने लाखों की चीज़ें खा जाते होंगे, लाखों के कपड़े पहनते हैं ना, उनसे वो बहुत ज़्यादा अमीर है।
हाँ, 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 हाँ। हाँ, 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 हाँ। So you can't take name, but let me take few names. I usually fly business class or first class.
हाँ, हाँ।
This girl named as
मैं तो अभी मैं मैंने कभी प्लेन में भी ट्रैवल नहीं किया। मैं last to last year plane में ट्रैवल किया था मैंने।
अच्छा पहली बार।
पहली बार।
अच्छा बादल देखे मजा आया?
हाँ, मैंने बादल देखे, मम्मी पापा ने बड़े ट्रैवल किया है और मेरे को
पर जैसे जैसे ना तब जिस दिन तुमने ट्रैवल किया तुम्हें विंडो सीट मिली थी नहीं मिली थी?
विंडो सीट थी और उसके बाद बादल दिखे और इत्तेफाक से अभी तक ना मैंने दो बार ट्रैवल किया है।
मिली थी ना? और बादल दिखे थे नहीं दिखे थे?
एक बार फ्रेंड्स के साथ किया था काम के लिए और एक बार अकेले किया था। और मेरे को चारों बार मतलब आते जाते मेरे को विंडो सीट ही मिली है।
नहीं नहीं वो तो तुम खुद भी चूज कर सकते हो पर ढाई सौ रुपये ज़्यादा मांगते हैं उसके वो लोग।
अच्छा ये- अब मुझे पता ही नहीं ना, मैंने कभी ट्रैवल ही नहीं किया प्लेन में, तो मुझे पता ही नहीं क्या होता है।
So I was telling you, I was flying business from Delhi to Mumbai and this Sara Ali Khan lady was sitting हमारे आगे।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो मेरी बड़ी वाली बेटी उस समय छोटी दो ढाई साल की थी।
अच्छा, अच्छा। हम्म हम्म।
तो she was like she pulled her hair or something by mistake or something ठीक है?
अच्छा, अच्छा।
तो बच्चा कोई करता है तो you always like hi you know she started looking at her with anger कि why the hell did you pull my hair?
हाँ, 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 हाँ। Oh!
And I'm like, and I was like, uh, I apologize on her behalf. ठीक है?
आपने बोला?
हाँ, I said I apologize on her behalf. And then I looked at my daughter. I said, you should be careful before you pull hair.
फिर? फिर उसने आपको देखा?
Nothing. Nothing.
Nothing. I have I have traveled with with few people and I have not even gone to them to say hello.
hmm. hmm. हाँ, ऐसे जब मैंने आपको भी बताया ना कि मैं पहली बार प्लेन में मैंने ट्रैवल किया तो जिस इवेंट में गई थी, वहाँ बहुत सारे एक्टर्स थे उस उस पर्टिकुलर शो में।
Hmm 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 हम्म हम्म हम्म
मतलब ऐसा था ऐसे यहाँ पे है, यहाँ पे है।
मतलब ऐसे कुत्ते बिल्लियों की तरह से।
हाँ, हाँ, सब सब ऐसे ही इधर है, उधर है, वो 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 मैंने कहा ये हाँ, और बहुत ही ऐसे ही वो ऐसे च्युइंगम चबाते-चबाते पीछे उनके 4 लोग आ रहे हैं, ये वो हवाबाज़ी ये वो।
<laughs> बहुत ही बेशरम किस्म के लोग होते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम. <laughs>
मैंने कहा इससे रियल तो हम लोग हैं यार, ठीक है? इनको ये पूरा फुल शो ऑफ कैमरे के सामने भी और पब्लिक प्लेस भी।
हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ I I saw I I saw this guy Mukesh Rishi uh, उस दिन हमारे शो मुकेश ऋषि था और वो जो बिग बॉस वन या टू जीता था uh, दारा सिंह का बेटा बिंदु और वो I have a Mercedes GLS वो भाई वो लोग ना वो जो पुरानी वाली सीआरवी नहीं है पुरानी वाली सीआरवी में वो तीन उस मुझे समझ में नहीं आया कि घुसे चार लोग।
बिंदु? हुँ, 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 हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, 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 हाँ। उसमें?
हाँ पीछे वाली सीट पे तीन नहीं चार लोग।
तो आप थे उसमें या वो आप उस एक्ट अच्छा।
नहीं I wasn't there I was standing outside waiting for my car to come and I saw like I was like seriously ये आलम है।
हाँ, हाँ।
मतलब सीआरवी में ट्रैवल हो रहा है पुरानी वाली और वो भी उसमें एक सीट पे चार लोग लद के जा रहे हैं।
4 लोग बैठे हैं।
It was so surprising for me I was like किस तरह की मुझे लगता है अगेन जितना इनके नजदीक जाओगे उतनी इनसे आपकी दूरी बढ़ती जाती है।
हाँ, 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 ऐसा ऐसा ही होता है ऐसा ही होता है।
हम्म हम्म।
तो मैं तो जब एक्टर्स को पर्सनली रीच आउट करती हूँ मैं अ, गिफ्टिंग के मैं बहुत ही cut to cut you know बात करती हूँ कि hi I am Soni and I am reaching out to you from this brand and I want to gift you this stuff और दैट स्टफ. वो सिलेक्शन भेजते हैं अ, एड्रेस भेजते हैं, मेरी कन्वर्सेशन वहीं एंड हो जाती है। मैं उसके आगे कुछ नहीं भेजती उनको। मैं मतलब नंबर है मैं बोल सकती हूँ कि यू नो मैं आपकी बड़ी फ़ैन हूँ, ये हूँ, मैंने ये देखा है, वो ड्रामा देखा है, ऐसा कुछ नहीं। उसके बाद जब गिफ्ट पहुँचता है, मैं उनको बोलती हूँ कि hope you got our parcel from this brand और मैं और कभी-कभी एक्टर्स इतना वो होते हैं, उनके पास पार्सल 4 दिन से आ रखा है, वो 4 दिन से मुझे यही बोले, मेरे को मिला ही नहीं है पार्सल।
हम्म हम्म हाँ हाँ। हाँ हाँ। वो नहीं कई बार क्या होता है नहीं हाँ दैट्स ट्रू क्योंकि हमारे घर में भी होता है कई बार चीजें आगे पड़ी रहती है नहीं जाता ध्यान ध्यान वो है वो आई अंडरस्टैंड that हाँ I understand that हाँ हाँ।
और वो घर में एफर्ट ही नहीं डालते हैं ढूँढने का। अच्छा, वो वो एफर्ट ही नहीं डालते, उनके घर पे मेड्स हैं, वो सब है, मैं बोल रही हूँ कि नहीं। तो एक एक्टर को अभी मैंने 6-8 महीने पहले अ, कुछ हैंडबैग गिफ्ट किया था, तो कह रही मेरे पास आया ही नहीं है, कुछ नहीं आया। तो मेरी ना मतलब वो है कि मैं ना अ, जब कोई स्टाइलिस्ट मुझको रिटर्न करता है तो मैं उससे स्लिप माँगती हूँ। वो बोल देते हैं ना कि 1 घंटे में भी रिसीव होने वाला है।
हम्म।
मैं कहती हूँ आप फिर भी मेरे को स्लिप भेजो, ठीक है?
हाँ हाँ हाँ।
और मैं भी ब्रांड से मँगवा लेती हूँ कि आप जो भी एक्टर को आप दे रहे हो या कुछ भी सामान दे रहे हो, आप मुझे स्लिप भेजो।
हाँ।
तो मैंने स्लिप पे ट्रैक किया, साइन लिखा होता है, मैंने उसको स्निप लिया और उसको भेजा, मैंने कहा चेक, ठीक है।
हाँ हाँ।
फिर उसने फटाफट 5 मिनट में बोला सॉरी, सॉरी वो मेरे दूसरे रूम में था, मैंने चेक नहीं किया, सॉरी ये वो ऐसा उस
हाँ क्या पता सोचिए दूसरा बैग ना भेज दो।
नहीं, नहीं। मैं एकदम ही ये तो मैं एकदम ही अफ़ोर्ड ही नहीं कर सकती पता है ये कि क्या भेजा है।
<laughs>
ऐसे कभी-कभार मेरे साथ ऐसा हुआ है कि मैं किसी को जूते गिफ्ट कर रही हूँ, उन्होंने अपना साइज़ बोला है 6 और चला गया 5 और चला गया है 5 और या 7 और फिर वो बोलते हैं कि ये मैं किसी और को दे रही हूँ अपनी मम्मी या पापा को, आप दूसरा भेज दो मुझे।
हाँ। हाँ हाँ। हुँ। हाँ, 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 हाँ।
तो फिर अब एक्टर एक्टर फिर मैं ठीक ब्रांड से पूछती हूँ पहले कि ऐसा-ऐसा हो गया है, तो कुछ-कुछ होता है बोले ठीक है दे दो कर देते हैं बट हफ्ता भर लगेगा।
हाँ, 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 हाँ। हाँ, हाँ।
ए हुँ।
अच्छा दोनों मैंने ये भी ऑब्जर्व करा ब्रांड्स ही बड़े चिंदी चोर हैं।
हाँ, हाँ, हाँ।
ऐसा नहीं है। लाइक तुम ऐसे पिसती हो ना दोनों के बीच में क्योंकि ब्रांड्स को भी लगता है मेरा कपड़ा वापस कैसे नहीं आया?
हुँ, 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 हुँ।
ऐसी की तैसी इन, इनको कपड़ा वापस मंगवा मेरा।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
Tell me about the brand side of it कि ब्रांड्स वाले कितनी
देखो ब्रांड का क्या होता है कुछ-कुछ कुछ-कुछ ब्रांड्स ऐसे होते हैं कि मतलब दे नो कि you know ये चीज़ें कैसे वर्कआउट होती है मीडिया से, जर्नलिस्ट और ये अपना सेलिब्रिटी, स्टाइलिस्ट, इन्फ्लुएंसर वगैरह।
फॉर लैक ऑफ बेटर वो कितना मारने पे उतारू रहते हैं।
पर फिर कुछ-कुछ होते हैं जो बोलेंगे यार उसके इतने कम फॉलोअर्स हैं, उन्होंने मेरे से बाद में स्टार्ट किया, पर उसके पेज पे इतने सारे एक्टर्स हैं, इतने सारे इन्फ्लुएंसर्स हैं। तो मैं मतलब ये क्लियर कर दूँ कि अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो अपार्ट फ्रॉम पीआर तो आपके पेज पे हर दूसरे दिन बड़ा एक्टर होगा, बड़ा बड़ा फेस होगा आपके पेज पे, ठीक है।
हाँ, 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 हाँ।
But if you are investing only in PR Instagram पे, हाँ, इंस्टाग्राम पे अगर आप कुछ कर रहे हो और ना फिर काफ़ी लोग ऐसे होते हैं क्योंकि उनको पीआर का पता ही नहीं होता।
You mean to say Instagram pages? हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
आपने काफ़ी देखा होगा एक्टर्स वगैरह अपने पेज पे स्टोरी या रील डालते हैं कि you know मैंने ये प्रोडक्ट यूज़ किया, मेरी स्किन ग्लो हो गई, ये हो गई।
हाँ, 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 हाँ।
तो ना ब्रांड बोलेगा कि मेरा भी डलवा दो, तो मैं बोलूँगी ये पेड है, तो हम दे तो रहे हैं आपको पैसे। उनका मेरे पैसे नहीं, उनका रेट, उनका भी रेट होता है, तो हम ज़्यादा प्रोडक्ट भेज देंगे उनको, 2 की जगह 4 जुत्ती भेज देंगे।
हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ।
तो मैंने कहा ऐसा नहीं होता है।
क्या सीरियसली क्या समझ में नहीं आता?
तो मैंने कहा ऐसा नहीं हो
इतना तो मुझे भी समझ, जबकि मैं पीआर बिल्कुल पर इतना मुझे पता है कि मैं एक बात समझो, लोगों के फंडे क्लियर होने चाहिए।
हाँ, हाँ। हाँ।
Anything which you think is is you know it's too fancy, it's not true.
hmm. hmm, hmm. हाँ, हाँ, राइट एग्ज़ैक्टली।
Hmm, हम्म, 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 हम्म,
अभी जो मैं आपको बता रही थी एक स्किन केयर का मैं करती थी, तो बहुत बड़ा ब्रांड है वो, ठीक है? और वो मुझसे ऐसे ही अ, मतलब फुद्दू से क्वेश्चन उन्होंने पूछा कि ना तो हमें उनसे ना बोलते हुए डलवानी है चीज़ें, you know I am using this uh, onion का हेयर ऑयल और शैम्पू और अ अ, you know butter oil का मैं लोशन यूज़ कर रही हूँ, तो ऐसा कुछ।
हम्म, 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 हम्म। हाँ, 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 हाँ।
तो मैंने कहा वो पेड होता है, तो बोला हाउ मतलब how much they charge 5000 3000 तो हम लोग दे देंगे। मैंने कहा 3 लाख, 4 लाख, 5 लाख डिपेंड आपको क्या चाहिए।
ऑब्वियसली, ऑब्वियसली ये तो मुझे पता है।
हाँ, प्लस प्लस जीएसटी प्लस जीएसटी हाँ, हाँ।
मेरे पास कोई ब्रांड नहीं है, आई कभी यूज नहीं करता हूँ, पर मुझे पता है कि वो 3-4 लाख से नीचे तो बात ही नहीं करते वो लोग।
बात ही नहीं करते।
हाँ, हाँ।
उनके मतलब मेरे लिए तो बहुत ही बड़ी बात है, मुझे अभी 10,000 मिल गए, ठीक है?
हाँ, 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 हाँ।
उनके लिए 10,000 इज़ लाइक ₹10 या 10 पैसा, 1-2 लाख तो उनका स्टार्टिंग वो है कि आप इतना मैं चार्ज करूँ, फिर डिपेंड कि वो एक्टर कितना बड़ा है, उसके कितने फॉलोअर्स और रीच है, वो उसके हिसाब से पैसे लेते हैं।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और कभी-कभी तो बहुत ही वाहियात रीच होती है और कोई मूवी रिलीज़ नहीं हुई है उनकी, बट स्टिल उन्होंने 1-2 मूवीज़ में काम किया है, तो वो you know सारा अली खान जितना पैसा चार्ज करना वो करते हैं।
और तो आपको लगता होगा चुप कर यार, इतने पैसे मत मांग।
हाँ, मत माँगो, पता है हमें, ठीक है।
<laughs>
मुझसे हो रही है। अभी इसका भी वही रेट है, तेरा भी वही रेट है, उसकी तो मूवी आ रही है, तेरी 4 साल से नहीं आई है। <laughs> तो ये चीज़।
अच्छा ऐसी बातें बोल तो रोने लग जाएँगे ना बेचारे।
हाँ, हाँ।
अच्छा अजीब सी प्रजाति ही अजीब है इन लोगों की।
हाँ, और आपने एक चीज़ बोली अभी कि अगर अभी आपने बोला कि आप बॉम्बे किसी अ, इवेंट में गए थे तो अ, you know उनको पता लगा कि आपके पास पैसे तो आपसे चेप हो जाते हैं।
मतलब हाँ। हाँ, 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 इमीडिएटली।
तो मैं ऐसे 1-2 एक्टर्स को जानती हूँ, मतलब दे आर वेरी नाइस ठीक है?
फीमेल हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ, फीमेल फीमेल। जब उनसे पहली बार बात हुई, तो मैंने उनको बोला अरे मैंने आपका ना चैनल वी पे you know एक ये ड्रामा देखा है, मतलब सीरियल देखा है आपका और ना मुझे लगता था कि ना आपने जैसा कॉलेज को रिप्रेज़ेंट किया है ना कि बंक मार लो, कॉलेज की कैंटीन में बैठे हो, कोई गिटार बजा रहा है, कोई ये बजा रहा है, टीचर्स कुछ नहीं कह रहे हैं, आपकी लव लाइफ चल रही है, पेपर उड़ रहे हैं, यहाँ लड़का-लड़की मिल रहे हैं।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो मुझे सच में लगता था कि कॉलेज लाइफ ऐसी ही होती है, ठीक है?
हुँ, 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 हुँ।
और मेरा कॉलेज एकदम बस एक बिल्डिंग, आस-पास सुनसान वो।
हुँ।
मैंने कहा ये तो कुछ है ही नहीं यहाँ पे, ये तो और फिर ना मैंने उनको बोला, अभी जब मेरी 2 ढाई साल पहले उनसे बात स्टार्ट हुई, फिर मैंने उनको बोला आपका मैं ये ड्रामा देखती थी और मेरे घर में सब देखते थे, मेरे जो भाई-वाई थे वो सब देखते थे और मुझको ऐसा लगता था कि ना आपने जो रिप्रेज़ेंट किया है अपने सीरियल में कि ऐसी कॉलेज लाइफ होती है, ऐसे लव लाइफ होती है।
नहीं, नहीं। जैसे वो शाहरुख खान की एक फ़िल्म आई थी, कुछ-कुछ होता है भी ना एक हाँ, मैं हूँ ना या कुछ-कुछ होता है।
मैं हूँ ना। मैं हूँ ना भी कॉलेज वाला, कुछ-कुछ होता भी कॉलेज वाला था।
हाँ, तो तो मुझे याद है कि मुझे कुछ लोग ऐसे because I was raised in Mumbai, वहीं बड़ा हुआ हूँ मैं, 12th तक पढ़ाई करी है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
तो मेरे कुछ जान पहचान बोलते अरे ऐसा ही होता है का मुंबई में कॉलेज में? And I was like I don't think so ऐसा होता है मुंबई में, ये खाली फ़िल्मों में होता है ऐसा।
फ़िल्मों में होता है। अब जैसे आपने बोला कि आपने मतलब आपसे लोग पूछते हैं कि बॉम्बे में कॉलेज में ऐसा होता है क्या या वैसा होता है?
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो मैं कभी-कभी अपने घर पे ब पहले तो मेरे ना घर पे पता ही नहीं होता था कि ये क्या काम करती है। मैं ना हर सैटरडे संडे टीवी पे देख रही हूँ, आज इस एंकर ने मेरे डिज़ाइनर कपड़े पहने, वीडियो बनाकर भेज देती हूँ और बोलूँगी कि आप अपना रीपोस्ट कर लो, बाकी जब एक्टर टैग करेंगे तब उसको आप यूटिलाइज़ कर सकते हो अपने इंस्टाग्राम।
हाँ, दिबाको के भी करे हैं आपने। आई रिमेंबर.
हाँ, हाँ, हाँ। तो ये चीज़, उसके बाद फिर अ, मैं ऐसे देख रही तो घर वालों को समझ ही नहीं आ रहा कि ये क्या हो रहा है, ये क्या ये झूठ बोल रही है, ये इतना ये कैसे सुबह तो 10 बजे सो के उठती है, ब्रश भी नहीं करते, फ़ोन पे रहती है, क्या ये नहीं।
अच्छा, when you said I'll come at 5 o'clock in the evening, I knew you you sleep late.
हुँ।
Believe me.
ऐसा था?
हाँ, when I heard when I heard that you're coming at 5 o'clock in the evening for the show, I knew you you wake up late.
आपको पता था? hmm. नहीं एक्चुअली आपकी वैसे आपकी टीम ने ही मुझे टाइम बोला था 5 बजे का।
क्योंकि मैं खुद लेट जगता हूँ ना।
ओह! अच्छा, तो आप मेरे पे ऐसे बिल्ली फाड़
When when you agree, no, but when you agreed to it, I was like, अच्छा ये भी लेट जगती है।
हाँ, हाँ, मैं मैं तो सच में ऐसे बट मैं ट्राई करती हूँ कि मैं ना जल्दी सो जाऊँ। पर अ, आई गेस पता नहीं क्यों मतलब प्रेशर तो नहीं है मेरे पे क्योंकि अब मेरे को एक्सपीरियंस है चीज़ों का तो पता है कैसे चीज़ें सॉल्व करनी है, सो जाती हूँ। पर ना मेरा दिमाग चल मैं आँख मेरी बंद है, मेरा दिमाग चलता रहता है।
हम्म।
इसके कपड़े वहाँ थे, इसने रिवर्ट नहीं किया।
बट यार बहुत टच वुड बहुत ग्रोथ बहुत अच्छी है तुम्हारी, होगी भी फ्यूचर में भी।
हाँ, मतलब मुझे तो चाहिए।
I am हाँ, हमारे जो जो ये शो है वो फ्यूचर के हीरोज का अभी इंटरव्यू ले रहा है।
हुँ। अच्छा।
So you one of those people according to me.
ये देखो ये आज मुझे अब भी जस्ट 1 सेकंड पहले आपने मुझे बताया कि मैं फ्यूचर में ऐसा कुछ होने वाली हूँ।
हाँ, हाँ, I am telling you.
वरना मुझे तो बचपन से था मैं -0 या 0 ही हूँ, ऐसा।
नहीं, नहीं, वो उस उसने आपको ना that kept you going actually, जो आपकी सोच थी ना वो वाली, दैट केप्ट यू गोइंग.
हाँ, हाँ।
अभी इन्होंने एक स्टडी करी हार्वर्ड में ये देखने के लिए कि जो लोग टॉपर होते हैं, क्या उखाड़ा है उन्होंने लाइफ में।
हाँ। हाँ, हाँ।
तो पता है क्या चला कि टॉपर्स ने कुछ नहीं उखाड़ा।
ये ऐसा होता सबसे आप ये पूछ रहे हो ना कि जो टॉपर्स होते हैं, सबसे बड़ी इंस्पिरेशन जो है ना अ, मतलब मेरे पापा ही हैं इसमें।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
अब जैसे होता है ना कि म- पढ़ा लिखा हो, ये हो, तभी वो ज़िंदगी में तीर मार सकता है, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म। कुछ नहीं, हाँ, हाँ।
आप ईमानदार हो, आप हार्ड वर्किंग हो, आप कुछ भी करो, आप उस फील्ड में आगे जाओगे।
हम्म, हम्म, हम्म,
आप चाय बेच रहे हो ना, मे बी कल को आपने चाय का ही आपने एक बहुत बड़ा सा कैफ़े ओपन कर लिया।
हम्म, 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 हम्म,
तो मतलब मुझे ऐसा लगता है आप हार्ड वर्क कर रहे हो, ईमानदार हो, चीज़ें टाइमली कर रहे हो, चीज़ें हैं और बाकी आपका मैं ना लक वगैरह में कुछ नहीं मानती। होता है ना कि अरे मेरा लक है, ये है, वो।
हम्म, हम्म, हम्म। नहीं, I believe in luck because I am just lucky.
नहीं, नहीं, मेरे साथ तो ऐसा कुछ भी नहीं है। अ, मेरे तो फ्रेंड्स हैं ना, उनको अच्छे से पता है कि सोनी यहाँ जा रही है तो मे बी कुछ गड़बड़ होगी यहाँ पे। हाँ, उनको पता है कि अ, ये चीज़ हो रही है तो कभी मतलब बहुत बार हुआ है जब मैं कॉलेज जा कॉलेज या ऑफिस जाती थी तो मुझे पता ही नहीं था कि मेट्रो कार्ड का भी और जो एटीएम कार्ड होता है उसका भी सर्वर डाउन होता है पेमेंट करते टाइम कभी-कभी। मुझे लगता था सिर्फ ऐप का सर्वर डाउन होता है। तो मैं ऐसे जाती थी, महीने में एक बार पैसे आए तो 2000 का रिचार्ज करवा लिया, 3000 का। तो मैं जाती थी, मैंने कहा अंकल रिचार्ज कर दो ये वो। तो मेरे पीछे 4 लोग और खड़े हैं, ठीक है, और वो कह रहे हो नहीं रही है पेमेंट। तो मैं ऐसे एम्बेरस, कहीं ये ना सोचे कि इसके पास पैसे नहीं है और ये ऐसे कर रही है।
हाँ।
तो मैंने कहा अभी तो पैसे ही आए थे, फिर मैं ऐसे जानबूझ के, अंकल अभी शाम को ही तो पैसे आए हैं, ऐसे कैसे? <laughs> ठीक है, फिर मतलब ऐसे 2-3 बार ना मैं ऐसे बड़ा
<laughs> देखना मेरे पास 2 लाख रुपए आए थे अंकल, कैसी बात कर दी आप।
कैसी बात कर रहे हो आप, अभी तो मैंने वो किया है, ठीक है।
हाँ, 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 हाँ।
और मेरे साथ हमेशा ऐसे ही होता है, बहुत इंपॉर्टेंट जगह पे मेरा नेट काम नहीं करेगा।
हाँ, हाँ।
अ, ब- हाँ।
नहीं, बट, बट उसके पीछे मैं बताता हूँ, उसके पीछे ना तुम्हारा डर ज्यादा है, because you are scared of that.
हाँ, हाँ।
2-3 बार हो गया है तो तुम ना डर जाती हो कि ऐसा होगा काम ना करे, तो वो, वो डर, वो
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। उसके बाद एक बार जब पता लग जाता है ना कि अच्छा ये तो फिर ना एक अंकल ने बोला मुझे, जो गार्ड थे, उन्होंने बोला बेटा कभी-कभी ना कार्ड का भी सर्वर डाउन होता है।
हम्म। हाँ, हाँ।
तब तो मैं ऐसे चौड़ में निकली हूँ मेट्रो स्टेशन से, मेरी गलती नहीं है, पैसे हैं मेरे पास, ठीक है।
हाँ, हाँ। <laughs>
तो क- अब फिर उसके बाद बहुत बार हुआ कि सर्वर डाउन जा रहा है, तो मैं, अ, वो रहा है, तो मैं कहा हाँ हाँ, वो बहुत ही कॉन्फिडेंस है, हाँ हाँ सर्वर डाउन जा रहा है, चाहे पीछे वाले मेरे बारे में कुछ सुन ना रहे हो, पर मुझे लगता है कि अच्छा मैं ना यहाँ से निकल गई हूँ बहुत ही अच्छे से।
हाँ, हाँ, हाँ। नहीं, पर ये नहीं, पर but you let me tell you something, do you know why you behave like this?
hmm.
You behave like this because वो वाली ये बात याद है ना कि मगर टीचर बनूँगी तो न्यूज में आ जाऊँगी कि देखा इसने बच्चे को पीटा, वो बिकॉज यू थिंक कि मतलब अगर मैं कुछ कर रही हूँ तो दुनिया तो देख ही रही होगी।
हाँ, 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 हाँ। हाँ, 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 हाँ। देख ही रही है, हाँ, हाँ, हाँ। ओ, ये मैंने कभी नोटिस ये मैंने कभी सोचा ही नहीं है, ये मैंने कभी सोचा ही नहीं है।
<laughs> हाँ, यू लाइक मैं कुछ कर रही हूँ तो सब तो देख ही रहे होंगे, तुम्हारे ऑडियंस हमेशा तुम्हारे आसपास रहते हैं।
हाँ, हाँ, आप वो छोड़ो, मैं बचपन में ड्रामा देखती थी, टीवी सीरियल वगैरह देख रही हूँ, तो मुझे ना पता ही नहीं होता था ये शूटिंग क्या होती है, एक्टर मुझे ये लगता था कि ये लोग के घर में कैमरा है, ये सच में इसकी मम्मी है, ये सच में इसकी बीवी है, इनके घर पे कैमरा है और ये ना लाइव चल रहा है, इनके घर पे।
<laughs> <laughs> लाइव चल रहा है। हाँ, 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 हाँ।
तो मुझे लगता था कि ना मेरे घर पे भी कहीं
अरे वो कार्डेशियंस नहीं है, उन्होंने ये करके दिखाया ना, जो कार्डेशियंस उनके यहाँ 24 घंटे चलता है कैमरा उनके घर में, हाँ।
हाँ, जैसे हाँ, ऐसे हुँ, लाइक बिग बॉस और अभी इवन अभी जब मैं कॉलेज स्कूल में थी 2010 और 12 में ना गौहर खान का भी एक ऐसे ही आया था, खान सिस्टर्स करके आता था।
हुँ, हुँ। अच्छा, हाँ, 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 हाँ।
तो उनके भी घर पे 24 घंटे वो जहाँ भी जा रही है, कुछ भी हो रहा है, कैमरा उनको फॉलो
हाँ, गौर गौहर खान तो बहुत ही बुरी तरह बदनाम है जहाँ तक मुझे पता है। Like she charges X amount for X thing.
हाँ। hmm. देखो सभी करते हैं।
<laughs> अच्छा सभी करते हैं?
आप तो एक ही करते आप एक का बोल रहे हो, मैं मेरे लिए कोई नई बात ही नहीं है। मैं कहा अच्छा, अच्छा, ये भी है, वो भी है, सब है सब है।
<laughs> ये बड़ा सही था, वो तो सभी करते हैं।
ऐसा तो कोई कुछ वो नहीं है, कुछ भी अनशंट अमाउंट।
अच्छा seriously like they all of them are kind of towards that direction as well.
हाँ। हाँ।
अच्छा जी।
हाँ, हाँ, हाँ। मतलब यू मतलब यू नो यू थिंक कि
फ़ोन नंबर ले ले भाई।
अरे! एक एक एक्टर है।
अच्छा।
उस वो उसकी न्यूज़ आई थी।
फीमेल, फीमेल, मेल हाँ।
मेल मेल मेल। उसकी न्यूज़ आई थी कि ना अ, मतलब यू नो उसका मर्डर-वर्डर कुछ हो गया है और ना मैंने उसको जस्ट उसके मर्डर से 4 दिन पहले उसको व्हाट्सएप पे मैसेज किया था कोलैबोरेशन के लिए और उसकी ना न्यूज़ आ रही थी कि उसकी व्हाट्सएप चैट लीक हो रही है, उसने इस एक्टर के साथ बात करी, उस एक्टर मैंने सबसे पहले उसको ब्लॉक किया और उसका नंबर डिलीट मारा।
सीरियसली?
मैंने कहा वैसे मेरे मैसेज में तो कुछ है ही नहीं, मैंने सिर्फ ये पूछा है कि मेरे एक्टर के पास ये कपड़े आप पहनोगे? मैंने कहा फिर भी मैं फँस सकती हूँ।
मैं सही गेस कर रहा हूँ, मुझे लग रहा है बहुत बड़ा एक्टर था वो।
हाँ, बहुत बड़ा एक्टर था।
हाँ, तुम भी पहुँच गए हो ना, एक्स वाई ज़ेड सर जो थे। हाँ।
तो मैंने मैंने कहा ये तो बड़ा वो है, मैंने कहा कि मैं डिलीट कर देती हूँ। हाँ, और एक बार बीच में मुझे कोविड हुआ था, तो मुझे लगा अब मतलब न्यूज़ आ रही थी कि सभी लोग कुछ ना कुछ होके वो मर रहे हैं, ये कर रहे हैं।
हाँ, हाँ।
तो मुझे था अब मतलब मैं ठीक हूँ आराम से मतलब मुझे तो हल्का कोल्ड है, पर मुझे लग रहा है कि ना मैं अरे मुझे तो जीवन में इतना कुछ करना था, अभी तो स्टार्ट ही किया है, अभी ये किया है, अब मेरे को कोविड हो गया है। तो मेरी एक फ्रेंड है, उसको पीआर का पी भी नहीं आता है, ठीक है? उसने वो मैं जब एक एजेंसी में काम उसको मेरे से ज़्यादा पैसे मिलते थे, ठीक है? पर जब धीरे-धीरे काम किया ना अच्छा मुझे ना वहाँ पे 25,000 रुपए मिलते थे, मतलब हाईएस्ट मुझे था कि अरे यार 25,000 20,000 घर में दूँगी, 5,000 मैं खर्च करूँगी महीने के, बच जाएँगे इसमें से पैसे मेरे, ठीक है?
हाँ। इतनी महँगाई में।
तो हाँ, बच जाएँगे, तो ये तो बहुत ही ब 40,000 तक में मैं अमीर हूँ, बस इसके आगे मुझे कुछ नहीं चाहिए, कुछ नहीं बस, बस, बस मेरा ये। तो फिर ना मैंने वहाँ रियलाइज़ किया कि ना वहाँ के ना जो बॉस था उसको इसको नॉलेज ही नहीं था उसने उसको बहुत मतलब बड़े-बड़े ब्रांड्स, बड़े-बड़े मेकअप आर्टिस्ट, उसको हेमा मालिनी ही नहीं पता थी कि हेमा मालिनी कौन है।
हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा जी, ये ये कौन-सा इंसान था मतलब
और मेरा बॉस था वो, ऐसा मत बोलो।
और I am sure at least 40-50 के तो रहे होंगे या 30 तो कितने का था वो बॉस तुम्हारा? कितना एज थी उसकी?
वो मेरे से 1-2 साल ही बड़ा था।
अच्छा, तब भी हेमा मालिनी इज़ वेरी फेमस यार।
ये सबको ही पता है, आप अपने घर पे अपनी डॉटर से पूछोगे शायद से वो भी बता दे।
हाँ। Like lot of people call it Hema Malin for some reason.
हाँ, ड्रीम गर्ल।
Not Malini but Malin, but <laughs> but she is famous.
हाँ, वो वो फ़ेमस है।
<laughs> हाँ, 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 हाँ।
आप तो तो उस टाइम ना उनका एक डांस इंडिया डांस शो आता था ज़ी टीवी पे। तो एक मैं साड़ी वाली डिज़ाइनर अ, करती थी अ, हैंडल तो बोला कि ना साड़ी चाहिए हमें कांजीवरम तो हमारे पास थी।
हम्म, हम्म।
मुझे तो यार हेमा मालिनी करूँगी बड़ी एक्टर ये वो।
हम्म, हम्म।
मैंने बोला कि यू नो उसका मैं नाम ही लेती थी बिकॉज़ हमारी अच्छा हमारी इंडस्ट्री में कोई किसी को सर वर ये सब कोई नहीं बोलता, नाम से ही बोलते हैं, चाहे आपके बॉस हो, आपके कलीग हो, एक्टर्स वगैरह सब।
हाँ, हाँ, हाँ। नहीं, नहीं, I agree. हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
हाँ, लेकिन जर्नलिस्ट को हम लोग तमीज़ से बात करते हैं, जो सीनियर जर्नलिस्ट होता है।
अच्छा। तो वो तो वुल्व्स हैं आपकी इंडस्ट्री के, भेड़िए हैं, उनकी इज्जत करो।
हाँ, हाँ। उनकी तो मतलब मैं तो जर्नलिस्ट की इज़्ज़त करती हूँ यार, मैं मैं तो करती हूँ, ठीक है कि हुँ।
हाँ। हाँ। <laughs> हम पता है इज्जत किसकी करते हैं? इससे हम डरते हैं।
हाँ।
मोस्ट ऑफ द टाइम हम इज्जत उसी की करते हैं जिससे हम डरते हैं। तो ये क्या, हाँ।
नहीं, मैं मैं बताती हूँ, हम लोग ना अ, सर उनको बोलते हैं जो हमसे सिर्फ़ बड़े हैं ऐज में, ठीक है?
हाँ, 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 हाँ।
अ, उनको सर हम बोलते हैं, बाकी हमारी ऐज के जो मुझसे 4 साल या 5 साल ही बड़े, उनको हम नाम से बोलते हैं, बट बहुत ही एज्ड है लाइक 47, 57 ठीक है?
हम्म। हम्म, हम्म।
उन्होंने पता नहीं क्या-क्या किया हुआ है जीवन में, तो उनको हम जी करके बोलते हैं।
हम लोग, हम लोग कॉल सेंटर में काम करते थे तो, तो एक बहुत अच्छी नौटंकी चलती थी।
हाँ।
Like if you say, uh, uh, sir, he'll be like, when you say sir, I feel as if you're talking about my father.
हाँ। हाँ।
अब ये डायलॉग अमेरिका में चलता है, तो इंडियन में बच्चे क्या करते थे, जो जिनको हम सर बोलते थे वो उनका डायलॉग चोरी करके हम पे चेप देते थे।
हाँ। हाँ। हुँ, हुँ। ओह!
जब हमने हॉलीवुड फिल्में देखी, अच्छा ओहो गुरु यहाँ से आ रहा है ये।
अच्छा। ओह! <laughs> अच्छा, नहीं, नहीं मतलब हमारे उसमें ये होता है कि सबको नाम से ही बोलना और वैसे ना मैंने एक चीज़ और देखी, अगर आप गलती से किसी को मैम बोल दो ना अ, मैम या सर जो चीज़ें सीधे जाने वाली है ना, वो घूम-घूम के फिर चीज़ें होती है।
<laughs> हम्म। हम्म, हम्म, लेडीज जो एक्ट्रेस वगैरह हैं। हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
तो अ, बहुत बड़ी मतलब अ, काफ़ी सारे एक्टर थे जिनको मैं गिफ्टिंग करती थी, वो मेरी मम्मी की ऐज की हैं और मैं ना उनसे नाम से बोलती थी विद्या, ये वो।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। बालन।
नहीं, नहीं।
<laughs>
तो न मैं ऐसे ही यू नो नाम से बोल रही हूँ कि ये वो, वो रिवर्ट भी फट-फट कर देते थे और 1-2 बार ना मैंने सर-वर बोला, वो रिवर्ट ही नहीं करते थे।
विद्या बालन। <laughs> हाँ, हाँ, हाँ।
मैंने कहा नहीं, नहीं।
नहीं, ये है सच। एक्चुअली क्या होगा कि जैसे ही आप एक, इसे कहते हैं मिडिल एज क्राइसिस, आप जैसे ही 45 46 क्रॉस करते हो ना, आपको, आपको ये फील होता है कि the age which I have lost वो वापस नहीं आएगा।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हाँ।
तो आप you want to peop-, you want people to treat you equal, specially the young people.
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
और इस वजह से क्या होता है, जब आप मैम और सर बोलते हो तो फ्रस्ट्रेट होते हैं, नहीं बोलते हो दे हैप्पी।
हुँ। अच्छा, ऐसा लॉजिक है।
ये रीजन है, मिड एज क्राइसिस कहते हैं इसे, अधेड़ उम्र की समस्याएँ।
अच्छा। <laughs> ये ये ना मैंने रेडियो में सीखा था एक्चुअली। वो एक बहुत ही ऐसे 62 के थे वो अ, वहाँ के वो उन वो चैनल उन्हीं का था रेडियो का, तो मैं उनको सर बोल रही थी।
अच्छा।
तो उन्होंने बोला नहीं कॉल मी जो भी उनका नाम था, उन्होंने बोला बहुत ही लंबा नाम था उनका, तो अब उनको
हम्म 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 हम्म। But I I enjoy people calling me sir. I like it.
अच्छा आपको अच्छा लगता है।
हाँ। You you should be confident about nonsense, right? I mean, I know I am, you know.
हुँ, हुँ। नहीं मेरे को ना ऐसे कुछ-कुछ इंटर्न होते हैं ना, स्टाइलिस्ट के इंटर्न होते हैं तो दे कॉल मी मैम ये वो, तो मैं उनको बोलती हूँ my name is Soni so you can call me Soni.
हाँ हाँ। नहीं नहीं, I'll call you ma'am, don't worry.
ऐसा। मैं नहीं, नहीं ऐसा नहीं।
<laughs> चलो मेरे पास ना क्वेश्चंस हैं, स्पेसिफिकली रिटन क्वेश्चंस, ठीक है।
ये हाँ, हाँ, ठीक है।
मैं अगर आपको अपना कोई काम देता हूँ तो मैं आपके रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कैसे मेजर करूंगा?
हुँ, हुँ। पीआर पर्सपेक्टिव से आप पूछ रहे हैं अगर आपके पास ब्रांड है।
मेरा ब्रांड है, मेरा Brand SSR, hypothetically this is my brand, right?
हम्म, हम्म। hmm, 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 hmm. Okay.
मैंने वो पीआर दे दिया एसएसआर का।
हम्म।
अब डिलीवरेबल्स मुझे कैसे दिखाओगे कि सर आपने पाँच हज़ार रुपये दिए थे, ये रहा मेरा काम, ये ये point number one, point number two, point number three.
हम्म। हम्म। So first basic क्या होता है कि आपने जो भी पेमेंट दी है किसी भी एजेंसी को या किसी भी पीआर पर्सन को, तो उस अमाउंट में पहले डिलीवरेबल सेट होते हैं।
हम्म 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 हम्म।
You know आप मुझे ट्वेंटी थाउजेंड दे रहे हो, थर्टी थाउजेंड दे रहे हो, तो उसमें will give you two to three coverage और थ्री टू फोर एक्टर्स और one two two media coverage, media coverage like newspapers वगैरह जो हम पढ़ते हैं, टाइम्स ऑफ इंडिया, एच टी वगैरह, पॉप एक्सो, आई डी वगैरह पब्लिकेशंस।
अच्छा। हम्म हम्म। Coverage means pictures on Instagram. हम्म हम्म हम्म
फिर एक्टर्स आते हैं कि यू नो हम इतना एक्टर देंगे आपको, इतने यू नो इन्फ्लुएंसर्स देंगे आपको मंथली, ये चीज़ होती है। उसके बाद फिर उनको समझाया जाता है कि आप जो पे कर रहे हो हमें, ये सारी चीज़ें हम आपको नॉन पेड बेसिस पे करवा के दे रहे हैं, क्योंकि अगर आप उ- उन एक्टर के पास या आप उन इन्फ्लुएंसर तो दे चार्ज लॉट्स इन मतलब in lakh they will charge.
हम्म हम्म। हाँ हाँ, उनके रेट्स बहुत हाई हैं। हम्म हम्म hmm hmm Hmm
Even with journalist also, हम जर्नलिस्ट से स्टोरी करते हैं।
हम्म
अब जर्नलिस्ट का भी क्या होता है, जैसे मेरा टारगेट है कि मुझे ये ब्रांड इतना दे रहा है, ये एजेंसी मुझे इतना दे रही है, तो मुझको इतना काम देना है उनको महीने का। तो वैसे जर्नलिस्ट का भी होता है, कोई जर्नलिस्ट जो क्राइम कवर करता है, हेल्थ कवर करता है, ब्यूटी, लाइफस्टाइल, फैशन, उनके मंथली टारगेट्स होते हैं कि हमें मंथ के बारह कवरेज देनी है, तेरह स्टोरी उनको फाइल करनी है।
हम्म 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 हम्म
तो उसमें वी पीपल मतलब in PR we help them कि मेरे पास ये ब्यूटी एक्सपर्ट है, आप ब्यूटी के ही जर्नलिस्ट हो, आप ब्यूटी का कवर करते हो, एंड uh, मैं मेरे पास ये एक्सपर्ट है, तो यू नो आप इनसे इनपुट्स ले सकते हो, इंटरव्यू ले सकते हो, आप जो भी आर्टिकल लिख ले हो उसमें अगर नाम आ जाएगा तो वो ऑथेंटिक लगेगा पढ़ने वाले को।
हम्म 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 हम्म। हाँ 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 हाँ।
फॉर एग्जांपल आप कोई कपड़ा खरीदते हो, अब देखो कि अच्छा ये ज़ारा का है, यार ये तो अच्छे कपड़े होंगे, ले लेते हैं हम आग बंद करके, ठीक है।
हाँ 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 हाँ। हम्म
वैसे ही रीडर्स का भी होता है कि अगर कोई नया नाम है, बड़ा नाम है, ठीक है, या कोई बहुत ही फेमस पर्सन का नाम और इनपुट है, तो वो पढ़ने वाले सोचते हैं अच्छा इसका ये यू नो थॉट है, ऐसा करके।
हम्म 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 हम्म
अब मैं आ, आते जाते अगर बोलूँगी ना हल्दी बेसन लगा के ठीक हो जाएगा, तो बोलेंगे ठीक है।
हम्म हम्म हम्म। बट जेन्युइनली हल्दी बेसन से ज़्यादा ठीक होता है।
हाँ, नहीं, नहीं, मतलब एक बोल रही हूँ, ये तो अब चलो बेसिक हो गया, बट अब जैसे आते हैं ना कि अ, क्रीम लगाओ, मॉइस्चराइज़र लगाओ, सनस्क्रीन लगाओ, ये अब बहुत वो हो गया।
<laughs> हम्म
बट जब शुरू-शुरू में जब ये ट्रेंड चला था, अगर कोई इन्फ्लुएंसर बोलेगा या कोई एक्सपर्ट, कोई डर्मेट एक्सपर्ट बोलेगा या कोई मेकअप आर्टिस्ट बोलेगा, तो वो बोलेंगे हाँ हाँ ये सच है क्योंकि ये एक्सपर्ट है इस फील्ड।
सबसे वाहियात पता है क्या होता है, जो एक्सपर्ट वाली बात कर रहा हूँ।
हम्म।
अभी रिसेंटली मैं देख रहा था कि एक बंदा आता है एक्सपर्ट, ऐसे बियर ऐसे निकालता है ऐसे करके और बोलता है ये गलत तरीका है निकालने का, क्योंकि बियर के जो जो बुलबुले हैं वो आपने बनने नहीं दिए, अब वो आपके पेट में बनेंगे और आपको नुकसान कर सकते हैं, तो इसलिए बियर ऐसे ही निकालिए, हाँ ऐसे निकालिए, उसको जो बुलबुले हैं वहीं साफ कर दीजिए, फिर बियर पीजिए।
हाँ। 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 हाँ, हाँ। अच्छा। हाँ, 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 हाँ। हाँ। अच्छा। अच्छा, ऐसा करके। हाँ, हाँ।
And I was like this is the worst and stupid thing I have ever seen in my life, and that guy has so many followers for that nonsense.
हाँ। अच्छा, आपको मैं एक और चीज़ बताती हूँ। हर बार एक्सपर्ट जो है ना, आपने बोला, मतलब ये तो उन्होंने अपना ओपिनियन बताया कि you know beer आप ऐसे पोर करो तो ये चीज़ होती है।
हाँ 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 हाँ
बट आपने जब बोला कि आपके ब्रांड का अगर कोई करता है पीआर, तो वो काफ़ी बार होता है कि आप इनपुट्स नहीं देते हो, आपकी पीआर टीम इनपुट्स देती है एंड ब्रांड से अप्रूवल लेती है एंड उसके बाद जर्नलिस्ट को हम लोग शेयर करते हैं एंड जर्नलिस्ट थिंक that ये स्टाइल यू नो ये सॉरी स्टाइलिस्ट कह रही हूँ, ब्रांड से इनपुट्स आया है, ऐसा होता है, ठीक है, ये चीज़।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा, उसमें भी गेम कर जाते हो आप लोग कभी कभी?
हाँ, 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 ये होता है।
हाँ हाँ हाँ।
और ये भी चीज़ होती है कि आपने जो स्टोरी करी है, आप आपकी अभी अगर कोई फाइनेंशियल एक्सप्रेस में आपकी ये पर्टिकुलर टॉपिक पे स्टोरी हुई है, like for example you know आप बिजनेसमैन हो, तो आपने स्टोरी प्लान करी कि you know how to start your own business, ठीक है, बीइंग अ मार्केट एक्सपर्ट आप बता सकते हो कि अच्छा बिजनेस स्टार्ट करने के लिए आप जो भी बिजनेस कर रहे हो उसका नॉलेज होना चाहिए, थोड़ा इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, सारी चीज़ें, रॉ मटेरियल होना चाहिए बेसिक।
हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ।
तो आपने ये बताया, आपने दिया। अब ना मैं वही पर्टिकुलर स्टोरी ना किसी और पब्लिकेशन में पिच नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि कॉपीराइट का इशू आ जाता है एंड जर्नलिस्ट फिर स्टोरी डाउन कर देते हैं एंड मे बी वो स्टोरी ना करे।
अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा।
तो मेरे को ये चीज़ पता थी, बट एक बार क्या हुआ था कि कुछ ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ गया था। मैंने कहा अरे आज तक कभी नहीं पकड़ी गई हूँ मैं, क्योंकि मैंने आज तक किया ही नहीं था ना। एक बार मैंने किया, जर्नलिस्ट का कॉल आ गया, सोनी आपने जो मेरे को स्टोरी दी है ना, ये दो हफ्ते पहले इस पब्लिकेशन में पिच हो गई है। मैंने कहा व्हाट रियली?
मैंने भी वहीं से उठाई थी।
नहीं नहीं, मैंने कहा वे ठीक है ठीक है, मैं मैं ना अपनी इंटर्न से बात करती हूँ, I guess उसको पता होगा, मेरी टीम में तीन चार लोग हैं तो उन्होंने भेजा होगा।
<laughs>
तो फिर उन्होंने मेरी स्टोरी, उन्होंने बोला कि अगली बार से मत करना, अभी तो मैं पब्लिश कर रही हूँ।
हाँ
और 28 तारीख थी, क्योंकि दो दिन में मुझे डोजर भी क्लोज करना था, पीआर रिपोर्ट।
हाँ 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 हाँ
तो मैंने उनको बोला कि प्लीज़ स्टोरी कवर कर दो, अगली बार से मैं ध्यान रखूँगी।
हाँ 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 हाँ
तो उन्होंने बोला ठीक है मैं अभी कवर कर रही हूँ। और एक बार एक बार ऐसा हुआ था मेरे क-, और ना मेरा जो मैंने आपको डिज़ाइनर बताया कि जिस डिज़ाइनर कोई कपड़ा नहीं पहन रहा था, तो उसका यू नो मैं उनके ना महीने में तीन एक्टर्स देने हैं, मैं उनको आठ आठ बारह बारह एक्टर दे रही हूँ।
हम्म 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 हम्म
और बॉस कह रही है सोनी इतना नहीं देना है, वो हमें इतना पैसा नहीं देता है।
हाँ, हाँ।
मैंने कहा मैं कुछ नहीं कर रही हूँ, वो ब्रांड हर जगह वो फैल चुका है, मैंने फैला दिया है, तो अब सबको पता है कि इसके पास है, तो वो मुझे करते हैं।
हाँ, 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 हाँ।
और मेरे साथ ये होता है कि सैटरडे संडे मैसेज आया है काम का, तो मैं रिवर्ट कर देती हूँ उनको कि हाँ हाँ अब मैं इतने टाइम से ब्रांड का काम कर रही हूँ तो मुझे पता है कि ये पर्टिकुलर स्टफ इस साइज़ में है या नहीं है, ये सोल्ड आउट तो नहीं है, सारी चीज़ें।
हाँ, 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 हाँ।
तो मैं खुद से ही अपने एंड से डील कर लेती हूँ। और अब काम करते करते आपको ही पता हो जाता है कि ये ये जो मेरा डिज़ाइनर है, ये ब्रांड है, ये इसके साथ काम करेगा कि नहीं करेगा, ये इस पब्लिकेशन का करेगा कि नहीं करेगा।
हुँ, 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 हुँ। पर पर मैं सेलिब्रिटीज़ एक और नौटंकी बताता हूँ सेलिब्रिटीज़ की। एक एक स एक मिनिस्टर हैं भारत सरकार में, उनसे रिसेंटली मुझे अवार्ड मिले थे।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो वो एक्स जगह के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है और उस जगह उस जगह का जो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है उस डेवलपमेंट अथॉरिटी का, he is a kind of best friend, right?
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो कई बार उनको बुलाता रहता है और वो वहीं से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म।
तो when I went to take that award, I told him कि याद है आपको? And I was bloody lying.
हाँ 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 हाँ।
याद है आपको वहाँ मिले थे हम लोग, आप आए थे उस फंक्शन। अरे बेटा हाँ, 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 अरे याद है मुझे।
हाँ।
Like you dumbass, I was just joking.
आपने आपने जिस कॉन्फिडेंस से उनको बोला ना ये चीज़, ठीक है, तो ये चीज़ ना मैं करती हूँ अपने काम में।
हाँ, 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 हाँ।
एड्रेस लिखा हुआ है A you know A fifty eight second floor ये गली, तो बोलेंगे मैडम मैं यहाँ आ गया हूँ।
हाँ, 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 हाँ।
मैंने कहा भैया ये उनको पता है एड्रेस, फिर भी वो मुझसे पूछ रहे है। मैंने कहा भैया मैं बहुत ही, अरे आपको नहीं पता, लै-, वही लैंडमार्क लिखा हुआ है, वो जो हॉस्पिटल है उसके वहीं पर ये बिल्डिंग है, वहाँ पर इस टावर पे जाओगे इस फ्लोर पे ये घर है।
हुँ।
तो उनको लगता है कि मैं बहुत ही कुछ इन्फॉर्मेटिव नया बता रही हूँ।
हाँ, पता है मुझे एग्ज़ैक्टली। हाँ, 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 हाँ।
एक चीज़ और होती है, मैंने ना अपने काम में ये सीखा कि ना आपको कभी भी ना, आपने बोला कि ये क्लाइंट की जब आपने बात छेड़ी कि आप कर, कैसे करते हो, तो हम ना एक चीज़ ये भी करते हैं क्लाइंट से कि हम लोग कभी भी जर्नलिस्ट और स्टाइलिस्ट और इन्फ्लुएंसर उनका नंबर शेयर नहीं करते हैं क्लाइंट के साथ, ठीक है, बिकॉज वो कॉन्फिडेंट, वो हमारा you know contact है, आप हमें काम दे रहे हो, मैं करके दे रही हूँ, इतना ही होता है, ठीक है।
हुँ। अच्छा, क्लाइंट के साथ। हाँ, हाँ। हुँ।
और ये चीज़ क्योंकि काफ़ी बार ये होता है कि वो नंबर ले लेते हैं वो काम, क्योंकि ना अब मैं आपके साथ काम करी दो चार महीनों से, आपको पता लग जाएगा कि you know how things work in our field. तो अब कि ठीक है यार मैं खुद ही ट्राई करता हूँ एक दो बार, तीसरी बार तो तुक्का फिट हो ही जाएगा, फिर मैं खुद ही कर सकता हूँ, तो मेरे पैसे बच जाएंगे।
हाँ, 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 हाँ। हाँ, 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 हाँ।
बट काफ़ी बार ये भी होता है कि आप अगर खुद काम कर रहे हो तो स्टाइलिस्ट इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं, बिकॉज उनको पता है आपकी कोई टीम ही नहीं है।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। एंड प्लस प्लस आपको ये नहीं पता कि वो किस पे कितना पैसा माँगेंगे आपसे।
हाँ।
अब जैसे you are there, you know कि इसकी कितनी औकात है।
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
आपको पता है कि इतनी औकात है, इतने ही दिलवाऊँगी मैं इसको।
और मुझे और मुझे ये भी पता है कि ना ये सोर्सिंग वाली चीज़ का पैसा नहीं लगता है, ठीक है, ये इस चीज़ का पैसा नहीं लगता है।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ। हाँ, हाँ।
तो म- मेरे को कोई बोलेगा कि
नहीं, ओवर स्मार्ट बनना हमेशा खतरनाक होता है।
हाँ, तो मुझे पता है इस चीज़ का पैसा है, तो अगर मुझसे कोई डिमांड करता है ना कि you know मैं इस एक्टर को कर रही हूँ इसको तो you know यार पैसे लगते हैं, मैंने कहा इससे बड़ी एक्टर के साथ काम किया है उसने सोर्सिंग पे किया है, तो मैं सोर्सिंग पे ही करूँगी।
हुँ।
और मेरा brand sourcing is like आपने कपड़े पहने, ठीक है, आप एक्टर हो, बिजनेसमैन हो, ठीक है, मेरे पास कोई ब्रांड है, मैंने आपको कपड़े दिए, आपने वो पहना और रिटर्न किया, तो वो जो वो जो प्रोसेस है, आपने किसी से कपड़े उधार लिए और पहना।
व्हाट इज़ सोर्सिंग? जनता के लिए बताइए। So you you have sourced the cloth from the brand. That's sourcing.
हाँ, yes, Yes, yes.
Okay. Hmm.
ये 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 सो ये प्रोसेस जो है इसको हम लोग सोर्सिंग कहते हैं।
Hmm, hmm. उसमें ना एक रुपया दिया किसी को, ना कुछ है, उनको केवल अपने उस ओकेजन के लिए कपड़ा मिल गया।
हाँ। उनको उनका रिक्वायरमेंट था, हम उनकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर रहे हैं यहाँ पर।
हाँ। हाँ, उनको अपने ओकेजन के लिए कपड़ा भी मिल गया और आपका अपना काम हो गया कि वो फोटो टैग हुआ तो आपका काम हो गया।
हाँ, हाँ। हाँ, और मेरे ब्रांड का टैग मिल गया उनके।
टैग वाला हम रह गया है टॉपिक आपका।
हाँ, टैग ये होता है कि अ, अब तो ट्रेंड चल गया है कि ना ब्रांड्स को टैग ही नहीं मिलता है।
टैग करना कितना इंपॉर्टेंट है?
अगर मिलता है तो दे टैग दोज़ जो पेड है या फिर बहुत ही बड़ा कोई डिज़ाइनर है इंडिया का या इंटरनेशनल डिज़ाइनर है, वो उन्हीं को टैग करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
अदरवाइज़ बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो बहुत अच्छे-अच्छे कपड़े बनाते हैं, ठीक है? तो फ़िल्टरेशन यहाँ भी आ जाती है। इसका नाम ना, आपके ब्रांड का नाम ना ये है, बड़ा टैकी सा नाम है, हम नहीं कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
मैंने एक एक्टर को, मेरी डिज़ाइनर है, उसने सोर्स किया था, डिज़ाइन किया था, सोर्सिंग पे था, उसके प्री वेड के लिए उसने गाउन पूरा बनाया था जैसा उसको चाहिए था, कॉल पे लग लग के रोज़ कि ये इतना चाहिए, वो इतना चाहिए, ऐसा फ्लो, ऐसा कट, ये वो।
हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म।
और उसने टैग नहीं किया। एक्टर ने बाद में बोला कि ना यार ये कैसा नाम है, मैं टैग नहीं करूँगी क्योंकि ये नाम अच्छा नहीं है ब्रांड का। तो ये चीज़ें होती है।
ये जो ये नखरे हैं, इसमें मैंने सुना है कि एक्टर्स के तो थे ही नखरे, अब ये नई अ, एक एक अ, एक नया पौधा उगाया है, उसका नाम है इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर।
हाँ। इन्फ्लुएंसर।
मैंने सुना है इनके भाव एक्टर से भी ऊपर हैं, ऐसा है, ऐसा है, सच है ये?
हाँ, हाँ, इनके मतलब इन्होंने ना अब सीखा है सोर्सिंग वर्ड कि सोर्सिंग भी होता है।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
अदरवाइज ये पहले जितने भी कपड़े पहनते थे ना, या तो खुद के होते हैं या इनका खुद का कोई यू नो फ्रेंड डिज़ाइनर है, ब्रांड फ्रेंड है, उनके कपड़े पहनते हैं, या फिर अ, कोई इनको पे कर रहा है और फिर वो कपड़े पहन रहे हैं आपके।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हाँ, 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 हाँ। हम्म, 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 हम्म।
और इनके
हम्म। तो ये एवरेज रेट क्या है लोगों के? मतलब एक गरीब इन्फ्लुएंसर का क्या रेट है और एक अमीर इन्फ्लुएंसर का क्या रेट है?
देखो ढाई हजार से लेकर ना, ठीक है, 20 लाख तक का भी है।
हाँ, हाँ। तो गरीब इन्फ्लुएंसर ढाई हजार रुपए वाला है। हाँ।
हाँ, और कभी-कभी 500 भी होता है।
<laughs>
हाँ, कि ये ब्रांड आपको अ, इतना कंटेंट चाहिए महीने का आपको आपसे।
अच्छा, जब मेरी सैलरी सोलह हजार रुपए थी ना, बहुत पुरानी बात बता रहा हूँ मैं आपको, तब भी मुझे पाँच सौ रुपए की वैल्यू तब भी समझ में नहीं आती थी।
हाँ, हाँ, हाँ।
मुझे पाँच सौ रुपए never meant anything for me.
देखो वो कमाने लग गए थे ना, तो वो 1000-500 वो नहीं, मैं अपने घर में बताती हूँ कि मेरी जैसे-जैसे
तेरे को पता है ये चार सौ रुपए मांग रही बंदी, सीरियसली।
हाँ, मतलब आपने जैसे बोला ना कि आपके लिए जब आप 16,000 की आपकी नौकरी थी तो 500 रुपए आपके लिए बड़ी चीज़ नहीं थी, ठीक है? तो वो क्योंकि आप अर्न कर रहे थे, या 500 रुपए क्या ही होते हैं करके, ठीक है? खर्च कर दिया ये चीज़ें। तो जब मेरी भी जब मेरी धीरे-धीरे सैलरी बढ़ी तो मैं ना उसके हिसाब से ना अपने लाइफस्टाइल भी चेंज, फेस वॉश मेरा, जब मैं अब घर पे सबको पता है ये चीज़ स्टोरी कि जब मैं पापा के पैसे का यूज़ करती थी तो मैं हिमालय का यूज़ करती थी जो 15 रुपए का आता है।
हम्म। अच्छा, हाँ, हाँ।
उसके बाद फिर मेरी आई गेस अट्ठारह हज़ार वाली जब लगी तो मैं clean and clear face wash होता है वो यूज़ करती थी।
हाँ, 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 हाँ। अच्छा।
फिर जब पच्चीस हज़ार रुपये लगी तो मैंने न्यूट्रोजीना का फेस वॉश यूज़ करना स्टार्ट किया, जब पाँच सौ रुपये का आता है, पाँच सौ रुपये हो जाएगा, ठीक है।
क्या बात! हाँ।
उसके बाद जब थोड़े और बढ़े, मैंने कहा ये सब बकवास होता है, मुझे डरमेट के पास जाना चाहिए और अपनी स्किन के अकॉर्डिंग जो मुझे सूट करता है मुझे वो लेना चाहिए।
<laughs> ओह my गॉड!
आपने इन्फ्लुएंसर बोला तो इन्फ्लुएंसर का काफ़ी हद तक इस चीज़ का इन्फ्लुएंस होता है और इन, इन ये पैसे भी इसलिए चार्ज करते हैं बिकॉज दे नो कि मुझे लोग फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, मैं कुछ भी डालूंगा, मैं कुछ भी ब्रांड यूज़ करूंगा।
हम्म, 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 हम्म। मैंने सुना विराट कोहली कितना कितना था ढाई करोड़ था?
नहीं, I guess eight eight C R था
आठ करोड़ रुपया एक पोस्ट डाल post who the hell want to give that kind of money to him?
for for one post. Yes yes.
किसका दिमाग खराब है इतना?
तो वो अगर eight C R you know for one post if he is you know charge कर रहा है, he is charging all because of us, because उसकी बहुत मैसिव फैन फॉलोइंग है।
हाँ। हम्म। वो ठीक है, आई अंडरस्टैंड, बट मैंने आठ करोड़ दे दिया आपको, मुझे क्या मिला?
हम्म।
हाउ वुड आई नो कि आपके मेरा एक्स शूज ब्रांड है, आपने उसको पोस्ट डाल दिया, मुझे कैसे पता चलेगा कि ये आपके पोस्ट की वजह से किसी ने खरीदा है या जो मैंने ये पीआर को पैसे दिए थे उसकी वजह से खरीदा?
हाँ। हम्म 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 हम्म।
How would I know that nonsense?
दो चीज़ें हैं इसमें।
हम्म
आपने बोला पीआर का कैसे, जब आप पीआर को पैसे देते हो ना तो वो उसमें दो चीज़ें का, काम करते। एक होता है पेड कोलैबोरेशन जो क्लाइंट के कंसेंट से होता है। हम अगर कोई आपको एक्टर चाहिए, कोई इन्फ्लुएंसर चाहिए कि मुझे ये काम करना है, तो हम बोलते हैं कि ये एक्टर या इन्फ्लुएंसर ये पेड काम करता है या बार्टर पे काम करता है, आपको इसको इतने हज़ार का प्रोडक्ट देना पड़ेगा या आपको इतना पैसा देना पड़ेगा।
हम्म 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 हम्म
अगर ब्रांड अग्री करता है तो हम आके चीज़ें
अच्छा, बार्टर बार्टर जो जो पच्चा पाँच हजार साल पहले जो बार्टर चलता था वो इनकी इंडस्ट्री में बार्टर चलता है।
कोलैबोरेशन है। हाँ, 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 ऐसा होता है कि ये चीज़ें हो रही है।
<laughs>
एंड जो हमारा ये होता है अ, बार्टर अब अभी भी चलता है, ऐसा आपने बोला कि पहले चलता था, अभी भी काफ़ी जो ढाई हज़ार वाले पेड होते हैं ना, वो अभी भी बार्टर करते हैं। और अभी भी काफ़ी बार है कि अगर आपकी ड्रेस अस्सी हज़ार या नब्बे हज़ार की है तो they do barter. And if you are handling very big brand,
barter means कि मैं अपनी फोटो खिंचवा रही हूँ और वो कपड़ा मैं रख लूंगी और आपको चार्ज कुछ नहीं करूंगी मैं।
हाँ, कपड़ा रख लूँगी मैं, प्रोडक्ट रख लूँगी, वो मग रख लूँगी, जो भी है, ठीक है, वो मैं रख लूँगी एंड मैं आपके लिए reel, Instagram post and story ये सारी चीज़ें दूंगी।
हाँ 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 हाँ
स्टोरी में भी फिल्टर्स होते हैं, नॉर्मल स्टोरी पिक्चर डाल के या you know पीछे से वो डिक्टेट कर रही है वो, या फिर स्वाइप अप स्टोरी, उसका भी अलग-अलग चार्ज होता है।
एक आपने मेरे लिए कराई थी किसी लड़की से भाई साहब, मैंने बोला क्यों ही कराई आपने?
पैसे दिए आपने?
I have I have no idea क्या हुआ था, इनको पता था क्या हुआ, बिहाइंड द स्टोरी इनको मालूम होगा।
अच्छा।
आई वाज लाइक अरे बाप रे क्यों ही कराई, बट मैं समझ रहा हूँ कि कैसे, अब मैं ज़्यादा समझ रहा हूँ after talking to you for this long, now I am understanding how tough it is for you to get things done.
हाँ। hmm, हम्म।
Now when I will give you my work I will be more of a कि नहीं नहीं इसकी साइड भी समझ गया हूँ मैं कि इसकी साइड में क्या क्या इश्यूज आते हैं।
हाँ। हाँ, और जो मुझे इश्यू आ रहा है ना वो ब्रांड को बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है सुनने में।
हाँ नहीं मेरे में है इंटरेस्ट। चलो अगला टॉपिक पे आते हैं।
हाँ।
इम्पैक्ट मेजर कैसे करोगे अपने उसके लिए कि आपने जो बनाया उसका इम्पैक्ट क्या हुआ?
हम्म। सी पीआर का क्या होता है ना, जब भी कोई ब्रांड ऑन बोर्ड आता है तो आप किसी भी PR you know through PR, अच्छा पीआर में ना काफ़ी ब्रांड को ये होता है कि PR is you know sale purpose, मैंने इस एक्टर को पहना दिया, उसको पहना दिया, आपके ऑर्गेनिकली फॉलोअर्स बढ़ जाएंगे और, अ, hmm.
हम्म, हम्म। नहीं एक minute, I am sorry to stop you, but because in lot of people, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हमारे शो देखते हैं जो गाँव में हैं।
हाँ।
पीआर का मतलब ये होता है, let me explain this to them, PR का मतलब होता है पर्सनल रिलेशनशिप।
hmm. रिलेशनशिप, यस।
ये लोग क्या करते हैं, जैसे शाहरुख खान है, ठीक है, वो कहाँ पे कौन सी फोटो खिंचवा के किस पेपर में क्या कब छपेगा, इसका जो काम है वो उनका पीआर करता है।
हाँ।
वो खुद नहीं फोटो जा डालते हैं कि इसमें डाल दो इसमें डाल दो, वो उनका पीआर करता है।
हम्म, हम्म, हम्म। Right.
उनके पीछे एक टीम होती है, I don't know कितने लोगों की होगी, एक टीम होती है उनकी जो उनके फोटोज को टीवी पे आपको जो जो दिख, जहां भी दिखते हैं वो, वो खुद नहीं डाल रहे होते, उनकी पीआर की टीम डाल रही होती है।
PR team डाल, social media team, PR team collaboration, हाँ, पीआर टीम उनके लिए काम लेकर आती है एंड मैनेजर्स जो है ये भी कुछ हद तक यही काम करते हैं, they manage their dates and कि इस डेट पे डलेगा उस डेट पे डलेगा, या वो भी कोलैबोरेशंस लेकर आते हैं, paid collaborations.
हाँ, कौन? social media अब तो नई बदल गई है। हाँ, हाँ, हम्म, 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 हम्म,
And social media team होती है, they you know guide influencers and actors. अब तो इन्फ्लुएंसर्स भी मैनेजर्स रखते हैं और सोशल मीडिया टीम रखती है, एंड वो बोलते हैं कि आपका ये पोस्ट जाएगा, तीन रील के बाद एक स्टैटिक जाएगा या चार स्टैटिक के बाद एक रील जाएगा, तो सोशल मीडिया टीम डिसाइड करती है।
हम्म, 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 हम्म। हाँ, इम्पैक्ट बता रही थी आप।
इम्पैक्ट ये होता है कि फर्स्ट ना काफ़ी लोगों को तो ये लगता है कि हमने पीआर लिया है तो हमारी सेल्स होगी, नहीं, PR is just a branding.
हम्म, हम्म,
आपको यहाँ पे सिर्फ सौ लोग जानते हैं, थ्रू पीआर आप ग्लोबली you know famous हो सकते हो।
हम्म।
आपके पेज पे हर एक बड़ा एक्टर आ रहा है, हर एक बड़ा इन्फ्लुएंसर आपके साथ काम कर रहा है, उसमें भी दो कैटेगरी है, आपने पेड किया है, बार्टर किया है या सोर्सिंग पे काम किया है, right. Even with media coverages also, उसमें भी बार्टर सिस्टम होता है। आपका कोई फूड है या कुछ भी, uh, आपका मेकअप ब्रांड है और ज्वेलरी है, कुछ भी है, तो दे यूज़ योर स्टफ, वो रखते हैं अपने पास and then they will do some review और इंटरव्यू और जो भी स्टोरी होती है, ये चीज़। तो ये हर तीन कैटेगरी होती है।
कभी कभी वो आया आपका conflict of interest and morality, कि आपको पैसे तो अच्छे मिल रहे हैं बट आपको ऐड करनी है जुआ खेलने की।
हम्म। हाँ।
कभी मोरालिटी का आया आपके दिमाग में कि आपको पैसा तो ब्रांड अच्छा दे रहा है पर ब्रांड जुआ खिलवा रहा है?
देखो पैसे, हाँ, एक बार, एक बार ऐसा हुआ था।
अच्छा हुआ था, हाँ हाँ।
हाँ, एक बार ऐसा हुआ था और का, काफ़ी बार ना कुछ नहीं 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 नहीं, वो तो शुक्र है हम मैंने मैं एजेंसी में काम करती थी, मैंने कहा हे भगवान ये क्लाइंट ही चला जाए, मैं तो मुंह दिखाने लायक नहीं रहूंगी अगर इसका पीआर।
और आपने मॉरल कॉम्प्रोमाइज कर लिया और हमने पैसे दे। <laughs> अच्छा। अच्छा।
काफ़ी बार कुछ कुछ चीज़ों का ऐसा पीआर होता है, मतलब बीइंग अ गर्ल हम शर्माते हैं कि आप कैसे ही बात करोगे जर्नलिस्ट।
सेक्सुअल प्रोडक्ट्स एंड ऑल।
हाँ, ऐसा।
अच्छा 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 अच्छा, हाँ।
तो मैंने कहा इसका क्या बोलूँगी कि आप रिव्यू कैसे करोगे इसको, इंटरव्यू कैसे, मैंने कहा ये तो बहुत ही वो है।
<laughs>
एंड पीआर में भी बहुत सारी कैटेगरी होती है, फाइनेंस की होती है, रियल एस्टेट की होती है, पॉलिटिशियन का आप कर रहे हो या किसी बिजनेसमैन का, फिर देन हमारा आता है lifestyle, makeup artist, makeup brand, beauty brand, designers वगैरह, ये सारी चीज़ें।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हुँ, हुँ।
आपने पूछा इम्पैक्ट कैसे होता है, इसमें मैंने आपको बताया कि पीआर ना, पीआर के थ्रू आप सोचोगे ना कि मैं पच्चीस हज़ार रुपये महीने का खर्च करूँ, मैं अब एक महीने में स्टार बन जाऊंगा, नहीं।
हुँ, हुँ। हाँ, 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 हाँ।
इनिशियल मंथ होता है थ्री मंथ्स का, जिसमें बीइंग अ पीआर वो भी देखते कि जो मेरे पास ब्रांड है वो कैसा चल रहा है मार्केट में। मेरे पास कुछ कुछ ऐसे भी ब्रांड्स आए हैं जो मुझे बहुत अच्छा पैसे दे रहे हैं, चालीस हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये दे रहे हैं, एंड uh, उनके कपड़े बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। अच्छा।
और वो वेट भी करने को रेडी है कि कोई बात नहीं हम वेट कर लेंगे ये वो, पर उनके कपड़े कोई पहन ही नहीं रहा है। And this is very you know tough कि
अच्छा। सो अब do you go back and give feedback to the brands कि यार कपड़े ही घटिया हैं तुम्हारे, रहने दो, क्यों बना रहे हो?
मैंने ना ऑफिस में किया था एक बार ये, मेरा बॉस ऑफेंड हो गया था।
अच्छा। <laughs>
वो बहुत ही इतने तड़क-भड़क कपड़े थे, तो मैंने कहा समझ ही नहीं आ रहा है क्या है ये वो ऐसा। तो ना फिर बॉस ने बोला कि सोनी मुझे ना आपसे रिव्यू चाहिए। उन्होंने ऑनेस्ट रिव्यू बोला और मैंने कुछ ज़्यादा ही ऑनेस्ट बोल दिया। बोला कि आपको क्या लगता है, you know what do you think?
अच्छा कुछ लोग ऐसे बकवास नहीं करते कि टेल मी ऑनेस्टली, और जैसे ऑनेस्टली बता दो उनकी सुलग जाती है।
हाँ। हाँ, अगले दिन से वो
ये तो टेल मी ऑनेस्टली, अरे बोल दिया ऑनेस्टली। <laughs> हाँ बात करता हूँ तेरे से। सीरियसली?
ऐसे ही हुआ था। और अगले अगले दिन से ना फिर मैंने कहा नहीं नहीं, मैंने वो मजाक में बोला था। उन्होंने बोला कि ये कपड़े कैसे इस डिज़ाइनर के।
हाँ। हाँ।
मैंने कहा सच बताऊँ? बोला हाँ हाँ प्लीज़ सच बताओ, बीइंग अ पीआर आप लोगों से डील करते हो तो कैसे। मैंने कहा कोई पैसे भी देगा ना मुझे ये कपड़े पहनने के लिए, मैं तब भी नहीं पहनूंगी।
But but that's where the difference is, that's where the difference is. जरूरी नहीं है कि जो इंटेलिजेंट आदमी कपड़े ना पहने वो एक गधा भी ना पहने।
हाँ हाँ। हाँ।
और यही रीजन है कि कई बार कुछ चीजें चल जाती है और हमें लगता है कि चला कैसे यार ये, कितना वाहियात है, चल कैसे सकता है, और चल रहा होता है।
हाँ, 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 हाँ। हाँ, ये चीज़ ना जब मैंने ये चीज़ अपने बॉस के सामने बोला कि यू नो कोई पैसे भी दे तो भी नहीं पहनूंगी, तो
हम्म। क्या बात है, वाह, ये हुई ना ऑनेस्टी।
उसके तीन महीने बाद मैंने जॉब छोड़ दी थी। <laughs> क्योंकि मुझे मुफ्त के पैसे कभी नहीं चाहिए। उसको हेमा मालिनी नहीं पता है, उसको ये एक्टर नहीं पता है, वो हाँ, मैं बैठी हुई मैं बहुत अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज ला रही हूँ।
अच्छा वही वाला जो, हाँ, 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 हाँ। हाँ, मतलब it's like, it's like गंजा बॉस बोले कि मेरे बाल कैसे लग रहे हैं, you will be like
हाँ, और मेरे को ना वो टाइम पर पैसे दे रहा है और मेरा वो मेरे काम से भी इम्प्रेस हो गया। मैं आई ऑफिस में, उन्होंने बोला कि ना you know we are not very confident कि आप काम करोगे कि नहीं करोगे। तो मैंने कहा आपने मेरा वर्क पोर्टफोलियो चेक किया कि मैंने किस किस एक्टर के साथ काम किया है?
तेरी तो माँ की, चेक किया तो ना मैंने, बहन को जानता नहीं है।
हाँ, मैंने कहा दे नो मी, मैंने कहा they know me by my face and by name.
हाँ, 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 हाँ।
अगर सोनी कुछ भेज रही है, सोनी ने बोला है ना दो बजे तक कपड़े मिल जाएंगे, बारह बजे मिल जाएंगे, लेकिन दो एक नहीं होगा, ठीक है, ये चीज़।
हाँ, हाँ।
तो अब उन्होंने बोला कि अच्छा ठीक है। तो बोला मेरा एक ब्रांड बड़ा क्राइसिस में है, आप इसकी कवरेज करवा दो कि ढाई महीने से कवरेज नहीं आई है इसकी।
हम्म, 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 हम्म।
मैंने कहा टुडे इज सैटरडे, अब मंडे को आप मुझे डिटेल्स दो, ट्यूसडे को न्यूज़पेपर में कवरेज आएगी।
क्या बात है।
और वही जो जर्नलिस्ट जिसकी मैंने ना कभी शक्ल देखी ना कुछ, मैंने मैंने मेल किया, और उसके बाद मेरी नेक्स्ट डे स्टोरी आई, मैंने ऑफिस में फिर स्निप भेजा, पूरा ऑफिस उछल रहा है, बस कवरेज आ गई, कवरेज आ गई, ढाई महीने में पहली बार कवरेज आ गई हमारी।
अच्छा। <laughs> मिस्टीरियस फ्रेंड्स ऑफ योर्स, हाँ, हाँ।
वरना मैंने वहाँ रियलाइज़ किया कि ब्रांड बहुत बड़े-बड़े अच्छे-अच्छे ब्रांड है, बट अब ब्रांड को नहीं पता है कि क्या-क्या चीज़ें हो रही है पीआर में। और काफ़ी बार क्या होता है, छोटी एजेंसीज काफ़ी इनसिक्योर होती है अपने एम्प्लॉय को लेकर कि ये बहुत स्मार्ट है या ये बहुत ही मतलब you know convince कर लेता है चीज़ों को, इसको पता है अपनी बात कैसे मनवानी है, चीज़ें कैसे करनी है, इन्फ्लुएंस कर देता है, तो हम क्लाइंट से बात ही नहीं करवाएंगे, हम कोऑर्डिनेट करेंगे।
हम्म हम्म हम्म।
एंड वो कभी ब्रांड को सच्चाई नहीं बताते हैं कि आपके ढाई महीने से कवरेज क्यों नहीं आ रही, आपके कपड़े क्यों नहीं यूज़ हो रहे हैं, वो कुछ भी बहाना मार देते हैं, एक्टर के ऊपर ब्लेम कर देंगे, ब्रांड को कभी नहीं बोलते।
हम्म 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 हम्म। हाँ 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 हाँ। हम्म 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 हम्म।
बट मुझे लगता है कि आपको ब्रांड को ही बताना चाहिए।
Ideally, ideally the feedback should be very open.
हाँ।
They have you given feedback to Dibaco people कि यार ये मजा नहीं आ रहा है?
हाँ, yes. हाँ, हाँ, ये क्योंकि मुझे बताना वो इम्पोर्टेंट है बिकॉज़ आप एक महीना होल्ड करोगे।
हाँ हाँ। अच्छा दिबाको वाले कैसे हैं आपके साथ, specially the owner, I mean how is she, is she okay?
मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है उनके साथ काम करके, मतलब इट्स लाइक कि वो मतलब she is very easy going lady की हमने ये बोला है वो समझ भी जाती हैं कि यू नो ये प्रॉब्लम आ रहा है या आपने जो इन्फ्लुएंसर मुझे बोला है, but she don't work on barter basis और ये वो पेड ही करती है ऐसा है।
हाँ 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 हाँ। hmm hmm हम्म हम्म। वो पेन नहीं होता कि अरे यार यही करवाओ, because you know I know her, I know her, but you know.
हाँ, हाँ। ऐसा हाँ, मैं महीने के मुझे 7 या 8 व्लॉगर्स देने होते थे, मैं उनको महीने की 8-8 12-12 अपॉर्चुनिटीज़ भेजती थी और और काफ़ी बार मैं मही दिन की 25-25 प्रोफाइल्स भेज रही हूँ उनको, उसमें सिर्फ एक सेलेक्ट हो रहा है।
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
मैंने कहा 25 में से आप ना 20 सेलेक्ट करो क्योंकि उसमें से ऑलरेडी 5-4 क्विट कर देंगे फॉर सम रीज़न, उसके बाद हमारे पास फिर 10 बचेंगे, हम 10 हाँ, फिर हम 10 को करेंगे ना तब जाकर हमारे वो जो महीने का जो 30 डेज का साइकिल होता है ना, 10 में से 4 लोग करेंगे, फिर 4 लोग आगे करेंगे, या मे बी काफ़ी बार ऐसा होता है डिबागो के साथ ऐसा होता है कि आज शाम को 6 बजे ब्लॉगर पोस्ट करने वाला है और 6:30 तक पोस्ट ही नहीं हुआ है।
<laughs> हाँ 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 हाँ। हाँ मतलब टॉप टेन जैसे। हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म। अच्छा इसका भी टाइमिंग, अच्छा टाइमिंग भी होता है आप लोगों का कि इतने बजे पोस्ट पोस्ट करोगे आप?
हाँ, हाँ, हाँ। वो अब पीआर के ऊपर नहीं होता, वो एक्टर्स और इन्फ्लुएंसर के ऊपर।
हम्म हम्म। बट दे टेल यू कि मैं पोस्ट करूंगी इतने बजे।
हाँ, मैं आज कर दूंगी पोस्ट, मैं इतने बजे पोस्ट कर दूंगी, तो हम वेट कर रहे होते हैं कि कब होगा, कब होगा पोस्ट, ठीक है।
अच्छा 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 अच्छा।
एंड रियलिटी शोज में हाँ, कि कब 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 होगा, कब होगा।
अच्छा ब्लडी डिफरेंट इंडस्ट्री यार, मैंने पहली बार इतनी इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन है ये।
एंड काफ़ी बार होता है वो एंड टाइम पर बोल देते हैं, सॉरी आज पोस्ट नहीं कर रही, मैंने शूट ही नहीं किया।
हम्म।
मैंने कहा क्या आपने मुझे परसों बोला था कि आपने शूट कर ली है, एडिट कर लिया है, सब कुछ हो गया, आपने मुझे फाइनल वीडियो नहीं दिखाया और आप कह रहे हैं कि शूट।
एडिट कर ली।
मैंने कहा मैं, मैंने ब्रांड को बोला है कि आप पोस्ट कर रहे हो। और ऐसा ना मेरे साथ डिवाको के साथ भी बैक टू बैक 3-4 बार हुआ। उन्होंने बोला कि हाँ मैंने शूट कर लिया है, कर लिया है, 2 बजे कर दूंगी पोस्ट, 3 बजे कर दूंगी, वो नेक्स्ट डे कर रहे हैं पोस्ट।
हम्म।
एंड फिर ऑफ कोर्स जो टीम होती है वो अपना जो ग्रिड होता है सोशल मीडिया को प्लान करके चलती है कि आज कंटेंट आएगा, ये आएगा, वो।
हम्म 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 हम्म
तो इसलिए जब मैंने आपको बोला ना कि बीस पच्चीस में से एक सेलेक्ट हो रहे हैं।
कितने माइन्यूट लेवल पे काम हो रहा है भाई साहब, मतलब पहली बार देख रहा हूँ मैं।
हाँ, और बैकअप रखने पड़ते हैं आपको इसमें।
हाँ, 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 हाँ।
अगर इसने क्विट किया तो मेरे पास एक दूसरा इन्फ्लुएंसर होना चाहिए, या फिर अ, मुझे बिजनेस वर्ल्ड आनी है अपने क्लाइंट के लिए, तो अगर उसने बोला कि मैं अगले महीने स्टोरी करूँगा आपकी, इस महीने मैंने इनपुट्स ले लिए पर मैं अगले महीने करूँगा, तो आपको इस महीने तो काम करना है ना, तो आपको चार बैकअप और रखने पड़ते हैं।
अच्छा, कौन सा ऐसा इन्फ्लुएंसर या एक्टर है लाइक द द वन जिसके पास आप जाते ही जाते हो कि ये तो कर ही देगा, छोड़ो यार ये, डोंट नेम इट, बट है ऐसा कोई जिसमें लगता है कि कोई नहीं करेगा तो इसको बोल ही दूंगी मैं, इतनी इतनी अच्छी बनती है मेरी इससे।
हम्म। हम्म। हाँ, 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 एक दो है इवन एक्टर्स, कुछ-कुछ मेरे एक्टर्स हैं जो मुझे लग रहा होता है ना कि मेरा कोई कपड़े नहीं पहन रहा, and she is quite famous, अभी उसकी शादी भी होने वाली है, तो मैं उसको डायरेक्ट मैसेज कर देती हूँ, you know I have this brand और दैट ब्रांड करना है आपको, ये मेरे पास मेकअप आर्टिस्ट भी है।
एक दो हैं, अच्छा। हाँ, हाँ।
तो शी वाज लाइक हाँ हाँ मुझे कपड़े भेज दो ये, और ना मुझे अब क्या होता है, मेरा जो काम है ना मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये मुझे स्टार्टिंग में बोलना चाहिए था कि PR is third party work, मेरे हाथ में नहीं है, ठीक है, ये मेरे हाथ में नहीं है, मतलब
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, दैट्स ट्रू. हम्म। मतलब आपका केवल काम बीच में पिसने वाला है या बीच में, हाँ, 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 क्योंकि ब्रांड भी सुना रहा है, वो भी सुना रहा है।
हाँ, इस दर का सुनो, उधर का सुनो, इसकी इसको सुनाओ, फिर इसका दोनों का, हाँ, और दोनों की ओपिनियन अलग-अलग है, तो you know how to sort this stuff कि भाई दोनों ही बात नहीं मान रहे, कैसे करना है।
अच्छा, the, the very reason why you listen to the, to the brand is because they are not the fakers.
hmm.
They're paying you.
हाँ, हाँ, Yes.
Most of them, these people are the fakers, right? They are the one who fake.
right. हाँ, वैसे कुछ-कुछ एक दो ब्रांड्स ऐसे भी है मेरे।
<laughs>
पैंटीन की एड के लिए मेरे पास अपॉर्चुनिटी आई थी and I guess,
Pankaj वो वीडियो ढूंढना है उसका वाला, हसन मिनाज वाला।
I guess she is Miss World और मिस यूनिवर्स, उसका आया था पैंटीन के ऐड के लिए, शी नीड वाइट ब्लेजर, क्योंकि वो पूरा वाइट का था।
हाँ। अच्छा। हाँ, हाँ।
एंड उन्होंने बोला था कि एड वगैरह में ना कभी, अ, आपको पोस्ट नहीं मिलता बिकॉज वो ब्रांड पे कर रहा होता है, तो, अ, एक्टर्स पे नहीं करता, मतलब ना ही पे करता है ब्रांड को, ना ही टैग करता है, बट वो ले लेते हैं।
हम्म, हम्म।
एंड वो बोलते हैं कि ना आप वो वीडियो यूज़ करते हो सकते हो अपने सोशल मीडिया के लिए, फोटोज़ यूज़ कर सकते हो।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ब्रांड ने बोला मुझे तो चाहिए ये एक्टर, मैंने कहा क्या करें अब, ऐसा ब्लेजर चाहिए उसको। तो ना किसी उसमें रहती हैं, सूरत में रहती हैं, एंड दिल्ली नहीं है कि हर दो गली के बाद ज़ारा और ये सब है, वहाँ पर ऐसा नहीं है।
हम्म, हम्म।
तो उन्होंने बोला अहमदाबाद में ज़ारा का स्टोर है, वहाँ पर ये ब्लेज़र मिल जाएगा इतने का, मैं वो टैग हटाकर अपना डाल के भेज दूँ।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
अब मैं मना भी नहीं कर सकती, ठीक है।
ओ हो हो।
और मैंने कहा, न-, मैंने फिर मैंने ना उनको थोड़ा, मैंने कहा नहीं नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए, देखो उनकी हाथ की सफाई अलग है, आपकी, मैंने कहा आपका इम्पैक्ट कैसे पड़ेगा, आप इतने बड़े डिज़ाइनर हो, आपका यू नो बेंचमार्क अलग है, उसका अलग है। तो मैं किसी तरह वो हो गई कन्विंस कि हाँ हाँ सही कह रहे हैं, नहीं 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 करना चाहिए।
हाँ। हाँ, हाँ।
तो उन्होंने, और उनका ना रूल है, मतलब मैं क्यों ही जाती हूँ उनके पास, उनका रूल है, उन्होंने जब जब एक्टर के लिए कस्टमाइज स्टफ किया है ना, उनका कोई नहीं पहना है।
हम्म, हम्म।
उनके पास जो रेगुलर, अ, कपड़े हैं, जो रेगुलर गाउन है, वो चीज़ें, अ, यू नो सोर्स हो जाती है, but when she customize for any specific event और फॉर एनी अदर एक्टर,
अरे बाप रे। हाँ, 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 हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
फ़ोटो में कुछ और होता है, ठीक है? और बन के कुछ और आता है क्योंकि you know she is from Gujarat तो वो कोक को कोक नहीं बोलती, कॉक बोलती हैं, ठीक है? और कभी-कभी मुझे उनसे बात कर बात करते-करते मैं भी उनकी उसमें ढल जाती हूँ। मैंने काफ़ी टाइम अभी ना जैसे अभी जैसे काफ़ी 2-3 कलर्स काफ़ी ट्रेंड में पाउडर ब्लू अ, लाइलाक होता है, है ना? तो अ, मेरी अ, हमें बिग बॉस के लिए कुछ सोर्स करना था तो डिज़ाइनर ने बोला कि स्टाइलिस्ट ने बोला ये डिज़ाइन है, ये बनाना है इस कलर में, तो बोला ठीक है। तो she is she is from Gujarat तो उसने बोला लिलियाक कलर जो है <laughs> और मैंने और मैं ना अब मुझे वो वो दिमाग में जम गया कि ये तो मैं स्टाइलिस्ट को भी कह रही वो जो लिलियाक कलर <laughs> तो फिर ना मैं ना बहुत ऐसे मुझे लगा नहीं, नहीं ये ना खराब बोल रही है, ऐसा नहीं होता।
<laughs>
फिर ना मैं फिर ना मतलब मेरी ना स्टाइलिस्ट से इतनी बनती है, मैं उनको बोल देती हूँ, मैं कुछ अगर गलत बोल रही होती हूँ ना, तो आप मुझे सही कर दिया करो कि मैं ऑफेंड नहीं होंगी कि आप मुझे टोक रहे हो।
हाँ, हाँ, हाँ। सही हाँ, हाँ, दैट्स ट्रू. हाँ, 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 हाँ।
क्योंकि मैं तो बचपन से बिलो एवरेज हूँ, रोड क्रॉस करना नहीं आता।
हुँ।
आप ज्ञान दोगे मैं ले लूँगी कि हाँ, हाँ, मैं ही गलत हूँ, मैं सही नहीं हूँ, आप सही बोल रहे हो, ऐसा। तो बोला कि अच्छा तो मैं मतलब ऐसा होता है, तो वो बोलती कुछ और है, बनता कुछ और है और जाता कुछ और है और फिर यूज़ नहीं होता, सोनी इतना पैसा खर्च किया, यूज़ ही नहीं हुआ।
हाँ, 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 हाँ।
अब मैंने बोला आपको कुछ और।
उनको जैसे नहीं होता जैसे वो नहीं होते जो म्यूज़िक में नहीं हम बैठे होते हैं वो बंदे जो अ, जो जैसे वो जो बैठा था अ, जो आनंद महादेवन क्या नाम है उसका? कौन-सा महा शंकर महादेवन।
शंकर हाँ।
When he is you know music host नहीं करते हैं तो बीच में नहीं ऐसे अचानक जजेस आ गए थे ऐसे जो बहुत रूड हो जाते थे कि बेटा सब कुछ करना बस गाना मत गाना।
हाँ, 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 हाँ। हाँ, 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 हाँ।
So you should tell that lady कि मैम सब कुछ करो बस कस्टमाइज़ मत करो।
गाना मत गाना। हाँ, मैं मैंने मैंने तो ना उनका मैं बड़े आराम से मैंने कहा फिर ना मैं उनको ये नहीं बोलती कि आपका डिज़ाइन खराब है। मैं कहती मैंने कहा अब जो भी उनका नाम है मैं उनको जी करके बोलती हूँ। मैंने कहा अ, ये अरे ये सब होते ही ऐसे हैं, एक्टर और स्टाइलिस्ट होते ही ऐसे हैं। आपको तो पता ही है ना, छोड़ो अभी हम इनके लिए कस्टमाइज़ ही नहीं करेंगे कभी। जो हमारे पास है हम उसी को हम इनके हिसाब से हाँ, मैंने कहा कि अब हम उनके हिसाब से काम क्यों करें जो हमारा डिज़ाइन है।
अच्छा that's what you tell her. हाँ, हाँ। हाँ, थैंक गॉड वो कभी नहीं बोल रही है ईमानदारी से बताओ, बी ऑनेस्ट otherwise you will she she will fire you.
हाँ, हाँ, नहीं, नहीं मैं तो देखो मैं एजेंस मैं मैं एजेंसी में थी, तो मुझको था कि बोलने में क्या जा रहा है, उसके बाद तो नहीं।
अच्छा उसके अच्छा ये क ये कब-कब एहसास होता है कि there there might be some people with whom you know कि इनसे ऑनेस्टी ही काम आती है, कि इनको हाँ।
hmm. अच्छा जो मेरे जो अभी क्लाइंट्स हैं ना, मैंने उनको इतना तो इस तरीके से मैंने उनका माइंड किया हुआ है सेट कि मैं उनको बता देती हूँ कि यू नो ये ऐसा है वैसा।
हुँ, हुँ, हुँ।
और कभी-कभार मैं खुद बोल देती हूँ यू नो ये बड़ी एक्टर है बट ये ना स्टाइलिस्ट पे मांग रही है इतना 15,000 10,000 तो दे देते हैं ना, अगर हम यूजुअली इसको देंगे तो यू नो इतना खर्च इतना लाख ले लेगी वो, ये तो हज़ार में काम हो रहा है तो दे देते हैं ना, बार्टर पे भी नहीं हो रहा, पैसे जा रहे हैं तो दे तो सोर्सिंग वगैरह हो जाएगी, अच्छी रीच मिल जाएगी, ट्रेंड में भी एक्टर।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
तो she was like कि ठीक है ठीक है ऐसा कर दो।
हाँ, तो अभी आप मैक्सिमम अपने क्लाइंट से ईमानदारी कर लेते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ।
अच्छा, अभी तक सबसे ज़्यादा नखरे वाले इन्फ्लुएंसर कौन है?
बिना नाम लिए।
मैं ऐसे नाम तो नहीं बोल सकती और एक नाम तो है ही नहीं।
अच्छा सारे नखरे वाले इन्फ्लुएंसर्स हैं।
सारे ऐसे ही हैं।
चलो ठीक है। और
मैं तो फिर उनको छोड़ती नहीं अगर उन्होंने बोला कि इस डेट पे मैं कर दूँ हाँ, मैं उनको झाड़ देती हूँ।
हाँ, हाँ। But you also get angry with them. हाँ, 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 हाँ।
हाँ, मैं उनको झाड़ देती हूँ।
अच्छा आप उनके नखरे नहीं सुन बर्दाश्त करते हो।
मैं मैं नहीं सुनती मैं नहीं सुनती।
भाई इतने बड़े आप हो गए हो कि हाँ, हाँ।
मैं मैं मतलब मेरा सिंपल सा है, यू नो आप जब तक मेरे से अच्छे से हो मैं फुल कर रही हूँ।
हाँ, हाँ। बट आप इतने जैसे नहीं कि आप you have reached a place जहाँ पे आप सुना सकते हो।
हुँ। हुँ। हाँ, हाँ, हाँ। मैं उनको बोल देती हूँ अभी कल ही परसों मेरी वॉइस नोट पे उसको बोल रही थी, सुबह 11 बजे बोला हाँ, हाँ, लिखने में फ़ील ही नहीं आएगी उसे कि क्या लिख रही हूँ।
हाँ। हुँ, हुँ। अच्छा मतलब डाँट भी तुम वॉइस नोट में भेजती हो? अरे यार! पर पर वॉइस नोट में डाँट भेजना डाँट तो सुनाने में मज़ा आता है कि उठा फ़ोन अभी बताती हूँ तेरे को मैं।
फ़ फ़ जब गलती होती है ना इन इन्फ्लुएंसर की, फ़ोन नहीं उठाते वो, नहीं फ़ोन नहीं उठाते हैं।
हाँ, हाँ। अच्छा फ़ोन नहीं उठाते?
इवन स्टाइलिस्ट भी नहीं उठाते, तो मैं रात को साढ़े 10 बजे, 11 बजे अपने भाई के फ़ोन से करती हूँ।
अच्छा। अच्छा दैट्स why you like you take भाई का फ़ोन दे, पड़ोसी का फ़ोन दे, कैसे नहीं उठाएगी?
हाँ, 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 ऐसा, ऐसा, ऐसा।
अच्छा।
तो फिर मैं बड़े टॉन्ट से मैंने कहा आपने ये बड़ी जल्दी फ़ोन उठा लिया, मैं 4 दिन से कर रही हूँ, मेरा तो नहीं उठाया। सोनी मैं यहाँ थी वहाँ मैंने कहा मैं आपको फ़ॉलो कर रही हूँ इंस्टाग्राम पे और आप ये सारी चीज़ें कर रहे हो, आप बोल रहे हो आप बीमार हो। तो एक ए एक थी एक मैं लास्ट ईयर की स्टोरी बताती हूँ।
हाँ, हाँ।
मैंने इतनी जासूसी करी मैंने इतनी जासूसी करी, मैंने स्ट अ, एक्टर जो एक्टर कह रही हूँ सॉरी जो अ, you know अ, वो है इन्फ्लुएंसर है, डिज़ाइनर की इंटर्न को उसके घर भेजा कि तू सच में चेक करके आ वो घर पे है कि नहीं है।
पानी दे दे यार, पानी दे दे भाई, हाँ। हुँ, हुँ। अरे बाप रे!
वो बोल रहे हैं मेरे बैक में दर्द है, मैं आगरा में हूँ, मैं आज आ रही हूँ, मैं कल आ रही हूँ। मैंने कहा मुझे मेरे को नहीं करना है, पोस्ट वगैरह कुछ नहीं चाहिए, कपड़े रिटर्न कर दो, ठीक है?
हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ।
और फिर बोला कि ठीक है मैं आज आ रही हूँ, कल आ रही हूँ। मतलब मैं इतना मान गई, मैंने कहा अब मैं अपने पैसे खर्च कर लूँगी कोरियर के, तू एड्रेस भेज मुझे, मैं रिटर्न करवा लेती हूँ।
हुँ, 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 हुँ।
नहीं, नहीं मैं कर लूँगी ये वो ऐसा-ऐसा करके फिर बोला कि ना मैं घर पे नहीं हूँ, तो उसका ना मेरे पास एड्रेस था। तो और ना जो उसकी टीम थी डिज़ाइनर की वो नोएडा ही रहती थी। मैंने कहा संडे को जाओ इस एड्रेस पे, जो भी ऑटो-वॉटो खर्चे लगेगा मेरे से लेना, आप जाओ और चेक करके आओ कि क्या है वहाँ पर।
हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ।
तो लैंडलॉर्ड से बात करी मैंने।
हाँ, हाँ, हाँ।
मैंने कहा हाँ, ये नाम की लड़की थी यहाँ पे, वो कहाँ है? तो बोला हाँ, वो ना यहाँ पर नहीं है। तो चलो ठीक है, ये तो बात सच हो गई जेन्युइनली कि अ, you know वो घर पर नहीं थी, दिल्ली में नहीं थी, नोएडा नहीं थी, वो अ, आगरा थी, पर उसे कोई बैक पेन नहीं होता, उसको कुछ डेंगू नहीं था, वो रोज़ जिम कर रही है और वीडियोज़ डाल रही है, ठीक है।
हुँ। हाँ, हाँ। हुँ। हाँ, हाँ, हाँ। हुँ।
और फिर जब वो घर आई मैंने उसको मैंने उससे आउटफिट वगैरह मंगवाया और फिर ना उसने 1 डेढ़ महीने बाद ना दोबारा मैसेज किया, hi Soni I need stuff for this event. मैंने कहा my last experience was very fruitful so I would like to skip this opportunity. तो she was like अच्छा ठीक है, ओके।
Sarcasm at its best.
हाँ, मतलब ये वैसा
मतलब ऐसा सरकैज़म भाई साहब। अच्छा चलिए हायर हाई एक्सपेक्टेशन जो होती है मतलब मैं कि मतलब जैसे एक वो शाहरुख खान वाला वीडियो चला ना वो वाला एआईबी वाला जिसमें नहीं बोलता शाहरुख खान की कि मतलब कोई बिस्किट वाले आए थे मेरे पास वो बोलते हैं कि बिस्किट जब ऐसे खाना है ना आपको तो ऐसे खाओ कि उसमें लगे कि 40 साल का आपका जो सक्सेस है ना वो एक बाइट में आपके नज़र आ जाए।
ब्रांड को ना देखो मुझे ऐसा लगता है हुँ। हाँ, ये मैंने देखा हुआ है, ये मैंने देखा। हाँ, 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 हाँ। ये ये मैंने वीडियो देखा हुआ है।
देखा है ना एआईबी में शाहरुख खान का वीडियो है और एक शाहरुख खान बोलता है कि बिस्किट तो यार ऐसे खा लूँगा, ऐसे खा लूँगा।
ये क्लिप देखा है मैंने। हाँ, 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 हाँ।
<laughs> तो, तो कहता है कैसे खाऊं कि मेरे मेरे सक्सेस भी आ जाए उस एक बाइट में।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो ऐसी आपसे भी उम्मीद करते हैं ब्रांड्स कई बार कि मतलब कि सोनी ला तूने पैसे ले लिया अब तो मतलब अब तो मैं बराक ओबामा ही या जो बाइडन क्यों नहीं फ़ोन कर रहा मुझे?
हाँ, ब्रांड अब तो मुझे करके दे ये एक्टर। ये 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 हाँ, हाँ। ये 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 मुझको करके दे भाई ये एक्टर।
हाँ, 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 हाँ।
तो मैं उनको बोलती हूँ देखो एक आपके डिज़ाइन कभी कुछ होता है डिज़ाइन में उनको पसंद ही मतलब नो मतलब नो डाउट कि आपका डिज़ाइन अच्छा है इसलिए मैं आपका पीआर काफ़ी बार ना मैं ब्रांड्स को मना कर देती हूँ पीआर करने से क्योंकि आपके कपड़े अच्छे नहीं हैं।
हम्म, हम्म।
फ़ायदा नहीं है मुझे पैसे लेने से 1 महीना 2 महीना लूँगी, तीसरे महीने में मेरा जो काम है वो उनको दिखेगा कि कर ही नहीं रही हूँ। तो मेरी जो कमिटमेंट है जो मैंने उनको शुरू में कमिट किया वो दिखेगा ही नहीं। तो मैं खुद ही मना कर देती हूँ ना आप ब्रेक ले लो या मेरे से होगा ही नहीं या किसी और को ले लो जो आपको कर रहा है ना कि मैं करवा दूँगा, तो आप लिटरली उससे करवा लो, ये बड़ी फ्रेंडली एडवाइस है।
हम्म। हाँ, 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 हाँ।
तो ये चीज़ हाँ।
तो बजट भी कम रखो और मतलब सफलताओं में चार चाँद लगा दो बिल्कुल।
उनको चाहिए कि ये एक्टर चाहिए वो तो मतलब इसमें काफ़ी सारे फ़िल्टर्स होते हैं।
हम्म,
फर्स्ट आपको बहुत बड़ी कोई एक्टर चाहिए, बॉलीवुड एक्टर चाहिए, तो या तो आप उस लेवल का कपड़ा बनाओ, ठीक है?
हम्म।
दूसरा ये इसमें ये भी फ़िल्टर होता है कि जो एक्टर्स होते हैं या तो वो इंटरनेशनल ब्रांड्स पहनते हैं या तो जो उनके फ्रेंड सर्कल वाले जो डिज़ाइनर्स हैं, जो उनको रेगुलरली पैम्पर करते रहते हैं वो या फिर पेड अपॉर्चुनिटी।
हम्म, हम्म, हम्म।
पेड में भी दो या तो आप एक्टर को डायरेक्ट दो या तो आप स्टाइलिस्ट को खिलाओ-पिलाओ हर महीने, ठीक है?
अच्छा, अच्छा ये भी होता है।
हाँ, हाँ, आप स्टाइलिस्ट को हर महीने खिलाओ-पिलाओ।
तो अच्छा हर एक्टर के अपने एक स्टाइलिश होते हैं, कई स्टाइलिश होते हैं?
कई स्टाइलिस्ट होते हैं और कभी-कभी ऐसा होता है कि कल एक इवेंट है इस एक्टर का और उस उसी सेम एक्टर के लिए मुझसे 10 लोग रीच आउट कर रहे हैं।
अच्छा जी।
और मैं फिर सबको लुक बुक नहीं भेजती, 1-2 को भेज के अ, मुझे समझ आ जाता है कि you know revert और अब मुझे मैं एफर्ट ही नहीं डालती पूछने में एनी अपडेट क्योंकि जब उनको चाहिए होता है ना, वो फ़ोन करके परेशान कर देते हैं, आपको फटाफट करवाओ, ये करवाओ, वो कर मुझे पता है 2 दिन तक रिवर्ट नहीं आया, इट मीन्स कि they don't want my stuff.
हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। हम्म।
फिर मेरे पास कोई और का आता है ना, तो मैं उसको सिर्फ ये लिखती हूँ कि यू आर 9th स्टाइलिस्ट और 7th स्टाइलिस्ट दैट हाँ, कि you are asking me for this actor कि आपको कपड़े चाहिए।
उस लिस्ट में, हाँ, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
तो बोलते ओह! ऐसा है? मैंने कहा येस। मैंने कहा आपने मुझे आज भेजी है, मुझे 1 हफ्ते से इस इस एक्टर का क्वेरी आ रहा है।
अच्छा वो तो जो एक्टर है और दिन भर कपड़े ही बदलेगा साला, ज़िंदगी जीता कैसे है वो?
ऐसे। हुँ। ये तो मेरे को भी नहीं पता और मुझे तो चाहिए भी नहीं।
दिन भर कपड़े बदलो, दिन भर ये करो, दिन भर what kind of life is that?
अ, देखो प मैं मैं बताती हूँ आपको अ, आपने वो चीज़ सुनी है जो चमकता है you know जो दिखता है वही बिकता है ऐसा करके, ठीक है?
हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ।
तो उनको ये है कि ना अंदर से वो कितना भी पेन में है या कितनी भी उनकी लाइफ में चल रही है चीज़ें अप्स एंड डाउन, बट उनको है कि अच्छा दिखना है एंड वो सोशल मीडिया पे रिप्रेज़ेंट कर रहे हैं अपने आप को, अपनी पर्सनैलिटी, ठीक है? तो वो हमेशा अच्छा ही दिखना चाहेंगे।
वो जो मैं मैंने अधिकतर मैक्सिमम लोगों को मैंने जो अ, फ़िल्म वाले हैं, या तो उनको फ्लाई करते हुए मिला हूँ मैं, या उस शो में मिला था मैं, जहाँ पे मैं अभी रिसेंटली गया था।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ।
मुझे क एक ऐसा बंदा नहीं मिला, ठीक है, जिसके प जिसने ऐसा कुछ पहन रहा हो या पहना हो, ब्रांड की बात कर रहा हूँ।
हुँ।
अ, जैसे मुंबई में जो जो मुकेश ऋषि ने यही शूज़ पहने जो मैं पहन के बैठा हूँ, सेम शूज़ थे उसके, पहले से मैंने खरीद रखा था।
हुँ, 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 हुँ। हुँ। हुँ।
और एक कौन था वो राज बब्बर का लड़का, आर्या बब्बर, ठीक है, वो जो शूज़ पहन के आया था वो मेरे पास भी बहुत पहले से पड़े।
आर्य बब्बर, हाँ।
And I was I told Pankaj this, sorry Arya Babbar, whenever this guy is wearing the same shoes which which I have, right?
अच्छा। हाँ, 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 हाँ।
तो पंकज said हाँ यार एग्जैक्टली, पर इसने अलग तरीके से पहना है।
हाँ, हाँ।
I was like हाँ हाँ
हाँ, वो ऑफ कोर्स आपने जैसे पहना है और उनके पहनने का स्टाइल थोड़ा अलग हो एंड कभी-कभी होता है कि ना नॉर्मल एक्टर वाइट टी-शर्ट और ब्लू जीन्स पहनकर भी अच्छा लगता है बिकॉज़ अब हमारे दिमाग में उसका माइंडसेट ही वैसा है ना, तो वो कुछ भी पहनेगा अच्छा ही लगेगा एंड कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी करेगा।
हाँ हाँ माइंड, हाँ हाँ
तो अब आपने कभी नोटिस किया होगा टेरेंस लुइस जो है, जो कोरियोग्राफर है, वो अ, बहुत पहले डांस डिड
हम्म। अच्छा, टेरेंस लुइस हमेशा क्लेम करता है वो गे नहीं है।
ये तो मुझे भी नहीं पता और मुझे पता होगा तो मैं कभी नहीं बताऊँगी आपको।
<laughs>
मुझे काफ़ी चीज़ें पता है।
पर मुझे वो बताओ कि टेरेंस लुइस का क्लेम करना कि मैं गे नहीं हूं, और उस जिस तरह से वो चलता है, जिस तरह से वो नाचता है, जिस तरह ओ, अच्छा आपको नहीं लगता, ओके।
हुँ। हुँ। आपको ऐसा लगता है कि वो है? मुझे तो नहीं लगता। मैं अपने ओपिनियन वैसे बहुत जल्दी देती भी नहीं हूँ।
<laughs> ये बड़ा अच्छा था, मुझे तो नहीं लगता, पर मैं अपने ओपिनियन नहीं देती जल्दी।
सो उनका ना एक फैशन था, वो जो अपनी टाई है ना, वो कॉलर में नहीं पहनते थे, वो अपनी यू नो नेक में, गर्दन में पहन, वो एक फैशन है।
हम्म, हम्म। गर्दन में, हाँ, हाँ।
उसने पूरे सीजन वो पहना और वो बहुत ही ऐसे स्लिम फिट वाली जीन्स पहनते थे, वो उनका फैशन है, ठीक है।
हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म,
अब जैसे हम बोलते हैं दिलजीत दोसांझ या बादशाह, वो कितने क्रिंज से कपड़े पहनते हैं, बहुत ही अ,
हम्म, हम्म। वो वाहियात कपड़े पहनते हैं, सॉरी टू से दैट, मुझे वाहियात लगते हैं उनके कपड़े।
अच्छा, बट हाँ।
मुझे लगता है एज यू सेड कि मुझे कोई पैसा देगा तब भी मैं उनके कपड़े नहीं पहनूंगा।
कपड़े नहीं पहनूंगा, हाँ।
गुची के स्टोर में जाके निकल के आऊं मैं, भाई यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं जो मैं खरीद सकूं।
जो मैं खरीद सकूँ, हाँ, तो ऐसा ऐसा होता है।
That's, that's how it is. But you want to wear those clothes, it's on your face.
नहीं, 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 मेरे को तो मेरे को तो ब्रांड के नाम ही नहीं पता। मुझे तो अभी मेरे 1-2 साल पहले अमीर दोस्त बने हैं, तो मुझे उनसे पता लगा है कि गुची प्राडा नहीं होता और भी चीज़ें होती हैं।
<laughs> हाँ, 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 बिल्कुल है, बिल्कुल है।
हाँ, हाँ, मुझे तो अ, चप्पलों में सिर्फ स्पार्क्स पता है कि ये होता है।
जब मैंने नए नए पैसे से कमाने शुरू करा ना, मैं यूएस जाता था, तो जो नाम सुन रखा ना और दिख गया उसका स्टोर, अब भाई यहाँ से कुछ ना कुछ लेना जरूर है।
हाँ, अच्छा। हाँ, हाँ।
I bought Gucci shoes for my wife जो उन्होंने कभी नहीं पहने, घटिया, साठ हजार रुपए वेस्ट हो गए।
हाँ, हाँ, हाँ। कभी नहीं पहना। वेस्ट हो गए।
आया चले यार ले लेते हैं बेबी, गुची का, गुची का पहनो, शी इज लाइक, बट हाँ I bought her Louis Vuitton bags, वो भी यूज करती हैं, बट गुची वाले दैट शी डजंट।
हाँ, हाँ। हाँ। वो यूज़ करती है।
अब आते हैं अगले सवाल पे, एक्सपेक्टेशन हो गया जो आपको बार बार, जैसे एक ऑर्गेनाइजेशन को आप डील कर रहे हो, वहां से छह लोग हैं, छह अलग अलग आइडियाज दे रहे हैं।
हुँ। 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 अच्छा।
हाँ, ऐसा होता है? नहीं होता ये?
नहीं, आ आइडियाज़ का नहीं होता। अ, ब यहाँ पे ना अगर एजेंसी में मतलब या ब्रांड जो भी है, ठीक है, एजेंसी में है या अलग से कर रहे हैं, तो अ, यू नो अगर वो पे कर रहा है, तो वो ऑफ कोर्स अपना आइडिया बताएगा कि मुझको ऐसा करना है एंड फिर उसका अलग ओपिनियन होता है इन्फ्लुएंसर का।
हम्म, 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 हम्म,
अभी रिसेंटली दो साल पहले मैंने एक बहुत ही फेमस इन्फ्लुएंसर थी, she is verified and जो ब्रांड है उसके पास बहुत पैसे हैं।
वेरीफाई तो आजकल हो जा रहा है सात सौ रुपये देके ना।
हाँ, अब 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 पहले तो 2 ढाई लाख करके करवाते थे ना, वो जेन्युइन है यार, ये वेरीफाई है, इसके साथ तो काम करना है।
हाँ। अच्छा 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 हाँ। हाँ हाँ हाँ। भाई ये तेरे को पता है कौन है ये? कौन है भाई? मुझे लगा तो ये तो आईजी है या डीआईजी है पुलिस में या मिनिस्टर।
हाँ, हाँ, हाँ।
नहीं भाई ये वेरीफाइड है।
हाँ, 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 राइट, राइट, ऐसे होता है, ऐसे होता है।
हाँ। हम्म।
और ना काफ़ी बार ब्रांड्स होते हैं कि हमें ना कुछ-कुछ अ, कुछ-कुछ क्या मोस्टली ऐसा होता है कि ना अ, किसी का 60 के फॉलोअर्स है इंस्टाग्राम पे and they have good reach as compare to 500 के वाला जो फॉलोअर्स का जो इन्फ्लुएंसर है। बट स्टिल ब्रांड को चाहिए कि मुझे बड़े फॉलोअर्स के साथ एंड काफ़ी बार ये होता है, इवन डिबाको के साथ भी ऐसा हुआ कि किसी बड़े के साथ काम किया एंड कुछ हुआ ही नहीं।
<laughs> नहीं I, I remember those conversations <laughs> with my wife.
हुआ है?
I remember those conversations wherein she's like, तीन चार लाख फॉलोअर्स हैं इसने कपड़ा पहना कुछ नहीं यार रिजल्ट यार हद हो गई।
हाँ, ऐसा ही होता है, ऐसा ही होता है, ऐसा ही होता है। तो ये चीज़ अ, ये चीज़ हुई तो अब ऑफ कोर्स पे कर रहे हैं।
अच्छा and you would have been very frustrated right क्योंकि क्लाइंट लुक्स एट यू कई बार क्लाइंट अगर मैच्योर भी है तब भी आपको तो गुस्सा आता है यार यार सॉरी
हाँ, हाँ। मैं और मैं मैं प्रोफेशनल लाइफ में इतना बोल चुकी होती हूँ ना, मैं घर में बात ही नहीं करती हूँ और घर वालों को लगता है इसका मुँह लटका ही रहता है हमारी वजह से वो। पर मुझे एनर्जी अपनी ना इन्वेस्ट ही नहीं करनी है, जो बची हुई है ना मैं बस वो अपना इंस्टाग्राम पे नॉलेज गेन करने में इन्वेस्ट कर लेती हूँ, खाया पिया या किसी को खाना बनाकर खिला दिया एंड ऑल, ये सही है, गमले वमले लगा लिए।
What do you cook the बेस्ट क्या आप सबसे अच्छा क्या कुक करते हो?
आप जो बोलोगे ऐसा है।
अच्छा जी।
मैं 6th क्लास से कर रही हूँ, मतलब मेरी दादी थी तो वो ना मिट्टी का छोटा सा चूल्हा बनाकर देती थी, तो मैंने ना बचपन में देखा नानी को कि वो चूल्हे पे खाना बनाती थी, तो जो स्टील के बर्तन होते हैं उसमें पीछे अ, आटे को, आटा कह रही सॉरी, ले, लेप लगाकर मिट्टी का फिर वो करती ताकि अ, बर्तन गंदा ना हो।
हम्म हाँ लेप लगाते हैं। हम्म हम्म गंदा ना हो।
तो मैं ना बड़ी जल्दी चीज़ों को कैच करती हूँ, हाँ हाँ वो करके, ताकि जब धुले तो वो बिल्कुल निकल जाए, मिट्टी पे राख आती है।
राख भी लगाते हैं हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म।
दादी ने ना मेरे को एक छोटा सा चूल्हा बना कर दिया, पोर्टेबल सा, ठीक है, कि मैं वो कहीं भी ले जा के रखूं और मेरे अ, मतलब हमारा फर्नीचर का है तो घर पे फैक्ट्री और ये बुरादा बुरादा रहता ही है फैक्ट्री का, लकड़ी वकड़ी छोटी छोटी, तो मैं डालती थी।
हम्म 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 हम्म। हाँ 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 हाँ। हाँ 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 हाँ।
और तो मैं स्कूल से आती थी, मेरी एक फ्रेंड है, मैं उसको बोलती थी चावल लेकर आ, मैं दाल लेकर आती हूँ, मैं एक आलू थोड़ी सी गोभी लेकर आती हूँ, मसाला लेकर आते हैं, और हम ना कुछ नहीं है, मैंने उसके पीछे फटाफट से वो लेप, हाँ मतलब कि मैंने वो लेप लगाया और मैंने चूल्हे पर डाला और मैं घर का खाना नहीं खा रही, वो इतने से कटोरे में अ, हमारा वो कच्चा पक्का जो भी खाना है हम वो खा रहे हैं बड़े आराम से।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। Such a life you have यार मतलब बहुत इंटरेस्टिंग लाइफ है यार तुम्हारी। हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ
और फिर बीच में मुझे पता लगा कि ये क्या मिक्सी में चटनी वटनी बनती है, अ, सिलबट्टे पे अच्छी चटनी बनती है, तो मेरे को था ठीक है।
हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ।
अब मैं ना हर ऑल्टरनेट डेज पे किसी किसी चीज़ की चटनी बना रही, इमली की चटनी, धनिया की चटनी, टमाटर, और सिर्फ सिलबट्टे पे काम कर रही हूँ <laughs> ऐसे।
हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ।
और मम्मी कह रही ठीक है ठीक है इसको you know ठीक है इसको अच्छा लगता है तो कर लेते हैं करके।
सो वेज नॉन वेज जो बोलो वो बना दोगे आप।
हाँ, वेज, नॉन-वेज कुछ भी, ऐसा।
हाँ, हाँ, हाँ। But you are a good very good cook according to you.
हाँ, और हाँ, और मेरे साथ ना एक चीज़ ये भी है
तो वेरीफाई किससे करूँगा मैं ये? ब्लू टिक कौन लगाएगा कि नहीं जो कह रही है वो सही कह रही है?
अ, मेरे फ्रेंड्स और दूसरों का ओपिनियन छोड़ो, खुद ट्राई करना। पहले इस्तेमाल करें फिर
<laughs> ये सही है।
<laughs> है ना?
हाँ, हाँ, डन, डन, डन।
ऐसा। तो कभी-कभी ना मैं कुछ ऐसे डिश देख रही होती हूँ तो यार इसमें ना ये चीज़ अगर डल जाएगी तो ये और अच्छा लगेगा।
हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, हाँ। नहीं I am a cook too.
तो ये हाँ, हाँ, कि ये चीज़ ऐसा होता है करके और बीच में ना मैंने एक चीज़ सीखी थी अ
So I can relate to what you are telling me right now. हाँ, हाँ। हुँ, हुँ। एक बार तो मैंने शुगर भी डाल दिया।
किसमें?
चिकन बना रहा था, शुगर डाला, मैंने बोला just to see what happens.
चिकन में। हाँ। हाँ, हाँ।
ज़्यादा नहीं एक स्पून डाला मैंने, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा उससे, पर मुझे पता चल गया शुगर डालने से ये टेस्ट में ये चेंज आ जाता है इतना सा।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। ये चेंज आ गया। हाँ, हाँ।
हाँ, तो तो वो अच्छा कुक, अच्छा शेफ वो है जो रिस्क लेता है, हर चीज़ ट्राई कर लेता है।
हाँ, मैंने अ, मैंने काफ़ी बारी होता है कोई कोई चीज़ खराब बनती है ना फिर मेरे से, मैं घर में सबको खिला देती हूँ।
हम्म।
अच्छा बना है, तुम्हारा अमीरों वाला ना टेस्ट ही नहीं है, <laughs> ठीक है? नॉर्मल दाल-रोटी।
बट ये सच है।
क्या?
आई हैव बीन टू जो मुंबई वाला ताज है, जो सी फेसिंग का ताज है, गेटवे ऑफ इंडिया के पास, उसमें पाठशाला नाम से एक रेस्टोरेंट है।
हुँ। हाँ, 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 हाँ। अच्छा।
Me and my wife went and the bill was like some thirteen fourteen thousand rupees दो लोगों का।
हाँ, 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 हाँ।
I hated the food.
इतना वाहियात।
हाँ, वी हेटेड द फूड. ये नहीं होता जैसे हम जो गरीब लोग नहीं होते हम जैसे, वो बोलते हैं ना कि चिकन चिकन खा लेते हैं।
हाँ, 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 हाँ।
वो याद है ना कि मतलब अरे खराब हो गया चिकन चिकन खा लेते हैं।
चिकन हाँ, ये मैंने मेरे ऑफ़िस में था, मैं ऑल इंडिया रेडियो में काम करती थी एंड मेरे घर पे तो नॉर्मल था कि हर वीकेंड नॉन-वेज बन रहा है, कभी फिश, कभी मटन ये वो।
हाँ। हाँ, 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 हाँ।
तो उसका ना एक हमारी मैम थी, वो स्टेशन हेड थी, वो वो ना हमेशा घर से कुछ ना कुछ खाने को लेकर आती थी।
हम्म। हाँ, हाँ, हाँ।
बट वो ना मेरे को कभी भी उल्टा-सीधा खाने को नहीं देती थी, बट उनको क्योंकि पता था, रह के रह के ना आपको पता लगा ये कैसा इंसान है, तो मुझे कभी खराब खाना नहीं देती थी, <laughs> ठीक है, कि सॉरी तो ये खा ले, वो भी अच्छा-सा जो पैक्ड फूड होता था, जो खुद खा रही है, मेरे को अपने साथ बिठा कर खिलाती थी, बाकी इंटर्न अलग-अलग डब्बे में उनके साथ बैठ के खा रही हूँ ऐसा।
हाँ। हम्म। हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म।
ये चीज़। उनका एक चिकन था, वो खराब हो गया था।
अच्छा।
तो एक वहाँ पे ना अ, ब- एक लड़का था अ, मैं नाम भूल गई मैं, विवेक नाम था शायद से। तो उन्होंने बोला तरी ही तो खराब हुई है, ग्रेवी ही तो खराब है, चिकन चिकन खा लेता हूँ मैं।
हाँ, हाँ।
और मैं ऐसे देख रही हूँ, मैंने कहा इस बेचारे को मिलता नहीं होगा ना शायद से।
हाँ, सही बात है। दैट्स ट्रू, दैट्स ट्रू.
ऐसा ऐसा इ- इसीलिए।
देखो ज अगर देखो ये जो बातें हैं ना जो मैं और आप कर रहे हैं कि चिकन चिकन खा लेते हैं, वो ये बातें वही लोग करते हैं जिनके लिए वो लग्ज़री है।
हुँ। हाँ, हाँ। हुँ, हुँ।
जिनके लिए रेगुलर है वो ऐसी बातें नहीं करते।
मेरे पापा बताते थे अब हमारे घर में तो रेगुलर बनता है, ठीक है?
हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ।
तो हमारे लिए कोई वो लग्ज़री नहीं है, तो नॉर्मल फूड है।
हाँ, हाँ, हाँ।
अब काफ़ी बार ये भी होता है किसी-किसी के लिए पनीर बड़ा लग मटर पनीर बन रहा है यार आज तो मतलब शाही पनीर बन रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। अरे मैं बताऊँ डोमेस्टिक डोमेस्टिक कॉल सेंटर हमारे डोमेस्टिक कॉल सेंटर के लिए हायर कर रहे थे हम लोग।
हाँ, हाँ।
तो हमारे एचआर का जैसे उसकी सैलरी 5500 ही थी।
ठीक है।
तो एचआर का एक सवाल होता था, कल रात को क्या खाया? तो अगर वो बोले मैंने पनीर खाया तो उसके बाद उसको हायर नहीं करना क्योंकि उसके 5500 में काम नहीं चलेगा।
अच्छा। हाँ। हायर नहीं करना।
कल रात को सब्जी रोटी खाई, अच्छा ठीक है you can come for the interview.
नहीं चले। हाँ, हाँ, हाँ।
Can you we used to do this thing.
Human psychology.
हाँ, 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 हाँ।
तो ये चीज़, तो मेरी गली में एक अंकल थे, तो इफ्तारी पे ना वो जब हमारा रमज़ान चलता है तो वो उनको इफ्तारी पे इफ्तारी पे बुलाते थे, ईद पे भी कि चिकन-विकन पे।
हम्म हम्म। हम्म।
तो पापा तो पापा को पसंद ही नहीं था चिकन-विकन, तो पापा नॉर्मली बस जाके आ जाते थे, हल्का-फुल्का एक बाइट खा लिया।
हम्म हम्म।
और फिर अ, एक अंकल थे, वो जाते थे, वो सिर्फ़ बिरयानी में चिकन खाते थे, चावल साइड में और इतना-इतना अ, 2-2 मुझे भी चावल अच्छे लगते हैं।
अच्छा। बट बिरयानी में चावल अच्छा लगता है यार, चिकन चावल अच्छा लगता है बिरयानी।
आपको चिकन नहीं मेरे को भी चावल अच्छा 1-2 piece हाँ, नॉर्मली चावल और चटनी के साथ खाती हूँ।
नहीं वो चिकन ठीक है, like you can mix it and eat it हाँ, but biryani is rice is better. जैसे मटन और चिकन में मुझे मोस्ट ऑफ द टाइम ग्रेवी ही ज़्यादा टेस्टी लगती है मुझे क्योंकि मैं पीसेस इतना नहीं खाता हूँ।
अच्छा, जब मैंने मटन स्टार्ट किया तो आई रियलाइज़ कि ना चिकन से ज़्यादा अच्छा मटन है, है ना? और मैं मटन ही खाती थी।
जो जो कुक्ड मटन होता है, चिकन से ज़्यादा टेस्टी होता है वो।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
हेल्दी चिकन ही है, पर मटन टेस्टी बहुत होता है।
हाँ, हाँ, मटन टेस्टी है और इवन फिर मुझे फ़ प पहले मुझे अ, वो नहीं अच्छा लगता था फिश क्योंकि उसमें काँटे-वाँटे होते हैं, ये प्रॉन्स में नहीं होते, बाकी उसमें होते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ।
फिर मैंने जब रियलाइज़ किया कि अच्छा ये भी खाने का एक आर्ट होता है, ट्रिक होती है, कैसे खाते हैं।
हुँ, हुँ।
तो फिर मुझे और मेरे भाई को सिर्फ़ मटन और अ, फिश अच्छी लगती थी, तो हम चिकन नहीं खाते थे, ऐसी चीज़ें होती थी।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। फिश के साथ क्या है कि when you eat fish it's like the healthiest food is fish.
हुँ, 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 हुँ।
Healthiest है।
हुँ।
दूसरा क्या है कि एक तो मुझे पता है क्या डर लगता है? ऐसे मैंने खाया और काँटा जाके कहीं अटक गया।
हाँ, मेरे अटक गया एक बार।
हाँ, अच्छा अटका हुआ है?
हाँ, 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 एक बार हुआ है।
Go ahead tell me.
एक बार हुआ मु मुझे एक बार ऐसा हुआ और मैं सोची अब मतलब मैं तो वही मैं अपनी स्टोरी बना लेती अब मेरी ज़िंदगी ख़त्म है, यही ऐसे ही मेरी मौत होगी। <laughs> और जैसे ना काफ़ी लोग बोलते हैं कि ना कल्कि का अवतार आएगा, तो अब ना मुझे नहीं पता कैसे आएगा, तो मैं ऐसा सोचती हूँ, ये कलयुग चल रहा है, हम और आप बैठे हैं, शायद से आज लास्ट डे है कलयुग का, भगवान जी आएँगे बोलेंगे एंड खत्म, चलो कलयुग खत्म अब चलो आपने जो-जो आपने कुकर्म किया अब अपने हिसाब से सज़ा काटो।
हाँ। हाँ, हाँ।
तो मुझे ऐसा लगता था कि मेरी ज़िंदगी खत्म ऐसा-ऐसा। तो हाँ, हाँ, अब अ, मैं मुझे जब कोविड हुआ था, तो मेरी फ्रेंड को कुछ नहीं आ रहा था, मैंने उसको सारे नंबर्स दे दिए अपने, एक्टर्स, जर्नलिस्ट, इन्फ्लुएंसर।
अच्छा anything happens you start thinking कि अब तो लास्ट डे है मेरी ज़िंदगी का। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। अरे बाप रे!
मैंने कहा शायद से मुझे कुछ हो जाए, तो आप ये यूज़ कर लेना, आपको तो सारे एक्टर्स की स्टोरी पता ही है, कौन कैसा है, कौन स्टाइल तो यू कैन हैंडल और डील अ, विद देम। तो श अरे नहीं, नहीं तू ज़िंदा है यार, कुछ नहीं होगा।
पर पता है एक और बात है, जो लोग ऐसी नौटंकियाँ करते हैं उनको लगता है मैं मर जाऊँगी, सबसे ज़्यादा वही जीते हैं।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ।
हाँ।
मतलब मेरी लाइफ़ में और स्ट्रगल है।
हाँ, जितने लोग बोलेंगे मैं मर जाऊँगी, मैं मर जाऊँगा, they always live long life.
हाँ। अच्छा।
क्योंकि वो पता है क्या करते हैं, ये बोल के अपनी डेथ को वो इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि सबसे बड़ा जो डर है वो डेथ का है आपके मन में, and you are agreeing to it, so you not dying.
हुँ। हाँ। हाँ, हाँ। hmm, hmm. अच्छा और मम्मी ना मम्मी ऐसे बोलती थी कि मतलब जैसे ना मैं कुछ भी ऐसे बोल रही हूँ कि नहीं ऐसा गलत होता है मम्मी ऐसे। मैंने कहा मम्मी तू सोनी ये मत कर ये गलत है। मैंने कहा मम्मी एक ही जान है, या तो अल्लाह लेगा या फिर मोहल्ला लेगा। <laughs> ठीक है।
मैं कहा मोहल्ले से कुछ लेना देना नहीं है मुझको, ठीक है, क्योंकि उनको लगता है कि मैं बेरोज़गार हूँ, मैं घर पे ही बैठी हूँ, ठीक है, ये कौन-सा काम है कि 2 दिन से कंघी नहीं मार रही और फिर सिर्फ छत पे चक्कर काट रही है। और कभी-कभी क्या होता है रात को ना मेरे भाई
You you what what exactly have you bought from the earnings so you're proud कि मैंने ये खरीदा?
अच्छा, मैंने अपनी अर्निंग से सबसे पहले अ, ऑफ कोर्स वो अ, महँगा फेस वॉश, ठीक है?
हाँ।
उसका ना मेरी मेरी जब मेरी 12,000 सैलरी थी तो मेरे को था
नहीं लाइक significant जैसे गाड़ी ले ली मैंने, ऐसा कुछ किया अभी तक?
हाँ, ये मैं आपको बताऊँगी बाद में।
<laughs>
अभी ली नहीं है, प्रोसेस में है चीज़ें।
अच्छा, अच्छा। बट you know but अब आपको फ़ील हो रहा है कि मैं ले सकती हूँ।
हाँ, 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 ये चीज़ तो मैंने अपने अ, पैसे से फर्स्ट टाइम लैपटॉप लिया था 30,000 का एंड मुझे अ, मतलब मैं गई तो मेरे पास पैसे थे, तो मैंने कहा 10,000 रुपये डाउन पेमेंट देके ईएमआई कर लूँगी, 25,000 आते हैं, 2-2 3-3 हज़ार करके कटती रहेगी मेरी ईएमआई।
हाँ। गुड, गुड। हुँ। हुँ, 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 हुँ।
पापा को फ़ोन किया, मैंने कहा पापा ले लूँ? पापा ने कहा ले ले तुझे चाहिए तो।
हुँ।
और मुझे ना हमेशा छोटा ही लैपटॉप चाहिए था क्योंकि मुझे लैपटॉप में अ, सिर्फ अ, you know एक्सेल चलाना होता है to maintain my Google sheet of all my clients and PPT वगैरह यूज़ करनी होती है फॉर पीआर रिपोर्ट मंथ के एंड में and word file
साउंड हाँ। हुँ। हुँ, हुँ। hmm, hmm, hmm. हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। So you send your PR report every month to every client.
every client हाँ, हाँ, एवरी अब अब फिर दूसरी चीज़ ये कभी-कभी नहीं, नहीं, मैं मैं मुझे दूसरों पे तो भरोसा ही नहीं है।
You do that positively. Hmm. So do you make it or you have somebody do that?
मेरी एक अ, मैं जिसके काम करती थी पहले, तो मैं बोलती थी कि पीआर का मैं ध्यान रख रही हूँ, आप एसएम का ध्यान रखो क्या हो रहा है।
Hmm, hmm.
मैं पीआर की हर एक चीज़, कौन क्या स्टोर मैं सब कुछ अपने मंथ अ, अपने फ़ोन में पूरे महीने का काम, पूरे मंथ का काम सेव करके रखती थी। तो हमने एक गूगल डॉक शेयर किया हुआ था। मैं हर मंथ क्लाइंट का पीआर का सारा काम डाल देती थी एंड सोशल मीडिया का मैं देखती नहीं थी क्या हो रहा है बिकॉज़ आई वाज लाइक कि वो तो देख ही रही है तो कर लेगी।
Hmm, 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 hmm.
तो मैंने उसको बोला कि भाई आप कर दो। शी वाज़ लाइक कि हाँ, हाँ, मुझे पता है। मुझे ना लेट काम बिल्कुल नहीं पसंद है। अगर क्लाइंट ने कोई चीज़ बोली है ना, आपको तो ऑन द स्पॉट बताओ अगर आपने फॉलो अप ले अदरवाइज़ आधे घंटे बाद आप उनको अपडेट करो कि नहीं मिल रहा है अपडेट या फिर ये अपडेट है। तो 1 दिन हो गया, 2 दिन हो गया, 3 दिन हो गया, हफ्ता हो गया। मैंने कहा क्या हुआ आपने रिपोर्ट नहीं भेजी?
Hmm, hmm.
तो शी वाज़ लाइक क्लाइंट ने मना कर दिया रिपोर्ट भेजने से, वो कह रही है कि आराम से भेज देना, कोई जल्दी नहीं है। मैंने कहा ऐसा कोई क्लाइंट नहीं बोले कि पैसा इन्वेस्ट किया और बोले कि आप रिपोर्ट ऐसा भेज दो।
Obviously, obviously. हाँ, हाँ।
तो फिर मुझे वो और मु- मेरी ना बहुत गंदी आदत है। अ, मैं मुझे पसंद ही नहीं है मैं किसी के ऊपर डिपेंड रहूँ।
हुँ, हुँ, हुँ।
मुझे सब चीज़ सीखनी है। और फिर मैंने धीरे-धीरे सोशल मीडिया पे देखा कि अच्छा ऐसा होता है, ये होता है, ये चीज़।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अब जैसे मैंने आपको बताया कि मुझे पता ही नहीं था एक्टर को क्या मैसेज करना है, कैसे करना है, वैसे करना मैंने कहा कोई बात नहीं, अभी जितना मुझे किलसा रहा है किलसा ले, मैं सीखूँगी और मैं सीखूँगी और मैं खुद से प्रो बन जाऊँगी।
हुँ, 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 हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
एंड फिर लिटरली ऐसा होता था कि हमारी मंथ में मीटिंग होती थी। अ, मतलब रोज़ मीटिंग हो रही है हमारी कि क्या अपडेट है इस क्लाइंट का, उसका कितनी कवरेज आई है, कहाँ पाइपलाइन में है।
मुझसे ना मेरी बॉस पहले पूछ ली, "तू सोनी 15 मिनट का ही तेरा होता है, तू 15 मिनट में बता और तू अपने डेस्क पे जा।"
हम्म हम्म।
और बाकी सबसे ना 1-1 घंटा डिबेट चल रही है, ये क्यों नहीं हुआ, वो क्यों नहीं और मेरा काम ना 1 से 15 तारीख तक में हो जाता था।
हाँ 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 हाँ।
बाकी के 15 दिन ना मैं सिर्फ़ अ, वहाँ अटेंशन के लिए आती थी।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ। अच्छा यही रीजन है शायद कि यू स्टार्टेड योर ओन क्योंकि वो जो सिंसियरिटी है ना सुप्रीम सिंसियरिटी है ना काम को करते रहने की ये कब डिसाइड किया कि मैं खुद करती हूँ अपना काम?
हुँ, हुँ। हाँ।
कब when do decide this
मतलब मुझे ना ऐसा जब मुझे चीज़ें नहीं आती थी काम करना, जब मैं दूसरों के ऊपर डिपेंड रहती थी, तो मुझे था यार खुद ही सीख लो, खुद ही कर लो, दूसरे के ऊपर डिपेंड रहने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है।
हम्म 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 हम्म।
अ, अब मुझे ना कोई क कभी-कभी कुछ कोई मिल जाते हैं, कोई लड़की या कोई लड़का कि दीदी कैसे करियर स्टार्ट करना है पीआर में, मुझे तो मैं उसको पूरा बताती हूँ भाई ऐसे करो, ऐसे करो। वो बोलते हैं यार ऑफ़िस बड़ा टॉक्सिक है ये, मैंने कोई बात नहीं झेल ले, अच्छा सा एक्सपीरियंस लेके निकल और फिर जहाँ मर्ज़ी जाएगी, फिर दुनिया तेरे इर्द-गिर्द
कोई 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 टॉक्सिक की डेफिनेशन बताता है कि क्यों टॉक्सिक है? Because let me tell you something हमारे ऑफ़िस में भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जैसे कि बड़ा ही टॉक्सिक एनवायरनमेंट है।
हाँ।
पता है हम क्या करते हैं?
हुँ।
खाली बोलते हैं काम कर लो यार।
हाँ, मैं मैं टॉक्सिक अ, जो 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 टॉक्सिक लोग होते हैं ना, मैं ये इसीलिए मैं और ना मेरा रूल है, मैं कभी भी किसी ऑफ़िस में गई हूँ ना, मैंने कभी उनसे ना अच्छे रिलेशन नहीं बनाए। मैं सिर्फ़ कट टू कट बात करती हूँ, मंडे टू फ्राइडे मेरा रिलेशन रहता है।
हम्म। नहीं वो तो वो तो आपने क्लाइंट के साथ भी वैसे ही रहते हो आप।
हाँ, हाँ। नहीं क्लाइंट के साथ मेरा ये है कि 10 टू 6 हूँ, बट अगर क्लाइंट मुझे रात को 10 बजे कुछ पूछ रहा है, तो मैं उसको रिवर्ट बैक कर इवन ऑन संडेज़ आल्सो कि ये है।
हाँ you do that हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
अ, और फिर ना मुझे लगता है कि काम है ना, कुछ पूछना है, तो मैं हुँ।
So so you are young right now and I understand what you're doing. What happens when you are uh, when you you spend certain time और अचानक से फिर आप बीमार हो जाते हो आपको लगता है दुनिया खत्म हो गई पगली।
हुँ। हाँ।
तो उसके पहले ऐसा कुछ सोचो कि ताकि जो चीज़ें करना चाहते हो बकेट लिस्ट बनाइए अगर कोई तो वो कर लो।
हाँ, हाँ। मेरी अ अ बहुत सारी चीज़ें थी जो पूरी हो गई है।
अच्छा बकेट लिस्ट में।
हाँ, हाँ, पूरी हो गई है।
कितनी प्यारी छुट्टू सी बकेट लिस्ट रही होगी ना तुम्हारी?
हाँ, मुझे मुझे ना ऐसा कुछ बड़ा जैसे अ, मेरे ना काफ़ी फ्रेंड्स हैं, 16,000 की नौकरी लगी है, मैं ये घड़ी लूँगी, मैं मेरी मेरी ना वो विश ही नहीं, मेरी मटीरियल वाली तो कोई चीज़ ही नहीं है, ठीक है?
हाँ हाँ। अच्छा।
मतलब मैं पहले दूसरों का करती हूँ फिर अपना, मतलब दूसरा इन द सेंस अपनी फैमिली का उसके बाद। जैसे फर्स्ट मैंने लैपटॉप लिया तो मेरे लिए बड़ी वो चीज़ थी, अभी भी वो चल रहा है, बहुत अच्छा चल रहा है, ठीक है? सब कहते हैं यार इतना पैसा कमाती है, अ, ये ले ना आईपैड ले ले, ये ले ले, मैंने कहा इससे काम चल रहा है, मैं चला सकती हूँ। उसके बाद मैंने आईफ़ोन लिया। ठीक है? और अ, मेरे ख़ानदान में पूरा पापा, मम्मी, मैं पहली लड़की हूँ जिसके पास आईफ़ोन है, खुद के पैसों का। और अ, मैं इतनी पढ़ी-लिखी हूँ, मेरे आगे-पीछे कोई भी नहीं है इतना पढ़ा-लिखा जितनी कि
You mean to say degrees wise हाँ हाँ।
हाँ, डिग्री वाइज़ इवन अ, अर्निंग वाइज़ भी और काम वाइज़ भी कि ऐसा-ऐसा चीज़ है करके, वो चीज़।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म।
तो ये है और हुँ।
तो आपका जो भाई है ठीक है या जो बाकी कजिन ब्रदर्स होंगे are they jealous of you कि हम तो लड़के होकर नहीं कर पा रहे यार।
हुँ, हुँ, हुँ। मैं ना मैं किसी से बात नहीं करती हूँ।
अच्छा।
हाँ, और मेरी ना एक बहुत ही वो है कि अ, मैंने स्टेटस भी डाला हुआ है if it's textable don't call me ठीक है? तो और मैं ये और
फिर I will never be able to talk to you because I never text.
hmm.
I always believe in phone उठाओ, हाँ जी, ये है, ये है।
अच्छा, नहीं मैं मैं और पता है मैं कभी ना कॉल करो आप अ, क्योंकि मेरी क्लाइंट से, जर्नलिस्ट से, इन सबसे बात होती है तो कॉल पे ही होती है।
हम्म, हम्म।
फर्स्ट रिवर्ट अच्छा इसका भी एक चीज़ होता है जो आपने प्रोसेस पूछा मुझसे पीआर का तो ये भी हमारी जो पिचिंग की प्रोसेस होती है, हम पहले जर्नलिस्ट को टेक्स्ट करते हैं। मतलब मैं ये करती हूँ कि मैं पहले जर्नलिस्ट को टेक्स्ट करती हूँ that I am from this brand and I am handling this that और फिर मैं उसको मेल करती हूँ, ठीक है? मेल पे रिवर्ट नहीं आता फिर मैं उसको कॉल करती हूँ।
अच्छा।
एंड अब मेरा ऐसा हो गया कि ना मैं कॉल करने का एफर्ट ही नहीं डालती हूँ। वो टेक्स्ट पे रिवर्ट कर देते हैं मेरे को।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा।
हाँ, और मेल पे भी ना उन्होंने कुछ बोला तो वो बोल देते वो मतलब इतना हो गया कि ना अ, वो कर देते हैं, वो बोलते हैं व्हाट्सएप कर दो मुझे। व्हाट्सएप पे मैं कंटेंट भेज देती हूँ एंड अगले दिन मेरी स्टोरी फाइल हो रही है।
हाँ, हाँ, हाँ। इट्स बिकॉज़ ऑफ द जो बिजीनेस है उस चक्कर में लोग मना करते हैं कॉल करने के लिए, बहुत बिजी हैं इसलिए बोलते हैं टेक्स्ट कर दो।
हुँ। हाँ।
क्या रीजन होगा उसका?
मुझे ऐसा लगता है कि ना कॉल करके जो आप चीज़ें बोल रहे हो ना, वो टेक्स्ट पे नहीं है तो वो भूल जाती हूँ मैं, बाकी लोग भी।
हम्म। अच्छा, अच्छा।
मुझे मेरे साथ काफ़ी बार ऐसा हुआ है कि आपने
Then at the end of the day you see the WhatsApp, right?
हाँ, हाँ, मैं मैं व्हाट्सएप देखती हूँ, पूरा दिन खत्म होने के बाद क्या-क्या हुआ, नहीं हुआ।
अच्छा, एंड ऑफ the day कि क्या हुआ? हम्म, हम्म।
तो मेरे काफ़ी लोग फ्रेंड्स वो जब मुझे कॉल करते हैं तो मैं कुछ काम करती हूँ, मैं अवॉइड करती हूँ कि कॉल नहीं। अब वो फिर कॉल रह जाती है क्योंकि उन्होंने मुझे टेक्स्ट पे रिमाइंडर नहीं डाला कुछ, तो फिर वो मैं कॉल नहीं करती, फिर मैं उनको बोल देती हूँ और हुँ।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा। हाँ, हाँ, हाँ। पर मैं एक और बात बताता हूँ आपको, अगर आप जेन्युइनली ग्रो कर रहे हो लाइफ में तो आपको कोई फ्रेंड नहीं होता फिर, और ये सच है।
हाँ। मेरे फ्रेंड्स ही नहीं हैं, सच में ही नहीं है।
अगर आप जेन्युइनली ग्रो करोगे लाइफ में, हाँ, और वो जो, जो, जो ये रियल वाले फ्रेंड्स हैं आपके, इनको मतलब नहीं है आपसे।
मेरे सिर्फ़ 3 फ्रेंड्स हैं। हाँ, हाँ।
ये एक साल बाद भी मिलेंगे तब भी बहुत मस्ती से मिलेंगे, ये आपको उतनी ही केयर करेंगे बिना बात करे।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। और दूसरी चीज़ मैं इनके सामने ना कभी नहीं बोलती, अरे! मैंने ये किया, मैंने वो किया, नहीं, नहीं, नहीं।
हाँ, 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 हाँ।
अ, मतलब जैसे आपने बोला कि खाना कैसे, तो मेरी एक फ्रेंड है, she is my childhood friend, 4th class से हम लोग हैं साथ।
हम्म।
तो मैं उसके घर अम, और मेरी आउटिंग क्या होती है, मुझे ना बाहर नहीं जाना है, ठीक है?
हम्म।
मैं तेरे घर आ जाती हूँ, तू मेरे घर आ जा, हम खाना बनाएँगे, खाएँगे, मूवी देखेंगे, साथ में गॉसिप करेंगे, अरे इसका ये हो गया, अरे तुझे पता है यार इसकी शादी हो गई, हमें तो पता ही नहीं है, ये तो नॉर्मल गॉसिप हमारी, वो चीज़। बट हम घर पे और कभी-कभी उसे घर पे घर वाले नहीं होते, 2 दिन से नहीं है, तो अ, मेरी एक फ्रेंड हम लास्ट ईयर कहीं जाने वाले थे ट्रिप पे, तो उससे पहले उसके घर वाले तो उसने बोला हमारे मेरे घर आ जा, हम ना 2-3 दिन रह भी लेंगे, फिर ट्रिप पे चलेंगे। मैंने कहा हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक है, चलते हैं। तो मस्त हम मतलब वो बना रहे, जब मैं अपने फ्रेंड्स के यहाँ जाती हूँ ना तो बोलते हैं सोनी दिन में ये खाएँगे, लंच में ये खाएँगे, स्नैक में खाएँगे, रात को ये। I was like ठीक है, ठीक है। तो 2 दिन हमारा पूरा हम यहाँ-यहाँ तक खा रहे हैं, ऐसा-ऐसा सब कुछ, ठीक है। और अब हमारे घर पे अनियन गार्लिक वाला खाना नहीं बनता है, तो और और नॉर्मल हम लोग खाना खाते हैं, तो वो भी ना मैं उनको ना फ़ोटोज़ भेजती हूँ कि मैंने ये खाया, तो उनको लगता है यार ये अनियन गार्लिक के बिना कैसे अच्छा बनता है, तो मैं उनको बोलती आके डेमो देती हूँ, घर पे आती हूँ तुम फिर खाओ।
हम्म, हम्म। हुँ। हाँ, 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 हाँ।
तो फिर वो खाते, तो वो बीमार पड़ गई एक बार, तो मैंने कहा मुझे ना काढ़ा बनाना भी आता है, मैं ना तुलसी का पेड़ है तेरे पास?
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
तो हाँ ठीक है ठीक है, मैं तुलसी मैं तुलसी लेकर आई, मैंने अदरक वदरक डाला, अब वो दो तीन चीज़ें और डाली, लौंग काली मिर्च, मैंने उसे काढ़ा बना कर दिया, फिर वो ठीक हो गई। मैंने कहा ठीक हो जाइए, ट्रिप पे भी जाना है हमें। ठीक है।
अच्छा, जो ट्रिप की बात करते हैं, मैं मेरे साथ क्या है कि मैं किसी ट्रिप पे अगर जा रहा हूँ, ठीक है, let me see if you are like that और नॉट.
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ।
मैं किसी ट्रिप पे जा रहा हूँ तो मैं क्या करता हूँ, आई बिलीव इन कि जी भर के सो लो, उसके बाद जो टाइम बच जाएगा उसमें घूम लेंगे।
हाँ। हाँ, हाँ।
मेरा ये नहीं होता कि 4 घंटे सो जाओ, उसके बाद घूमो।
नहीं, नहीं।
वैसे तो कि नहीं।
मैं तो बहुत मज़े करती हूँ और इतने लोगों से बात-वात करते हैं, हम अनजान लोगों से पूछते हैं कि मैं कैसी लग रही हूँ, तू कैसा लग रहा है।
हाँ। अच्छा।
हम एक कैफ़े गए थे, हम लोग बेर गए थे last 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 year, last to last year I guess, Bir Billing Himachal में।
Where is in where which place? हिमाचल, अच्छा ठीक है।
हाँ, तो हम लोग ऑफ सीज़न गए थे, अगस्त का लंबा छुट्टी था, तेरह चौदह पंद्रह, जो हमारा कॉटेज था।
हम्म।
अच्छा, इसकी भी ना बड़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है। हम लोग बस में बैठे, तो मैं और मेरी फ्रेंड हम लोग थे, हम और हमारा था तो सोनी तू ना तेरे घर पे ना ये आलू की सब्ज़ी बड़ी टेस्टी बनती है, मैं पराठा ले आऊँगी तू ये ले आइयो। मैंने कहा ठीक है ठीक है। तो हम लोग ना बस में अपना खा रहे हैं, फिर अपना किया रेडी वेडी हो अपना चिल कर रहे हैं। फिर ना पीछे छः लोगों का ग्रुप था, वो भी ना हमारे साथ ही थे, वो ना बहुत ही ऐसे शोर वोर मचा रहे, ये सब कर रहे हैं, सब उससे परेशान हो रहे हैं।
हाँ, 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 हाँ।
तो मैंने कहा सही तो यार ये छः लोग हैं मज़े कर रहे हैं। एंड वो लोग उतरे हमारे साथ, हम जिस लेन में जा रहे हैं लास्ट में हम सिर्फ छः ही थे बस से उतरने वाले, कोई आगे चल रहा है कोई पीछे, हम भी उन्हें देख रहे हैं वो भी हमें देख रहे हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म।
एक ही कॉटेज पे हम लोग,
ऑल गर्ल्स और बॉयज एंड गर्ल्स बोथ?
मैं और मेरी फ्रेंड लड़की हम, और उसमें तीन लड़के थे तीन लड़कियां थी, एक ही कॉटेज में रुके हैं।
हाँ। हाँ, हाँ। अच्छा, हाँ, हाँ, हाँ। हाँ।
जिस डेट पे हमारा चेकआउट है, जिस डेट पे हमारा चेक इन है, सेम सारी चीज़ें सेम।
हाँ, हाँ।
तो फर्स्ट डे तो हम लोगों ने बात नहीं करी, हम थके हुए थे, ब्रश व्रश कर लेते, खाना वाना खा लेते, बारह बज गए, ये चीज़ें।
हम्म।
और वो सुबह सुबह you know बैठ के बियर भी, मैं कहा ये फुल ट्रिप करो, ये दो पेटी लेकर आए थे वो, दो या एक पेटी, उनकी एक दो दिन में, दो दिन में ही ख़त्म हो गई थी, ठीक है।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
और छत पे हम लोग फिर ना सेकेंड डे मैंने उनसे इंटरेक्शन करना स्टार्ट किया। एंड मैं कभी भी अपने काम के बारे में नहीं बताती हूँ, रीज़न इज़ अब मैंने आपको बताया कि मैं बहुत ही बिलो एवरेज मैं अपने आप को समझती हूँ।
हम्म, हम्म। हाँ, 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 हाँ।
कॉलेज में भी ऐसे ही था यार ये क्या ही इसको ये कुछ भी बोल देती है, कुछ भी कर लेती है, ये वो पता नहीं क्या है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और मेरे जो बाकी के फ्रेंड्स हैं बड़े इंटेलिजेंट, पैसे वाले भी हैं, कंटेंट भी आता है, बोलना भी आता है, ये सारी चीज़ें मुझे तो आते नहीं, सब कुछ खुद ही करना है।
हम्म। हम्म, हम्म।
फिर अब मैं अच्छा कर रही हूँ ना लाइफ में, तो they use to message me वो कर, बट मैं अब मैं इसलिए नहीं करती कि मैं बहुत बड़ी हो गई तो तुमसे बात नहीं करूँगी, रीज़न इज़ कि मैं अवॉइड करती हूँ, मुझे मिलना ही नहीं है।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। नहीं, मेरे साथ मेरे साथ मैं इस इस पे मैं बताता हूँ। मेरे साथ पता है क्या है?
हम्म।
आप जैसे मेरे साथ तब थे जब मेरे पास कुछ नहीं था, आप अभी वैसे ही रहो क्योंकि मैं मेरी मेमोरी नहीं बदलना चाहता मैं।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। और मैंने आपको बताया ना मैं भूलती नहीं हूँ चीज़ें, मैं लिटरली नहीं भूलती।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, मेरे साथ भी मेरे गाँव में ऐसे कुछ लोग थे who used to hate me when I was poor.
हाँ। हुँ।
अब suddenly I have little bit of money, so when I go and चाचा नमस्ते, अरे बेटा कहाँ थे तुम इतने, and I am like damn man, I remember you some in a different way.
हाँ, हाँ।
Batteries are dying. Okay. <laughs> All right. Okay, all right. So let me finish.
ठीक है, ठीक है।
Let me finish it over.
हाँ, हाँ, फिनिश करते हैं, ठीक है।
Okay. All right. At the end of the day, what would you like to give your message to the people who are like you, जो below average, उनको क्या मैसेज देंगे?
मुझे ऐसा लगता है ये मतलब मैंने ये मेरे मेरे पापा से मुझे इंस्पिरेशन मिली है। मतलब लोगों को लगता है ना कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मुझे ज़्यादा नहीं आता, मेरा लाइफ में क्या ही होगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
ऐसा कुछ नहीं होता, ये मिथ है।
हम्म, हम्म।
मतलब मेरे पापा 7th स्टैंडर्ड पास आउट है एंड उनका फैक्ट्री है, वो उन्होंने कारपेंटर से स्टार्ट किया और फिर अ, ब- दिल्ली आए, दिल्ली में उन्होंने काम किया। मेरे पापा के पास ना जब अ, जब वो आए थे, उनके सिर्फ एक जोड़ी कपड़े होते थे, वो मंडे टू सैटरडे पहनते थे, संडे को उन, उन्होंने धोया, फिर मंडे टू, तो वहाँ से स्टार्ट किया कि हमारे पास इतने हैं कि रिपीट, रिपीट करने का नंबर ही नहीं आता है, सोचो इतना है।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, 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 हाँ।
तो मेरे पापा पढ़े लिखे नहीं है, ठीक है, वो बट उन्होंने इतना किया है कि भाई उनको पढ़े लिखे भी।
हाँ, हाँ। So you are, so you are giving us, uh, you are telling people कि फोकस मेहनत करने पे करो, इस पे नहीं कितने नंबर आ रहे हैं।
हाँ, हाँ, हाँ। कितने नंबर आ रहे हैं, एग्जैक्टली।
हम्म, हम्म, हम्म।
अगर आपको लग रहा है ना कि यार ये पढ़ा लिखा है बहुत ज़्यादा और इसका तो करियर सेट है, मैं तो पढ़ी लिखी नहीं हूँ, आप जो भी कर रहे हो, आपको जिस चीज़ में भी इंटरेस्ट है, आप वो काम करो ऑनेस्टी से, ठीक है, एंड हाँ, हाँ, और लॉयल रहो आप अपने काम में, मतलब आपको सक्सेस तो मिलेगी ही मिलेगी।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। इनोसेंस रखो अपना, ईमानदारी बिल्कुल। हाँ, हाँ। बस इसी बात पे आज का हम ये, अ, ये हमारी podcast हम we are ending this and, uh, it was so much fun. I loved it. I mean to know you this way. I didn't know you actually.
आपको तो मैंने काफ़ी सारी स्टोरीज ही नहीं बताई अभी।
And, and I, I could see that you have such pretty eyes and your eyes are जैसे वो ममता भरी नहीं होती आंखें.
अच्छा वैसा लगता है।
Your eyes are like that only. <laughs> Okay, all right. Uh, please like, subscribe and press the bell icon. Thank you very much.